एसी का टेम्परेचर डाउन करना है। गर्मी लग रही ना, ठंडी लग रही? ठीक है, ये प्रोजेक्टर का ये बढ़ाना है, उधर का एसी ये करना है। और किसी का कुछ, किसी को चाय वगैरह, मतलब ऐसा चाय वगैरह मंगवाऊं, मतलब हाँ चाय वगैरह। एनीवन, मतलब वो कंबल थोड़ा ऐसा जस्ट फीलिंग लिटिल ऐसा कडलिश टाइप कुछ आपको फील हो रहा है तो ऐसा थोड़ा नहीं। और, और, और किसी का कुछ special request? Anyone? Coffee, coffee नहीं, चाय, चाय, चाय में बिस्किट, बिस्किट साथ में? अरे मतलब वो तो लगेगा ही, मतलब कैसे बातें कर रहा हूँ मैं अभी। हो गया भाई साहब, चलो। काहे ऐसा कर रहे हैं? स्ट्रीम की सही है क्या? नहीं, स्ट्रीम की बोल रहा हूँ मैं। यहाँ भी दिक्कत है ही, हम्म, यहाँ भी आ ही रहा है। Just 2 minutes, there is a little, just little technical issue. 2 minute में क्लियर हो जाएगा। थर्ड पे हाँ आ गया, चालू करूँ? ठीक, thank you.
अच्छा, गुड मॉर्निंग भाई साहब, पूरे दो दिन हो गए और अब भी पढ़ाई शुरू नहीं की, बराबर है ना? यहां से जाने के बाद ऐसा लगता होगा ना बस अब अब और नहीं, है ना? बट ये काम से होगा नहीं, क्योंकि जिस स्पीड में आप लोग बढ़ रहे हो ना, उस स्पीड के तहत एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ बनती है, वो है रिवीजन। मेक श्योर कर लेना कल का जो संडे हो वो अप्रोप्रिएटली यूज्ड हो, at least for the purpose of revision. Yes. दूसरी बात, जितने बच्चे ऑनलाइन कनेक्टेड है, पूरे इंडिया से कनेक्टेड है, राइट, आपकी कुछ क्वेरीज है तो वो डालना शुरू कर दीजिए। So those people who are connected from let's say Kolhapur, Bhubaneswar, Amritsar, Delhi, आपके चैट्स यहाँ पे खैर दिख जाते हैं। एंड धीरे धीरे जितने भी बच्चे ऑनलाइन पे बैठे हैं ये लोग ट्राई करें कि जो ऐप है ऐप के ऊपर शिफ्ट हो जाए, क्योंकि टेंथ लेक्चर तक के तो यहाँ पे हम लोग you know YouTube पे रखेंगे, इलेवेंथ लेक्चर से हम लोग शिफ्ट हो जाएंगे ऑनलाइन ऐप के ऊपर। तो मेक श्योर कि आप अपना ऑनलाइन प्रोसेस जो है वो पूरा का पूरा कंप्लीट कर लें। यस, तो चलो शुरुआत करते हैं। आपको तो पता है हमको सबसे पहले रिवीजन करना पड़ेगा, क्योंकि दो दिन से तुमने तो पढ़ा नहीं। बोलो हाँ, बराबर है कि नहीं? तो अपने को स्टार्ट करना पड़ेगा पूरे रिवीजन के साथ। बोलो हाँ, बोलो ना हाँ। चलो स्टार्ट, जीरो से आओ, चलो चलो जीरो से आ जाओ, जीरो से, ठीक है। अच्छा, कितने लोगों का डे वन है आज? ऐसा कुछ कोई है, कोई डिसीज का डे वन है? एक दो, हाँ इधर भी, okay. Again there are many people जिसका डे वन है वो, ओके। चलो तो चलिए मालिक शुरुआत करते हैं, चलिए शुरुआत करते हैं। हम लोगों ने चार वर्ड पढ़े थे, इनकम टैक्स एक्ट 1961। हाँ जी, फादर ऑफ इनकम टैक्स किसको बोला जा रहा है? सर जेम्स। पहली बार एक्ट कौन से ईयर में पास हुआ था? 1922। फिर आए एक्ट आया 1961, रूल्स आए एक्ट 1961, रूल्स 1962। अब जब दचता है दिल में, ठीक है। What are the components of income tax? पहले क्या है इनकम टैक्स के अंदर में, क्या है मालिक? इनकम टैक्स एक्ट, कितने सेक्शन है? फिर था इनकम टैक्स रूल्स, फिर क्या था बेटा? नोटिफिकेशन, फिर क्या था बेटा? सर्कुलर, फिर क्या था बेटा? Case law. अच्छा, नोटिफिकेशन एंड सर्कुलर वो इशू करते हैं। Notification and circular dash month before exam are applicable, six months, ठीक है। एक्ट में तीन चीजें होती है, सबसे पहले क्या होते हैं? प्रोविजंस, फिर प्रोवाइजो और फिर शेड्यूल। फिर हम आगे बढ़े, constitutional validity of income tax act. सबसे पहले किसी भी तरीके के टैक्स को लगाना है या टैक्स को इंपोज करना है, या आपको क्या करना है sir? There must be authority who has pass the law. तो पहले लॉ होना चाहिए, फिर कोई अथॉरिटी होनी चाहिए जो इसको क्या कर दे, pass. Who is the authority? Article 245 parliament, article 123 प्रेसिडेंट, यस और नो। फिर हमने बात करी है टैक्स को लेवी करना है, तो लेवी करने का पावर किसके पास है? Central government. Article number 246, entry number 82। Yes. फिर हमने देखा आखिर ये लॉ वर्क कैसे करता होगा। लॉ मेकर लॉ बनाते होंगे, इंप्लीमेंटर उसे इंप्लीमेंट करते होंगे, इंटरप्रेटर उसे क्या करते होंगे? इंटरप्रेट। तब जाके अगले साल समझता होगा कि हाँ यार कुछ चेंजेस लेके आने चाहिए, इंप्लीमेंटेशन में प्रॉब्लम है। यहां से हमने दूसरा वर्ड अडॉप्ट किया। दूसरा वर्ड था बेटा टैक्सेस। टैक्सेस और ड्यूटीज क्या सेम चीज होती है? नहीं। हालांकि दोनों भी रेवेन्यू का पार्ट बनती है गवर्नमेंट के। यस। टाइप ऑफ टैक्सेस कितने हैं मालिक? दो, डायरेक्ट टैक्स और indirect tax. Direct tax is paid by person directly, indirect taxes is collected from another person and paid to government. याद आ रहा है क्या तुमको? यस। सो डायरेक्ट टैक्स जो होता है इसके लिए as of now income tax है, और जीएसटी एंड कस्टम किसके लिए बेटा? Indirect taxes. बताइए डायरेक्ट टैक्स डैश सिस्टम पे वर्क करता है, whereas indirect tax dash system पे वर्क करता है, रिग्रेसिव बेसिस पे वर्क करता है। यहां से हम गए, whenever we heard the word taxes, क्या टैक्स में सिर्फ टैक्स आता है क्या बेटा? नहीं। टैक्स में क्या क्या आता है बेटा? Tax, surcharge, cess. What is tax? Is tax an obligation? Yes, it is collected in Consolidated Fund of India. Whatever is the tax collected has to be divided between center and state. Who will decide what amount needs to be divided? President or Finance Commission. बराबर है कि नहीं? Surcharge is a dash on dash. So is it a percentage of tax? It is collected by and kept by. Yes, it is kept in CFI, that is Consolidated Fund of India. Is everyone liable to surcharge? Who is liable to surcharge? If the income exceed specific limit. We are yet to discuss what is the limit. Yes, roughly we know 50 lakh. Yes or no? Yes. फिर there is a HEC. HEC का फुल फॉर्म क्या है बेटा? क्या ये शॉर्टकट मैं एग्जाम में यूज कर सकता हूं? बोलो, ये शॉर्टकट मैं एग्जाम में यूज कर सकता हूं? अच्छा, प्रॉब्लम में बोला और नहीं बोला, HEC लगाना पड़ेगा, हाँ या ना? HEC को किसी भी पर्पज से यूज किया जा सकता है। HEC is a percentage of income. HEC is a percentage of income. HEC is a percentage of income. It's a percentage of tax. Okay. अच्छा, फिर हमने तीसरा वर्ड अडॉप्ट किया था 1961 का लॉ। आज मैं 2024 में पढ़ रहा हूं। हाँ भैया, क्या तकलीफ है? क्यों मैं 1961 का लॉ 2024 में पढ़ रहा हूं? या ये लॉ हर साल फ्रेश हो जा रहा है? हर साल फ्रेश हो रहा है। कैसे भैया, कहां से फ्रेश होता है? बजट से। साल में कितने बजट आते हैं? एक। इलेक्शन साल में कितने बजट आते हैं? दो, राइट। अच्छा जी, मुझे एक बात बताइए, बजट, हाँ हाँ हाँ, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, मेरे को आ रहा है। बजट जो है वो होम मिनिस्टर प्रेजेंट करते हैं, ठीक है, ठीक है। फाइनेंस मिनिस्टर प्रेजेंट करते हैं 28 फरवरी के दिन, एक फरवरी के दिन। अच्छा, रेल बजट फाइनेंस बजट एक साथ आ रहा है, ओके। तो बजट के थ्रू क्या आते हैं? अमेंडमेंट। हाँ, ये अमेंडमेंट जैसे बजट में होते हैं वो फाइनल हो जाते हैं या डिस्कशन होता होगा, और उसके बाद जो पास होता है वही फाइनेंस एक्ट के अंदर में आता होगा। आईडीटी के अमेंडमेंट उसी रात से अप्लाई करते हैं, जबकि डीटी के amendment first day of next year से अप्लाई करते हैं। क्या तुम्हें याद है? फिर हम लास्ट वर्ड पे बढ़े, इनकम। हमने यहाँ पे बहुत कुछ डिस्कस किया, याद है? बहुत कुछ डिस्कस किया। क्या ये इनकम है या ये इनकम नहीं है? प्लीज अंडरस्टैंड, हम अभी ये डिस्कस नहीं कर रहे टैक्सेबल है या नहीं, हम पहले सिर्फ ये डिस्कस कर रहे हैं इज इट एन इनकम और not an income, getting और नॉट. यस, हाँ, तो इनकम मतलब रेगुलर एक्टिविटी से आने वाली ही इनकम हो सकती है, कि रेगुलर एक्टिविटी भी चलेगी, लीगल इलीगल से हमको कोई फर्क पड़ता नहीं है। Income means receipt, but every receipt is not an income. So we divide mainly the receipt into two part, dash receipt, dash receipt. Capital receipts are not chargeable to tax, whereas revenue receipts are always chargeable to tax. Are you getting the point? Capital receipts, can you give me two basic example of capital receipts? Liability, capital receipt रे, gold नहीं. Capital receipts के दो example. Any liability, any personal effect. So all those goods which are used for personal purpose, हम अगर उसको बेचते हैं, क्या इस पे कैपिटल गेन टैक्स आएगा या अदर टैक्स आएगा? नहीं। हालांकि पर्सनल इफेक्ट के कुछ एक्सेप्शन है जो हमें आगे पढ़ने होंगे। यस और no? All those receipt which are not capital receipt will be considered as revenue receipt. Revenue receipts are always chargeable to tax unless deduction और exemption is given. <sighs> यहां तक के हम लोगों ने पिछले दो दिन में पढ़ा है, बराबर ना? नहीं, हमने कुछ और भी पढ़ा है। इसके बाद हमने देखा था pin money. Yes, wife husband को पिन मार मार के जो पैसे निकाल दिए थे, is that taxable in the hands of wife? No, क्योंकि वो इनकम नहीं मानी जाती उनके हाथ में। हाँ जी, डिस्प्यूटेड इनकम रहेगा, whether AO has power to tax in either और बोथ द हैंड्स. फिर हमने आगे बढ़ा था, is common contribution an income? No. Is voluntary contribution an income? समझ में आई बात? इसका हमने एग्जांपल भी दिया था, कॉमन कंट्रीब्यूशन, सब लोग मिलके जो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं उसमें से एक्सपेंसेस कर देते, बैलेंस सबको वापस डिवाइड कर देते। Common contribution is not an income, but voluntary contribution, for example मैंने किसी मंदिर में पैसा दिया, दैट्स अ वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन, तो टेम्पल के हाथ में वो क्या मानी जाएगी? इनकम। फिर हमने देखा था sources of income, heads of income. Sources of income are, heads of income are five. Yes और नो? सो अकाउंट्स में ऐसा हम कोई क्लासिफिकेशन नहीं करते, but in taxes we do classification. हम इनकम को किसी भी पांच में से एक दरवाजे में फेंकते हैं, या तो वो सैलरी है, या तो वो एचपी है, या तो वो पबजी है, या तो वो कैपिटल गेन है, या तो वो अदर सोर्सेज है। पहले चार में नहीं फिट हुआ उसको एंड में डाल देने का other sources. Everybody yes और नो, राइट? ये पांचों को ऐसा मस्त मिक्स करने का, क्लबिंग ऐड करने का, सेट ऑफ लेस करने का, we get gross total income. एक मिनट, ये सब क्या रियल लाइफ में होता है जो हम लोग इतना पढ़ रहे हैं? कल ही हमने आपको रिटर्न खोल के दिखाया था, किसी भी भारतीय का जब रिटर्न जाता है, the first step is to determine residential status. Residential status determine करने के बाद उसकी पांच हेड की इनकम निकाली जाती है, क्लबिंग सेट ऑफ के एडजस्टमेंट्स किए जाते हैं, फिर बनता है ग्रॉस टोटल इनकम, और ग्रॉस टोटल इनकम से वो माइनस करने के बाद वो मिलता है, डिडक्शन माइनस करने के बाद क्या मिलता है? Total income. और फिर मैंने आपको प्रैक्टिकल एस्पेक्ट दिखाया था कि how actually in real life return looks like. Yes और नो? तो हम जो पूरा डीटी करने वाले हैं that is completely related to the real life return filing, and that's why उसी स्टेप्स में हमें आगे बढ़ना होगा। अब एक सवाल उठता है, क्या मैं रेसिडेंशियल स्टेटस पढ़े बिना आपको दूसरा हेड पढ़ा पाऊंगा क्या? Well the answer is no. अब पूछो ऐसा क्यों? पूछो ना ऐसा क्यों? पहली बात तो आपका मॉड्यूल भी यही कहता है, क्योंकि ये रियल लाइफ से कनेक्टेड है। तो अगर मान लीजिए आप रेसिडेंशियल स्टेटस पढ़े बगैर मैं आपको you know salary पढ़ा दूं, एचपी पढ़ा दूं, कुछ दूसरा हेड पढ़ा दूं, लॉजिकली वो आपके साथ इनजस्टिस भी होगा एंड लैक ऑफ नॉलेज होगा। यस और नो? अब देखिए ये जो हमने पढ़ा, आपको तो पता है हम साथ साथ में भगवत गीता भी पढ़ ही रहे हैं। हमारे लिए भगवत गीता बराबर है कि नहीं? ये देखो, अब ये मॉड्यूल में जो लिखा है ये आपको थोड़ा समझ में आएगा। सबसे पहले किसी भी व्यक्ति की टोटल इनकम कंप्यूट करने के लिए पहले पहला ही स्टेप क्या है, आपका मॉड्यूल पृष्ठ क्रमांक 1.16, ये सीएमए के मॉड्यूल में भी कॉमन ही है, तो इतना टेंशन मत लेना सर हमारा नहीं दिखाया, ऐसा कुछ नहीं है। Income tax remain same whether you do CA, CS और CMA, doesn't matter, even if you are doing doctor the laws remain same. हाँ, सबसे पहले अगर आपको टोटल इनकम निकालनी है किसी भी व्यक्ति की, the first and the foremost step is residential status. फिर हम क्या करते हैं, क्लासीफाई करते हैं इनकम को फाइव हेड्स में। अब एक एक वर्ड जो यहाँ लिखा है वो समझ में आ रहा है, कौन से फाइव हेड्स है जल्दी से बोलो। PGBP, capital gain, other sources. फिर हम क्या करते हैं बेटा, क्लबिंग प्रोविजन अप्लाई करते हैं। फिर हम क्या करते हैं बेटा, सेट ऑफ, क्या मिलता है, ग्रॉस टोटल इनकम। इसमें से क्या माइनस करते हैं, क्या मिलता है बेटा, we pay tax on book, real life and what we are doing in the class. समझ में आया बात पूरा? चलो बढ़ते हैं आगे। हाँ जी, तो gross total income, total income यहां पे आके हम रुके थे, ठीक है। आज की शुरुआत करते हैं, तो चलिए शुरुआत करते हैं। सर हम कल और आज एक वर्ड पढ़ रहे थे, पर आपको तो पता है मैं तो एवरेज बच्चा हूं, मेरे को तो जीरो से पढ़ना पड़ता है, हाँ या ना। कल हमने एक वर्ड पढ़ा डिडक्शन, आपने मेरे को पूछा नहीं क्या होता है। कल हमने एक और वर्ड पढ़ा एग्जम्पशन। देखो ना, यहां से हमें और दो वर्ड मिले थे। मैं जरा ऊपर जाता हूं, ये दो वर्ड पे आपने लिपस्टिक लगाई है, देखो जरा, डिडक्शन एंड एग्जम्पशन। पर आपको तो पता है हमें पहले ये वर्ड समझना होगा क्या होता है, इसका मीनिंग समझना चाहोगे कि हाँ या हाँ, है ना? तो चलो अभी हमारा इनकम खत्म नहीं हुआ है, let's do deduction and exemption. I hope आप पेज नंबर दे रहे हैं, पेज नंबर जरूर दो, ये गलती मत करना कि पेज नंबर नहीं दिया। डिडक्शन एंड एग्जम्पशन, इनकम के वर्ड को पढ़ते वक्त हमें दो नए वर्ड मिले और आपको पता है हमारी क्यूरोसिटी हमें दो नए वर्ड पे लेके चले गई। डिडक्शन क्या होता है और एग्जम्पशन क्या होता है। यस, नाउ डिडक्शन का मतलब क्या होता है और एग्जम्पशन का मतलब क्या होता है। Let us first talk about exemption, तो डिडक्शन आपको समझ में आ जाएगा। What is exempt? When I say certain thing is exempt, it means it is not taxable in income tax. तो अगर मैं ये कह देता हूं कि कोई भी चीज एग्जम्प्ट है, इसका मतलब ही यही है कि वो टैक्स में नहीं आती, उसे एग्जम्प्ट किया गया है टैक्सेशन से, that is not subject to tax, इसीलिए उसको क्या कहा जाता है, एग्जम्प्ट। अब अंडरस्टैंड कीजिएगा, हर तरीके की इनकम को भी सरकार टैक्स नहीं करना चाहती, कुछ सेक्टर को प्रमोट करने के लिए नहीं करना चाहती, कुछ सेक्टर को इंक्रीज करने के लिए, या कुछ सेक्टर में मोटिवेट करने के लिए उस पर क्या नहीं लिया जाता, टैक्स नहीं लिया जाता, या फिर ये मॉरली सही नहीं है कि उनके ऊपर टैक्स ले लिया जाए। यस और नो? तो इन सेगमेंट्स को क्या कर देते हैं, टैक्सेशन से बाहर कर देते हैं। Let me give you couple of examples. Point number one, agriculture. Obviously आज अगर हम भारत की बात करें, हम भारत की बात करें तो हमें कृषि प्रधान देश माने जाते हैं, बराबर है कि नहीं है, राइट? अब यहां पे फार्मर ही मेजर सोर्स बनता है। ऐसे केस में फार्मर एक वोट बैंक के लिए भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, बराबर है? तो उनके ऊपर टैक्सेस लगा देना ये हमारी ही इकोनॉमी को एज ऑफ now destroy करने जैसा है। So unless and until will became you know capital based industry, आज हमें फार्मर्स को बेनिफिट देना ही पड़ेगा। इसीलिए उन्होंने एग्रीकल्चर को इनकम से, इनकम टैक्स से क्या किया है, एग्जाम्प्ट अंडर सेक्शन 10, बराबर है कि नहीं? दूसरा, जैसे आप आगे बढ़ेंगे, जैसे आप आगे बढ़ेंगे, राइट, अभी अगर आप देखेंगे फर्म जो अपने पार्टनर को पेमेंट करती है, लेट्स से फर्म ने अपने पार्टनर को क्या दिया, रेम्यूनरेशन या इंटरेस्ट दिया। Is firm a separate person as per the law? Is firm a separate person in the eye of law? Yes, it has a separate identity in income tax. इसे पर्सन की डेफिनेशन में क्लासिफाई किया गया है। अब सिंस वो एक पर्सन है, वो टैक्स पे कर देगा। जब पर्सन पार्टनर को पेमेंट करेगा, फर्म पार्टनर को पेमेंट करेगा, क्या फिर से पार्टनर ने टैक्स देना चाहिए और it will amount to double taxation? समझ में आ रही बात? इसीलिए क्या किया गया कि अगर फर्म ने टैक्स दे दिया तो पार्टनर को देने की जरूरत नहीं है। तो कुछ मॉरल ग्राउंड्स के ऊपर क्या किया गया है, टैक्सेशन से उसे हटाया गया है। फिर कुछ सेक्टर्स को प्रमोट करने के लिए, जैसे रिसेंटली मोदी जी ने क्या किया, भारत में गिफ्ट सिटी लॉन्च किए हैं दो।
गिफ्ट सिटी आपको पता है एक है, आ, मतलब मैं आपको खैर थोड़ा सा दिखाई देता हूं तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। गिफ्ट सिटी अगर आप देखेंगे, Gujarat international financial service sectors, non residents India में आए, फॉरेन कंपनी इंडिया में आए, इसलिए गुजरात में एक ऑल टुगेदर गिफ्ट सिटी को क्या किया गया, डेवलप किया गया, राइट। और इसको नाम दिया गया गुजरात इंटरनेशनल टैक्स सेंटर। और जितनी भी फॉरेन कंपनीज है, म्यूचुअल फंड्स हैं, इनको बोला आप इंडिया में आके ऑपरेट करो। अब इंडिया में ऑपरेट करना मतलब ये नॉन रेसिडेंट्स को इंडिया में टैक्स पे करना था। नॉन रेसिडेंट क्यों मोटिवेट होगा इंडिया में आकर के गेम खेलने के लिए? आप बोलोगे सर हमारे पास कंज्यूमर है, हमारे पास एक करोड़ चालीस लाख कंज्यूमर है, कोई भी हमारे पास आना चाहेगा। सिर्फ कंज्यूमर होने के कारण कोई भी कंट्री तुम्हारे, कोई भी कंपनी तुम्हारे देश में नहीं आना चाहेगी। कंज्यूमर तो चाइना में भी उतना ही है। दूसरा, इंडिया का टैक्सेशन बहुत हाई है, तो अब इनको बुलाना है तो मोटिवेशन क्या देना होगा? कंज्यूमर चाइना के पास भी है, कंज्यूमर इंडिया के पास भी है। Now let us understand, consumer China के पास भी है, कंज्यूमर इंडिया के पास भी है। फर्दर, चाइना का पेइंग कैपेसिटी पर पर्सन ज्यादा है as compare to Indian as of now, बराबर है कि नहीं? ये बात अलग है कि यहां पे अमीर ज्यादा है, शो नहीं होते, ये बात अलग विषय हो गया, पर एज ऑफ नाउ ज्यादा है। तो कोई भी कंपनी, लेट्स से एच एन एम, वो इंडिया क्यों आना चाहेगी? वो तो चाइना जाना चाहेगी। तो इंडिया में अगर उसको बुलाना है तो व्हाट इज द मोटिवेशन? आपको कुछ तो ऐसा देना पड़ेगा जो चाइना नहीं दे पा रहा। तो ऐसे केस में क्या किया जाता है, all those company which are operating in GIFT City, इनको टैक्स से बाहर कर दिया। उनको बोला आप भारत में आओ, भारत में आके धंधा करो, मेक इन इंडिया, टैक्स से बाहर। तो अब इससे क्या फायदा हुआ? हमने टैक्स छोड़ दिया, लेकिन इंडिया के लिए क्या लेके आए? एफडीआई लेके आए। इंडिया के लिए क्या लेके आए? एम्प्लॉयमेंट लेके आए। इंडिया के लिए उस एरिया के भाव बढ़ा दिए प्रॉपर्टी के। क्या आप जानते हैं गिफ्ट सिटी को अपना खुद का एक स्टॉक एक्सचेंज दिया है? आपने एनएससी सुना है कभी लाइफ में? बराबर है, एनएससी सुना है, राइट। इनका अपना एक है, इनका अपना एक स्टॉक मार्केट दिया हुआ है, पूरा का पूरा ऑपरेशन, ऑपरेशनल, राइट। जैसे अगर देखिए आपने निफ्टी सुना है, तो निफ्टी गिफ्ट सिटी, अगर आप देखोगे गिफ्ट निफ्टी अपना एक इंडेक्स चले जा रहा है, मतलब इन फॉरेन कंपनीज के साथ साथ स्टॉक मार्केट ऑपरेशंस भी यहाँ पे दे दिए, इतना कुछ लाया जा रहा। फॉरेन बैंक अगर गिफ्ट सिटी के अंदर में आती है तो टैक्स से बाहर कर दिया। इसके साथ साथ you know इनको अपना एक स्टॉक एक्सचेंज दे दिया। क्या आप जानते हैं अगर आप इन स्टॉक एक्सचेंज में काम करते हैं तो आप टैक्सेस से बाहर हो जाते हैं? मतलब अगर आप यहां स्टॉक ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आप टैक्सेस से भी बाहर है। इससे क्या फायदा हुआ? इंडिया के जो बड़े एच एन आईज है जो आज तक के नॉर्मल निफ्टी में ट्रेड कर रहे हैं, उनने अपना फंड्स और किधर डाइवर्ट करना चालू किया? गिफ्ट निफ्टी में डाइवर्ट करना चालू किया। इससे और क्या फायदा हुआ? वहां पे इकोनॉमी घूमने लगी क्योंकि पैसा आने लगा। अब सोचिए ऐसा कुछ इंडिया में डेवलप करने जा रहे हैं, सिर्फ एक टैक्स छोड़ करके अगर कंट्री का इकोनॉमी ग्रो कर रहा है तो क्या ये जरूरी है कि उन चीजों को एग्जम्प्ट कर दिया जाए? यस, तो कैपिटल गेन में प्रोविजन लेके आई कि अगर आप IFSC international financial service centres में ऑपरेट कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल गिफ्ट सिटी, तो आपका कैपिटल गेन क्या कर देंगे हम? एग्जम्प्ट। तो इस तरह से आपको क्या दिया जाता है? प्रमोशंस दिए जाते हैं। आप सोच करके देखिए अभी अभी ऐसा क्या हो गया कि सिक्स थिएटर मल्टीप्लेक्स बनने लग गए, एट थिएटर मल्टीप्लेक्स बनने लग गया। अचानक रिलायंस को ऐसा लगा कि नहीं यार हमारा जियो का you know वो होना चाहिए। मुंबई में है ना जियो, जियो वर्ल्ड, राइट? इनको अचानक क्या हो गया कि ये पैसा लगाने लग गए। हाँ रिलायंस के पास पैसा अभी अभी आया होगा, बराबर है ना? इनके पास पैसा हमेशा से था ब्रो, लेकिन एग्जम्पशन नहीं थे टैक्स के अंदर में। अब इन्होंने इनकम टैक्स के अंदर में एग्जम्पशन डाला कि अगर आप इस तरीके के कम्युनिटी सेंटर बिल्ड कर रहे होंगे तो हम आपको क्या प्रोवाइड करेंगे, टैक्सेशन फ्री प्रोवाइड करेंगे या कंसेशनल टैक्स रेट लगवाएंगे। तो कोई भी आदमी का तीस परसेंट टैक्स अगर बच रहा है तो टेक्निकली तीन साल के अंदर में उसका हंड्रेड परसेंट कैपिटल वापस आ जाएगा, बीईपी जल्दी अचीव होगा। समझ में आ रही बात? तो कोई भी बिजनेसमैन मोटिवेट होगा उस बिजनेस को करने के लिए। यस, अभी आपने रिसेंटली देखा होगा रतन टाटा सर ने सेमीकंडक्टर चिप्स में एंटर करने की बात करी, अडानी ग्रुप में से, सेमीकंडक्टर चिप्स में एंटर करने की बात करी। अब ये सेमीकंडक्टर चिप्स क्या होता है जरा एक प्यारे से शब्द में समझना। लड़कों याद है अपन बचपन में वीडियो गेम खेलते थे मारियो, याद है? ग्रीन कलर का वो कैसेट होता था, फंसाते थे, है ना? उसके अंदर में ब्लैक डॉट्स हुआ करते थे मदरबोर्ड के अंदर में, दैट सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन। आज कोई भी मोबाइल या किसी भी तरीके का कम्युनिकेशन डिवाइस चलता है तो इस मदरबोर्ड के अंदर में ना फैब्रिकेशन किया होता है, चिप लगी होती है। आज पूरे इंडिया में चिप का बहुत बड़ा शॉर्टेज है, जिसके कारण महिंद्रा की जो कार्स है वो करीब करीब छह छह और आठ आठ महीने से डिलेड है।
क्योंकि हमारे पास चिप ही नहीं है। और ये जो चिप है ये चाइना और जापान से आ रही है। अब चाइना और जापान की जो गाड़ियां हैं ये इंडिया में धड़ल्ले से ज्यादा सेल हो रही है, क्योंकि इंडिया में चिप का शॉर्टेज है और वो अपनी कार इधर बना करके दिए जा रहे हैं। For example Hyundai, for example Kia, वो धनाधन बेचे जा रहे हैं। और इंडिया की जो कार्स है इनको चिप का शॉर्टेज आ रहा है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का सहारा लेकर के चिप का काम चालू किया गया। Section 35 AD, section 35 AD introduce किया गया। कहा गया सेमीकंडक्टर चिप में अगर कोई एंटर करता है बिजनेस लेकर के, तो जितना एक्सपेंडिचर आप कैपिटल नेचर का लगा रहे हो 100% अलाउड एज डिडक्शन। तो अगर आप देखोगे इससे फायदा क्या हुआ, जैसे डिडक्शन दिया लोगों को मोटिवेशन मिला धंधे में एंटर करने का है। टाटा जी घुस गए, अडानी जी घुस गए, अदर छोटे मोटे प्लेयर घुस गए। अब क्या होगा, इंडिया में चिप अगर जल्दी से बनना चालू हो जाएगा, इंडियन ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को ग्रो करने का मौका मिलेगा as compare to the foreign automobile company. Are you getting the point? Yes. और इस तरीके से क्या किए जाते हैं, एग्जम्पशन के बेनिफिट्स दिए जाते हैं। तो एग्जम्पशन क्यों दिए जाते हैं? कई बार इनकम को, you know, category को ही एग्जम्प्ट करना है, हमें नहीं चाहिए उसके ऊपर टैक्स। फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चर, कई बार उस सेक्टर को प्रमोट करना है, सेमीकंडक्टर, गिफ्ट सिटी, तो इनके लिए क्या दिए जा रहे हैं, टैक्सेस दिए जा रहे हैं। क्या दिए जा रहे हैं, एग्जम्पशन दिए जा रहे हैं। Are you getting the point? So जब मैं कहता हूं कि अगर ये एग्जम्प्ट है तो ये इनकम टोटल इनकम में काउंट ही नहीं होती, ये इनकम टोटल इनकम में काउंट ही नहीं होती। फॉर एग्जाम्पल मान लो, मान लो, लिखना नहीं सिर्फ सुनना, विजय को अगर इनकम आ रही है, विजय को अगर इनकम आ रही है 10 करोड़ रुपीस फ्रॉम प्रोफेशन, बराबर है। मैं यहां पे अगर गलती से सिर्फ 10 लाख लिख देता ना, आप ओ करना चालू कर देते, इसलिए मैंने एक फेक लिख दिया यहां पे 10 करोड़, ठीक है। और सपोज विजय को 1 करोड़ रुपीस एग्रीकल्चरल एक्टिविटी से आ रहे हैं, बराबर है। टोटल रिसीट कितने की हुई, 11 करोड़। इनकम टैक्स में इनकम कितनी मानी जाएगी, 10 करोड़। समझ में आई बात? So even though my bank account might have 11 crore rupees, but as per income tax I will pay the tax only on 10 crore. So when a particular income is exempt, when a particular income is exempt, it is not counted in total income. It is not counted in. ये रिसीट है, यस। इनकम है, यस। टैक्सेबल है, नो। समझ में आया कल हम क्या डिस्कस कर रहे थे? दैट हर वो इनकम जो आप कंसिडर कर रहे हैं, जरूरी नहीं वो टैक्स हो, वो आगे चल के समझता है वो डिडक्शन या एग्जम्पशन में तो नहीं है। समझ में आ रही बात? और इसके लिए एक पूरा चैप्टर है एग्जम्पशन, इसके लिए एक पूरा चैप्टर है डिडक्शन। समझ में आई बात? इसीलिए सोचिए, अब अगर आपके डैड का बिजनेस है पर आपके घर पे खेती भी है, तो तुम्हारे घर पे कितने एथिक्स फॉलो हो रहे हैं? समझ में आ रहा है? तुम्हारे डैड जो बिजनेस कर रहे हैं, सोच के देखिए आपके घर पे बहुत कुछ हो रहा है। मैं तो सिर्फ सच्चाई बता रहा हूं, सत्य ही अपने आप होते जा रही है। आपके घर पे खेती है, जबकि कोई काम ही नहीं है खेती का, तो खेती है क्यों सर? वो तो मतलब लेके रखी हुई है इन्वेस्टमेंट बोल के। अब सोचिए आपके डैड क्या कर सकते हैं। मैंने ये नहीं कह रहा हूं कि आपके डैड करते होंगे, और अपन ने तो बिल्कुल आज तक ऐसा नहीं किया, अपन तो सिर्फ बता रहे मार्केट में कैसा होता है। अब सोचिए किसी के डैड है, लेट्स से डॉक्टर, सर्जरी करी, कैश में पैसा आया, तो वो प्रोफेशनल रिसीट दिखाएंगे या एग्रीकल्चर के थ्रू घुमा देंगे? So why a doctor have farmlands? समझ में आ रहा है क्या? ठीक है, तो अब अगर विजय को फीस मिलेगी और सपोज कैश में मिलेगी, तो विजय ने वहां पे क्या उगाया? बैगन। विजय ने क्या उगाया बेटा? बैगन। तो इस तरह की चीजें भी होती है, है ना? पर खैर ऐसा सब नहीं करना चाहिए, अच्छी बात नहीं है ये, बराबर है। तो ये हो गया एग्जम्पशन, बराबर। अब आइए मैं डिडक्शन पे भी डिस्कशन करता हूं। अब ये डिडक्शन क्या होता है? डिडक्शन का मतलब होता है बेटा पार्शियल एग्जम्पशन। डिडक्शन का मतलब क्या होता है बेटा? Partial exemption. अब कुछ सेक्टर ऐसे हैं जिनमें आपको जानबूझ के इन्वेस्टमेंट कराया जाता है आपके वेलबींग के लिए। आपने देखा आपके घर वाले बड़े टेंस होते हैं जब इंश्योरेंस प्रीमियम पे करना होता है, लाइफ इंश्योरेंस लेना होता है, मेडिकल इंश्योरेंस लेना होता है। आप कभी अपने डैड से डिस्कस कीजिएगा, पप्पा आप एटीसी लेते हो क्या? आज आपका एक होमवर्क, सिर्फ अपने पप्पा से इतना पूछना है, पप्पा आप एटीसी लेते हो क्या? उन्हें बहुत प्राउड फील होगा कि तुम कुछ पहली बार ऐसी बात कर रहे हो जो उनके काम की भी है। तो सिर्फ उनको पूछना, आप एटीसी लेते हो क्या? एटीसी लेते हो क्या और कितना लेते हो? तो देखना वो आपको बोलेंगे हाँ मैं लेता हूं, डेढ़ लाख तक के लेता हूं। अब ये एटीसी क्या होता है और हम किस बारे में डिस्कशन कर रहे हैं? आज कोई भी बंदा लाइफ इंश्योरेंस लेता है, क्यों? क्योंकि उससे दो चीजें पूरी होती है। पॉइंट नंबर एक, उसका लाइफ सिक्योर होता है या मरने के बाद उसके घर वालों का फाइनेंशियल सिक्योरिटी रहता है। दूसरा, जितना प्रीमियम वो पे कर रहा है लाइफ इंश्योरेंस का, that is allowed in income tax as deduction. तो आदमी बोलता अगर मैं इनकम टैक्स भी कम पे कर रहा हूं और मेरा लाइफ भी सिक्योर हो रहा है, तो don't you think it is a good good deal? इसलिए आपके घर वालों ने लाइफ इंश्योरेंस लेके रखा है। यस, नहीं तो उनको लाइफ की कुछ नहीं पड़ी है। जिस तरीके से हमारे डैड काम करते हैं ना बेटा, समझ में आ जाता है कि ये आदमी को ना, ये आदमी इंसेनली काम कर रहा है पागलों के जैसे। यस और नो? और बाकी के घर वाले जो है हमारे जितने प्यारे रिलेटिव है, बराबर है। दूसरा, आप देखिए मेडिकल इंश्योरेंस लेते हैं हमारे घर वाले, वाह खाने के लिए इनको जंक चाहिए और मेडिकल इंश्योरेंस ले रहे हैं। अगेन सेम थिंग होती है, जब आप मेडिकल इंश्योरेंस लेते हो 80D नाम का एक सेक्शन होता है, कौन सा बेटा? 80D। तो प्रीमियम जो आप पे कर रहे हो उससे आपका हेल्थ इंश्योर हो जाता है। अब आप सोचिए, एक तरफ आपको प्रीमियम पे किया, इनकम टैक्स में डिडक्शन मिल गया, उतना अमाउंट पे कम टैक्स भरना पड़ा, और इसी टाइम पे आपका मेडिकल सिक्योरिटी भी आ गया। Will you do that? Yes. अब इससे क्या हुआ, भारत सरकार ने दो चीजें इंश्योर करी। पहला, हर पर्सन की व्यक्तिगत सिक्योरिटी, फाइनेंशियल सिक्योरिटी। दूसरा, हर सेक्टर में पैसा आने का एक तरीका। तो भारत सरकार पीछे हट गई, बोले तू अगर इसमें इन्वेस्ट करता है तो मैं तेरे को डिडक्शन दूंगी, कोई बात नहीं। क्या भारत सरकार बहुत बड़े दिल वाली नहीं लग रही, इतनी चीजें छोड़ दे रही? आप सही नहीं समझे, कोर समझिए। जो पे कर रहा है इंश्योरेंस प्रीमियम, हम इसको डिडक्शन दे रहे हैं, कंपनी तो प्रॉफिट बना ही रही है ना, कंपनी से ले रहे हैं, डिपार्टमेंट अपना लॉस नहीं कर रहा, वो एक को एग्जाम्प्ट करके दूसरे से ले रहा। समझ में आ रही बात? वो एक को एग्जाम्प्ट करके क्या कर रहा, दूसरे से ले रहा। समझ में आ रही है बात? तो जैसे फार्मर ने क्या किया, पेड़ उगाया और उसे एक दुकानदार को बेचा। फार्मर की इनकम को एग्जाम्प्ट किया, दुकानदार को कोई एग्जाम्पशन नहीं दे रहा। किराना दुकान वाले को जो इनकम आ रही है उसको टैक्स भरना है। समझ में आ रही है? Even though the product is agricultural product, even though the product is agricultural product. समझ में आ रही है बात? सरकार सिर्फ क्या कर रही है, बर्डन एक से दूसरे पे शिफ्ट कर रही है, बराबर है। लेकिन इससे सेक्टर भी प्रमोट हो रहा, पर्सन भी सिक्योर हो रहा, और इकोनॉमी में हर सेगमेंट में पैसा घूम रहा। इंश्योरेंस वाले को पैसा मिल रहा, इतना पैसा इंश्योरेंस को मिल रहा। फिर क्या किया, कंपनी लॉ में रूल बनाया कि भैया जो इंश्योरेंस कंपनी है उसको मैंडेटरीली दूसरे कंपनियों में आईपीओ में पैसा लगाना पड़ेगा मैंडेटरीली। तो यहां से पैसा घूमा किसके पास, कंपनीज के पास। कंपनी से पैसा घुमा किसके पास, उनके एम्प्लॉय के पास। एम्प्लॉय जाकर के फिर से गुड्स परचेस करेंगे। हाँ, यही तो एडम स्मिथ ने बोला था इकोनॉमिक्स में, transfer of wealth from one person to another. क्या क्या क्या, यही तो एडम स्मिथ ने बोला था, the first line in economics जो आपने फाउंडेशन में पढ़ी थी, transfer of wealth from one person to another. Inter में ये सीखने को मिल रहा है that person must not necessarily be an individual, that may be natural person, that may be an artificial person. समझ में आ रही है बात? सो व्हाट इज एग्जम्पशन? आओ बेटा लिखते हैं, what is exemption? Exemption means total exemption, that is such income, that is such income is not subject to tax.
For example PGBP, profit and gains from business and profession is 10 lakh, agri income is 2 lakh. आपकी टोटल रिसीट कितनी बनेगी बेटा? 12 लाख। पर आपकी टोटल इनकम कितनी मानी जाएगी as per income tax? 10 lakh. Do you agree? So means total exemption, that is such income is not subject to tax. एक बच्चा मेरे से अभी पूछ रहा है कि सर तंबाकू उगा के बेचा तो क्या ये टैक्सेबल है? इसी चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे आगे। आपका सवाल मैंने मेरे पास रख लिया, दिल में आ जाएगा इसका जवाब। अभी हम बहुत अर्ली है इस सवाल पे। आपने मुझसे ये भी पूछना चाहिए गांजा उगाया, हाँ वो भी पेड़ है ना, वो भी पेड़ है। तो ये सब सवालों के जवाब है, टेंशन मत ले। जितनी चीजों से पैसा आता है, लीगल या इलीगल, हम सब डिस्कस करेंगे। यस, तुलसी के पत्तों की हर्बल सिगरेट्स बनाई, बनती है, अमेज़न पे मिलती है। सर आपको कैसे पता? I mean to से प्रोडक्ट है, दिखता है बहुत बार अपने को। क्या डिडक्शन? डिडक्शन का मतलब क्या होता है? Partial exemption. डिडक्शन क्या होता है बेटा? Partial exemption. यहां पूरी इनकम एग्जाम्प्ट नहीं होती, इनकम का certain percentage portion amount exempt होता है। इसीलिए देखो मैंने आपसे क्या कहा, आपके डैड क्या बोलेंगे, एटीसी कितने अमाउंट तक का? 1.5 लाख। तो पूरी इनकम एग्जाम्प्ट नहीं होगी, certain amount certain percentage exempt होगा। यस, इसके लिए बहुत सारी कंडीशन आपको सेटिस्फाई करनी पड़ती है। If certain conditions are satisfied then deduction is allowed. Deduction दो तरीके से मिलते हैं। Deduction is available in two ways. A, different heads, B, from gross total income.
तो डिडक्शन दो जगह से मिलते हैं। एक, जब आप हेड की इनकम कंप्यूट करते रहते हो तब भी आपको डिडक्शंस मिलते हैं। दूसरा, जब आप ग्रॉस टोटल इनकम कंप्यूट करते हो उसके बाद भी आपको डिडक्शन मिलते हैं। तो जैसे एलआईसी की जो मैंने बात करी वो आपको ग्रॉस टोटल इनकम से मिलता है, जबकि आपके डैड अगर सैलरीड एम्प्लॉयड होंगे ना तो उनको पूछना, उनको मिलता होगा एक स्टैंडर्ड डिडक्शन। उनको क्या मिलता होगा? स्टैंडर्ड डिडक्शन। हम डिस्कस करेंगे और आगे। तो डिडक्शन दो तरह से मिलते हैं, एक हेड में भी डिडक्शन मिलते हैं, दूसरे ग्रॉस टोटल इनकम से भी क्या मिलता है बेटा? Deduction. Is that done? चलो अच्छा, एग्जम्पशन जो है, डिडक्शन जो है ये तो ठीक है, एग्जम्पशन कहां कवर्ड है? लिखो तीसरे पॉइंट एग्जम्पशन में, exemption is covered under section 10 and 54। तो जो इनकम एग्जम्प्ट है, जो इनकम क्या है बेटा, एग्जम्प्ट है, इसकी एक पूरी लिस्ट सेक्शन 10 के अंदर में दी हुई है कि हमको कौन कौन सी इनकम एग्जम्प्ट है। और फिर सेक्शन 54 भी है जो इन्वेस्टमेंट बेस्ड डिडक्शन देता है। कौन सा बेस्ड डिडक्शन देता है? Investment based. अब ये इन्वेस्टमेंट बेस्ड डिडक्शन क्या होता है? आप कभी देखिएगा आपके घर पे ना जब भी कोई प्रॉपर्टी सेल होगी तो आपके डैड इमीडिएट एक नया डिस्कशन चालू करेंगे कि ये प्रॉपर्टी बेच के ये लेना है। कभी आप सोच करके देखिए, आपके घर पे जब प्रॉपर्टी बिकती है, हमारे डैड ये क्यों नहीं बोलते चलो एक काम करते हैं यार बीएमडब्ल्यू लैम्बोर्गिनी ले लेते हैं। हमारे डैड क्या बात, बात करेंगे, ये पर्टिकुलर प्रॉपर्टी बेचिए, इधर का बेचेंगे, इधर सा बेच करके अपन उधर शिफ्ट कर देंगे, उधर एक बड़ा पट्टा मिल रहा है वहां शिफ्ट कर देंगे। डैड को क्या मजा आ रहा है ये लैंड बेच के लैंड लेने में? सर मजा नहीं, उनको एक चीज समझ में आ रही, भैया कोई भी लैंड जब बिकती है इसके गेन के ऊपर 20% टैक्स लगता है। कितना परसेंट बोलो जल्दी से? 20%। डैड ये 20% सेव कर रहे हैं और दूसरा इन्वेस्टमेंट ग्रो कर रहे हैं। समझ में आ रही बात? वो क्या कर रहे हैं, 20% सेव करके दूसरा इन्वेस्टमेंट ग्रो कर रहे हैं। इसलिए आप देखिए आपके घर पे जब भी लैंड बिकेगी इमीडिएट एक नया डिस्कशन चालू हो जाएगा। या कोई अच्छा लैंड समझ में आया तो बोलेंगे ये लेना है इसलिए ये बेच रहा हूं, इस तरह के डिस्कशन चालू हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि सेक्शन 54 में एग्जम्पशन है। सेक्शन 54 में क्या है? एग्जम्पशन है। तो इस तरीके के काम आपके घर पे होते हैं। I think आपको धीरे धीरे समझ में आ रहा होगा आपके घर पे डिस्कशंस क्या चलते हैं। यस, तो ये हुआ बेटा डिडक्शन एंड एग्जम्पशन। डिडक्शन क्या हुआ बेटा? Partial exemption. तो जो इनकम में डिडक्शन मिलने वाला है क्या वो इनकम में ऐड होती है? यस। फिर उसमें से क्या मिलता है? डिडक्शन। पर जो इनकम एग्जम्प्ट है वो कभी भी टोटल इनकम में ही काउंट होती नहीं है। Is that done? चलो जी बढ़ते हैं आगे। अब हमारे चार वर्ड कंप्लीट हुए। कौन से चार वर्ड थे बेटा? इनकम टैक्स एक्ट 1961।
अब मैं शुरू करने जा रहा हूं इनकम टैक्स एक्ट। तो ये जो पिछला पढ़ा ये क्या था? ये तो बेसिक था ना। आज से मैं चालू करने जा रहा हूं इनकम टैक्स, यस और नो? तो सबसे पहले इनकम टैक्स में आपको तो पता है शुरुआत हमेशा कौन से सेक्शन से होगी? सेक्शन नंबर 1। आज से हम लोग एक्ट शुरू करने जा रहे हैं, पर ये चालू करने से पहले आपको इतना लंबा जर्नी करके आना पड़ता। Section 1, short title, short title, extent and commencement. Short title, extent and commencement. The act will be called as Income Tax Act 1961. It shall came into force on 1/4/1962. I hope आपको समझ रहा है कि ये क्या लिख रहे हैं आप, समझ रहे हैं? वो फोर्स में 1962 से आ रहा है, एक्ट तो 61 में आ गया। ऑब्वियसली पूरा इनकम टैक्स आने वाले साल की लैंग्वेज में लिखा है, सक्सीडिंग ईयर की लैंग्वेज में। It is applicable to whole of India. तो सबसे पहले section 1, exam point of view totally irrelevant. मैं हर सेक्शन पढ़ाते वक्त आपको ये जरूर बताऊंगा कि क्या इंपॉर्टेंट है क्या इंपॉर्टेंट नहीं है, ताकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हम बहुत क्लियर हो जाए। पढ़ना सब कुछ है, एग्जाम ओरिएंटेड रहना सेंसिबल बात है। समझ में आई बात? तो इसमें से पूरे गेम में इस तीनों लाइन में एक ही चीज इंपॉर्टेंट है, होल ऑफ इंडिया। इस पूरी लाइन में एक ही चीज इंपॉर्टेंट है, क्या बेटा? Whole of India. अच्छा जी सर, सर इंडिया क्या डिफाइंड है? याद करके देखो, हमने डिस्कस किया था शायद। क्या इंडिया डिफाइंड है, हाँ या ना? देखिए अपने नोट्स में सेक्शन 1 आता है, राइट। ये जो नोट्स है पीडीएफ फॉर्म में आपके telegram ग्रुप के ऊपर डाल दीजिए। अब भी जो बच्चा telegram ग्रुप पे नहीं आया, पिलर्स के ऊपर क्यूआर स्कैन कर लेना, फट से आ जाएगा। ऑनलाइन वालों नीचे लिंक दिया है। That may be called as Income Tax Act 1961. It is applicable to whole of India and it will came into force on 1 April 1962. Yes or no? कितने सेक्शन आ रहे हैं मालिक यहाँ पे? 290 8। फिर हम समझते हैं अब इंडिया मतलब क्या होता है। दो हमने रफली इंडिया को डिस्कस किया हुआ है, पर अगेन ये डेफिनेशन कस्टम में ज्यादा काम किया है एज कंपेयर टू डीटी, बराबर है। तो इस डेफिनेशन को भी लर्न मत करना। सारी डेफिनेशन किसी भी एक्ट में कहां दी होती है? सेक्शन नंबर 2। समझ में आ रही बात? तो अब हम 1 से निकल के कहां चले गए? 2 पे चले गए। लेकिन पूरा 2 हम एक साथ नहीं पढ़ सकते। देखिए फाउंडेशन में जैसे आप लॉ पढ़ते थे कि भैया एक ही साथ सारी डेफिनेशन पूरी की पूरी पढ़ ली, याद आ रहा है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। यहां इस सब्जेक्ट में ऐसा नहीं हो सकता। यहां इस सब्जेक्ट में जहां जो डेफिनेशन काम की है वो डेफिनेशन वहां पढ़नी पड़ती है। समझ में आ रही है बात? तो अंडरस्टैंड कीजिएगा। अब हम 1 से निकल के जा रहे हैं 2 पे। पहला वर्ड मिला हमें इंडिया। इंडिया की डेफिनेशन पढ़ने के लिए चले गए। मैं आप सभी से पूछना चाहता हूं, रिकॉल, इंटरलिंक करो, इंडिया एक्सटेंड अप टू, याद आ रहा है क्या? पानी के अंदर, पानी के ऊपर और हवा में तीनों कवर हो रहे हैं? यस। अब अंडरस्टैंड कीजिएगा, इंडिया से 12 नॉटिकल माइल्स तक के, ठीक है, कुछ भी लिखना मत, समझना, इंडिया से 12 नॉटिकल माइल्स तक का जो एरिया होता है इसको हम टेरिटोरियल वाटर कहते हैं। जीएसटी में काम का है, यशवंत सर समझाएंगे और, पर समझिए मैं एक रफ आइडिया आपको देके रखता हूं। इंडिया कहां तक एक्सटेंड हो रहा है बेटा? इंडिया एक्सटेंड हो रहा है <coughs> 200 nautical mile for the purpose of DT. 12 nautical miles तक के इसे क्या कहा जाता है? टेरिटोरियल वाटर, ठीक है। इस 12 नॉटिकल के अंदर में कुछ भी आए इसे कहा जाता है इंपोर्ट, और इस 12 नॉटिकल माइल के बाहर कुछ भी गया इसे क्या कहा जाता है? एक्सपोर्ट। समझ में आया? तो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की डेफिनेशन के लिए हमारे लिए 12 नॉटिकल माइल इंपॉर्टेंट है, पर यह जीएसटी की बात है। डीटी में हम कहां पे हैं? 200 नॉटिकल माइल। 12 नॉटिकल माइल के आगे अप टू 24 नॉटिकल माइल इसे कॉन्टिजियस जोन कहा जाता है। ये वो एरिया होता है जनरली जहां पे क्रूड ऑयल्स मिलता है, बहुत हाई सीज, राइट। और इसके आगे 200 नॉटिकल माइल, 24 नॉटिकल माइल के आगे का पूरा एरिया क्या होता है? एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। क्या बोला जाता है? Exclusive economic zone. ये पूरे वर्ड कहां काम के हैं? जीएसटी में काम के हैं। इंडिया में तो सीधा सीधा एक ही काम का है, India extend up to 200 nautical mile, विषय खत्म। यस, 200 नॉटिकल माइल के अंदर में पानी के नीचे कुछ मिला, पानी पे कुछ मिला या हवा में कुछ मिला, ये सब कुछ इंडिया में डेफिनेशन में कवर हो जाएगा। अब आपके मन में, कुछ नालायकों के मन में ये सवाल आ रहा है, सर 200 तक का क्लियर है, 200 के आगे आ रहा है उसका बताओ। और अगर ये हो रहा है तो तुम परफेक्ट सीए स्टूडेंट बनने जा रहे हो। इसको बोलते हैं प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म। क्या बोलते हैं? क्वेश्चनिंग माइंड। जो बता रहा हूं उसको छोड़ के आगे की पंचायती करने की, बराबर है। पूर, मतलब है ना, ईमानदारी से 200 नॉटिकल माइल किसी को सुनने में इंटरेस्ट नहीं है। 200 के आगे क्या हो रहा, क्यूरियोसिटी उधर है। किसी ने बोला देखो पता है इधर जाना ये बहुत हॉन्टेड प्लेस है। आदमी हॉन्टेड नहीं सुन रहा, क्यों गए तो क्या होता? अरे हॉन्टेड तेरे को जाना का कोई उधर नहीं होता क्या, पहले ये बता। आवाज आती क्या उधर ऐसा आमे जे तुम्हारे छिन छिन छिन, धंधे पे ध्यान दो। इंडिया कहां तक एक्सटेंड हो रहा है पहले बोलो? 200 नॉटिकल माइल्स, यहां तक के क्लियर है। अब 200 नॉटिकल माइल्स के बाहर का जो एरिया होता है, तुम्हारी क्यूरोसिटी के लिए बता दूं, इसको बोला जाता है हाई सीज। इसको क्या बोला जाता है? High seas. और हाई सीज में अगर कोई इनकम जनरेट होती है, राइट, तो सारे नेशंस मिल करके यूनाइटेडली क्या करते हैं, इसके ऊपर डिस्कस करते हैं। मेनली जो दो कंट्री के बीच में आ रहा है, इन दो कंट्री के बीच में एक अग्रीमेंट बनता है। इस अग्रीमेंट को कहा जाता है डी टी डबल ए। इस अग्रीमेंट को क्या कहा जाता है? D T double A, double taxation avoidance agreement. बात समझना, इसके तहत दोनों कंट्री क्या करती है, लेट्स से इधर अपना प्यारा दोस्त पाकिस्तान, भैया आपको पता है कुछ वाटरवेज में पाकिस्तान और इंडिया दोनों कॉमन शेयर करते होंगे, हाँ या ना, राइट। तो अब ऐसे केस में क्या होता है, इन वाटरवेज पे एक बहुत बड़ा क्वेश्चन आता होगा कि पाकिस्तान इस पे टैक्स कलेक्ट करेगा या भारत इस पे टैक्स कलेक्ट करेगा, होता होगा या नहीं होता होगा। तो ऐसे केस में भारत और पाकिस्तान दोनों मिलकर के एक अग्रीमेंट बनाते हैं। इस अग्रीमेंट को कहा जाता है डी टी डबल ए। इस अग्रीमेंट को क्या कहा जाता है? D T double A, double taxation avoidance agreement, जिसके तहत पाकिस्तान ये अग्री करता है या तो हम इस पर्टिकुलर चीज पे टैक्स नहीं लेंगे, या भारत अग्री करता है हम इस पे टैक्स नहीं लेंगे, या फिर दोनों बोलते हैं हम दोनों टैक्स लेंगे, एक जगह का जो टैक्स पे किया है वो दूसरे जगह क्या मिल जाएगा, क्रेडिट। इस तरीके से टैक्सेशन डिस्प्यूट को अवॉइड किया जाता है। वापस से नहीं नहीं वापस से ऐसे कैसे, ध्यान से सुनो। 200 नॉटिकल माइल के अंदर कोई इनकम आई, इस पे प्योरली किसका हक है? भारत। क्लियर है, राइट। अब 200 नॉटिकल माइल के बाहर जिनके भी साथ हम ये हाई सीज शेयर कर रहे हैं, इन कंट्रीज के साथ, अब जैसे अगर आप देखोगे इंडिया के नीचे फिर श्रीलंका आ जाता, ये तो 12 नॉटिकल माइल में ही आ जाता, यस और नो। अब कितना डिस्प्यूट होता होगा कि एक पर्टिकुलर जगह इनकम मिली तो ये भारत की कि श्रीलंका की। तो ऐसे केस में श्रीलंका और इंडिया दोनों मिलकर के क्या करेंगे बोलो बेटा, एक D T double A sign करेंगे। इस डी टी डबल ए का फुल फॉर्म क्या है बोल बेटा? Double taxation avoidance agreement. वापस से बोल, डबल टैक्सेशन। तो जब आप मेरे साथ सीए फाइनल में रहेंगे, सीए फाइनल में इंटरनेशनल टैक्स आता है 30 मार्क्स के लिए। हम यहाँ इसे बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे कि डी टी डबल ए में कैसे बेनिफिट निकलता है, कैसे डिसाइड होता है कि कौन सी कंट्री टैक्स लेगी, ये सब आपके सिलेबस में है फाइनल में, ठीक है। अब डी टी डबल ए के तहत या तो सिर्फ श्रीलंका लेते हैं, ये दोनों की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है, या तो सिर्फ श्रीलंका इस पे इनकम लेगा, या तो सिर्फ इंडिया इस पे टैक्स लेगा, या तो इस पे टैक्स कौन लेगा, बोथ। और एक कंट्री में पे किया दूसरे कंट्री में क्या मिल जाएगा, क्रेडिट। फॉर एग्जाम्पल अगर वो इंडियन कंपनी होगी तो वो श्रीलंका में टैक्स पे करके आई होगी तो उसको इंडिया में श्रीलंका का जो टैक्स पेड है उसका क्रेडिट मिल जाएगा। कंपनी अगर श्रीलंकन कंपनी होगी तो श्रीलंकन कंपनी जितना टैक्स इंडिया में पे कर रही है उसको क्रेडिट उसको वहां मिल जाएगा। समझ में आ रही बात? इस तरीके से टैक्सेशन डिस्प्यूट को अवॉइड किया जाता है बाय म्यूचुअल अग्रीमेंट DTAA।
अब आप ये पूछेंगे, थोड़ा प्रैक्टिकल एस्पेक्ट पूछो ना भाई मेरे से, कहां देखने को मिलेंगे? पूछो ना कहां देखने को मिलेंगे। आओ दिखाता हूं। आप अगर समझना चाहते कि you know, तू मेरे से कंटेंट पूछ भाई, मैं तेरे को बहुत देगा, टेंशन ही मत ले। Income tax India dot G O V dot in. अगर आप देखेंगे ई फाइलिंग इनकम टैक्स पे लेके जा रहा है, सीधा डी टी डबल एस डालते हैं। ये देखिए D T double S income tax. अगर आप देखेंगे डी टी डबल ए का फुल फॉर्म क्या है बेटा? Double taxation avoidance agreement. Income tax की वेबसाइट पे आप जैसे ही जाएंगे, देखिए रशिया ही खुला पहले, इसमें मेरा कोई रोल नहीं है। देखिए रशिया के साथ हमारे डी टी डबल एस बने हैं, क्योंकि कई इंडियन कंपनीज वहाँ पे भी ऑपरेट कर रही होंगी, कई रशियन कंपनीज यहाँ पे भी ऑपरेट कर रही होंगी, बराबर है ना। कई रशियन लोग इंडिया से पैसा कमा रहे होंगे, कई इंडियन लोग रशिया से पैसा कमा रहे होंगे। तो डोंट यू थिंक उसको वहाँ पे भी टैक्स देना होता होगा, यहाँ पे भी टैक्स देना होता होगा, तो क्या ये डबल टैक्सेशन लग जाता होगा? नहीं, दोनों कंट्री एक दूसरे के साथ क्या बनाती है? अग्रीमेंट्स। और इंडिया का मोर देन 180 कंट्रीज के साथ अग्रीमेंट है, बराबर है। मोर देन 180 कंट्रीज के साथ क्या है बेटा? अग्रीमेंट। तो अब समझ में आया 200 नॉटिकल माइल के आगे क्या होता है। चलो, क्या एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए डेफिनेशन काम की है? बिल्कुल भी नहीं। बस इतना याद रखना है, इंडिया एक्सटेंड बोलो up to 200 nautical miles. So India means territory of India as referred to in article 1 to the constitution. It its territorial water, territorial water मतलब कितने तक के बेटा? 12 nautical mile. Subsoil underlying water, continental shelf and exclusive economic zone. Exclusive economic zone कहां आता है बेटा? 200 नॉटिकल माइल। और any other maritime zone and air space above its territory and territorial water. इतना लिखने के बदले रजिस्टर में सिर्फ एक लाइन लिख के खत्म करो। Section 225 A, section 2 subsection 25 A, India Extend up to 200 NM। आगे कुछ पढ़ना है तो refer notes, not so important. इस डेफिनेशन को बहुत ज्यादा काम आएगा जीएसटी के अंदर में, क्योंकि वहां पे कस्टम की चीज है, 12 नॉटिकल माइल के अंदर है तो क्या, बाहर है तो क्या, पार्शियली अंदर है पार्शियली बाहर है तो क्या, ये सब वहां काम का है। हमारे लिए ये सब कोई काम का नहीं है। हम 200 नॉटिकल माइल तक के चल रहे हैं और 200 नॉटिकल माइल के बाहर क्या होने वाला है, डीटी डबल ए, विषय खत्म। यस, चलिए सेक्शन 1 डन। सेक्शन 1 के बाद सेक्शन 2 के ऊपर हम लोग आ गए। अब हम यहां से सीधे जा रहे हैं सेक्शन 4 के ऊपर। सर 1 2 3 गायब, सीधा 4 लिखो जरा, सबर करो। Section 4, basis of charge of income tax, basis of charge of income tax. ये मैं जैसे जैसे और जितना एक एक लाइन में लिख रहा हूं आप भी उतना ही लिखेंगे, हर लाइन के बीच में एक स्पेस छोड़ देंगे, कृपया पेज की चिंता न करें। इनकम टैक्स इज पेएबल, अच्छा इस सेक्शन को पहले इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। Income tax is payable in any assessment year, एक लाइन छोड़ के, at the rate specified by Annual Finance Act in respect of total income of any person in previous year. वाह भाई, बेसिस ऑफ चार्ज कि इनकम टैक्स जो लगता है उसके चार्जेबिलिटी कैसी आती है। Income tax is payable for any assessment year at the rate specified by Annual Finance Act in respect of total income of any person in previous year.
चलो लिख के हो गया ये सभी का। पहला ही सेक्शन है जो आपने इंपॉर्टेंट पढ़ा है, बेसिस ऑफ चार्ज। थोड़ा आवाज निकालो, आवाज करो पब्लिक मेरे साथ। सेक्शन नंबर फोर क्या है बेटा? आवाज निकालो जोर से। सेक्शन नंबर फोर क्या है? Basis of charge. Please read with me और थोड़ा धीरे धीरे। Income tax is payable in any assessment year at the rate specified by annual finance act in respect of total income of any person in previous year. कुछ कुछ क्लियर हुआ होगा, कुछ कुछ नहीं हुआ होगा, इंग्लिश पढ़ के छोड़ दिया। चलो एक और बार दिल से पढ़ते हैं, ठीक है। सेक्शन नंबर फोर प्लीज एक बार पब्लिक आवाज करना। पहला, income tax is payable, stop. Income tax pay करना है। हिंदी हिंदी तोड़ते हैं थोड़ा सा, अपने लैंग्वेज में समझ में आए ऐसा। इनकम टैक्स पे करना है कब? In assessment year. हल्का हल्का डिस्कस हुआ है असेसमेंट ईयर क्या होता है? पुढच्या वर्षी लवकर या, याद आ रहा है क्या? जो भी इनकम इस साल कमाएंगे उस पर टैक्स देंगे कब बेटा? अगले साल। So income tax is payable in assessment year at the rate specified. हमारे मन से नहीं दे सकते। एट द, कहां स्पेसिफाई किए हैं रेट? हाँ, एनुअल फाइनेंस एक्ट। चलिए कुछ जोड़ते हैं। हर साल अमेंडमेंट आता होगा, अमेंडमेंट पार्लियामेंट में डिस्कस होगा होगा जब पार्लियामेंट में डिस्कस होने के बाद अप्रूव हो जाता होगा तो वो एनुअल फाइनेंस एक्ट का पार्ट बनता होगा। Annual finance act in respect किस पे? टोटल इनकम पे। Total income, total income, ओ टोटल इनकम पता है क्या तेरे को? टोटल इनकम कितने हेड की इनकम निकालेंगे? कौन से कौन से? कुछ याद नहीं आ रहा, आवाज नहीं आ रहा। Salary, house property, PGBP, capital gain, other sources, सबको मिलाया, क्या ऐड किया, क्या माइनस किया, क्या मिलेगा? Do we pay tax on gross total income? We pay tax on, तो ग्रॉस टोटल इनकम में से क्या माइनस हुआ होगा? Deduction, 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 partial exemption. अगर कुछ कंडीशन सेटिस्फाई हुई, जैसे आपने प्रीमियम पे किया, यस, तो डिडक्शन मिला होगा, तो नेट इनकम आई होगी, जिसको हम क्या कहते हैं बेटा? Total income.
चलो वापस से स्टार्ट करते हैं जीरो से। इनकम टैक्स पेएबल है कब? असेसमेंट ईयर में। किस रेट पे? जो फाइनेंस एक्ट में लिखा है। किस पे? टोटल इनकम पे। किसकी? जो उसने प्रीवियस ईयर में कमाई है। अगर मैं हिंदी में साफ शब्दों में ये कहना चाहूं, किसी भी व्यक्ति ने पिछले साल जो टोटल इनकम कमाई है उस पे इनकम टैक्स देना है उस रेट पे जो फाइनेंस एक्ट में लिखा है अगले साल। वापस सुन, क्या बोला मैंने? किसी भी व्यक्ति ने पिछले साल प्रीवियस ईयर में जो टोटल इनकम कमाई है उस पे इनकम टैक्स देना है असेसमेंट ईयर में उस रेट पे जो फाइनेंस एक्ट में लिखे होंगे। अब तुम्हें ये क्यों समझ में आया पता है? क्योंकि तीन दिन से तुम्हारे को इन सब शब्दों के लिए मेहनत करे जा रहे हैं। अब तुमको ये लिटिल लिटिल क्लिक हुआ है क्योंकि तीन दिन से हम ये मेहनत करे जा रहे हैं कि यहां तक के तुम पहुंचो कि यहाँ पे जितने वर्ड लिखे हैं ये तुमको समझ में आए। Now do you understand what do you mean by an income? Do you understand the tax word clearly? कैसे कैलकुलेट करते हैं अभी हमने ये डिस्कस नहीं किया। Do you know what is this word? और जब मैं यहाँ पे टैक्स कह रहा हूं, क्या यहाँ पे मैं सिर्फ टैक्स की बात कर रहा हूं क्या? टैक्स मतलब plus plus, that's the power of interlinking you are answering. समझ में आई बात? अब इनकम टैक्स पे करना है, लेकिन हमारे पास, आपको तो पता है मैं एवरेज बच्चा हूं, अभी हमारे को कई ऐसे वर्ड है जो इस, इस डेफिनेशन में लिखे पर नहीं आते। फॉर एग्जाम्पल, पहला वर्ड जो मेरे को नहीं आता, what do you mean by assessment year. दूसरा वर्ड मेरे को एक और नहीं आता, प्रीवियस ईयर। मुझे अभी तक के तो ये भी नहीं पता व्हाट आर द रेट। अभी एक मिनट, क्या मुझे ये क्लियर है टोटल इनकम क्या होती है? यस, पर पर्सन कौन कौन है ये मेरे को अभी तक पता नहीं है। अब तक मुझे जो क्लियरली पता है वो है टोटल इनकम, वो है इनकम, वो है टैक्स। पर अब भी और चार वर्ड है जो पढ़ने के बाद मुझे समझ में आएगा कि मेरे को करना क्या है। Are you getting the point? And I am very glad to say you, अब और दो दिन सिर्फ इस डेफिनेशन पे लगेंगे अपने को, और इन टोटल चार दिन और लगेंगे इस पूरी डेफिनेशन को वापस से समझने के लिए। Are you serious? अब तक आपको समझ में आ चुका होगा हम किस कंटेंट के डेप्थ में घुस जाते हैं। पर अब यहां से चार वर्ड मेरे को नए मिले मेरे जीवन में। क्या क्या नया वर्ड मिला? Assessment year, previous year, rate और पर्सन। और आप जानते हैं जब तक ये चार वर्ड को हम एक एक करके रेशा अलग नहीं करेंगे हमको कुछ नहीं समझ में आने वाला। हाँ या हाँ। तो चलो पहले ये समझते हैं व्यक्ति कौन है जिसको टैक्स देना है। पर्सन समझ लें। मैं सेक्शन चार से निकला, किसी भी चीज को समझने के लिए मुझे उसकी डेफिनेशन पढ़नी होती है, तो डेफिनेशन के लिए फिर कौन से सेक्शन में जाना पड़ेगा? तो मैं चार से निकल के फिर से कहां जा रहा हूं? दो। क्या पर्सन डिफाइंड है? जी हाँ जी हाँ, बिल्कुल पर्सन डिफाइंड है। Hashtag person.
सेक्शन 2 सबसेक्शन 31। कोई भी चीज को वहां पढ़ो जहां उसकी जरूरत है, वहां नहीं जहां वो लिखा है, है ना। पर्सन, हाँ जी भाई जी, इनकम टैक्स में 7 कैटेगरी ऑफ पर्सन है। कितने कैटेगरी ऑफ पर्सन है? 7। हम एक एक कैटेगरी हर एक चीज को डिस्कस करेंगे। क्या आप जानते हैं पर्सन का डेफिनेशन आज तक, पर्सन का डेफिनेशन आज तक एग्जाम में 4 बार पूछा है, सीएस एग्जीक्यूटिव में 3 बार पूछा है, सीएमए इंटर के अंदर में 4 बार पूछा है। यस, इन शॉर्ट इंपॉर्टेंट है। पर्सन में कौन कौन आता है? पहला कैटेगरी ऑफ पर्सन इंडिविजुअल। पहला कैटेगरी ऑफ पर्सन कौन बेटा? इंडिविजुअल। इंडिविजुअल मतलब कौन बेटा? Individual means a natural person. Individual means a natural person. अच्छा बच्चों मुझे बताओ, क्या इसमें मेल आते होंगे? Everybody, everybody just look here, क्या इसमें मेल आते होंगे? क्या इसमें फीमेल आते होंगे? All other person are covered. Male covered है, फीमेल कवर्ड है, all other person are covered. Yes, so all 3 genders are recognised. अभी ही नहीं, इनको सुप्रीम कोर्ट में डिसीजन देने के बाद ही नहीं, हमेशा से इनकम टैक्स में तीनों पर्सन कवर्ड है। So all those who are in natural person, वो सब इंडिविजुअल के कैटेगरी में आ जाएंगे। तो अब मैं आपसे कुछ सवाल पूछने जा रहा हूं, मेरे को सवाल का जवाब दीजिएगा। इस माइनर को अगर कोई इनकम आती है तो is it liable to tax? क्यों? वो तो पर्सन है। आपको समझा ये डिस्कशन रेलेवेंट क्यों है? अब समझो ये हमारी छोटी माइनर है, बराबर है। मान लो ये अभी ऐसा दिख रही है इलेवेंथ में, पर आ गई वो इंटर तक के। अभी हमारी माइनर है, इसको कोई income I, is she liable to tax? Let's have a discussion. Is minor liable to tax? आपको पता ही है, हमें दो प्रोफेशनल लगते हैं एक दूसरे से झगड़ा करने के लिए। हाँ, किसको लगता है is minor is liable to tax? लगता है, लगता है, लगता है, लगता है। वेरी गुड, आज बहुत अच्छे पार्टिसिपेशन मिल रहे खुद होके, ये अच्छा ही है। इनको लगता है होना चाहिए, किसको लगता है नहीं होना चाहिए? नहीं होना चाहिए माइनर को। हम्म, गुड, तू स्टार्ट करेगा, क्यों नहीं होना चाहिए? खड़ा हो जा भाई, और आप स्टार्ट करेंगे। हाँ, तो हमारे पास दो लोग हैं, जो लोग ऑनलाइन देख रहे हैं, हमारे पास दो लोग हैं, ये दो लोग भिड़ने वाले हैं, एक दूसरे को बम से मारने वाले हैं। Let's start.
Point to be noted, minor हो या मेजर हो, इनकम कमाया तो टैक्स देना पड़ेगा। माइनर के पास कैपेसिटी ही नहीं है कॉन्ट्रैक्ट करने की। बचपन में पढ़ा था, याद नहीं तुमको? बचपन याद है ना? हाँ, बट इनकम कमाया है, इसका बड़े से या छोटे से क्या लेन देन है? तू समझ नहीं रहा bro, capacity to make a contract ही नहीं है, how can you make it valid? अरे कोई तो होगा, हाँ तो गार्डियन होगा तो आप मुद्दे, ये मुद्दे से भटक रहा है माय लॉर्ड। पॉइंट इज, क्या कैपेसिटी ही नहीं है टू डू द कॉन्ट्रैक्ट, तो ऐसे केस में जो इनकम आई उस पर आप कैसे टैक्स ले सकते हो? हाँ, अगर इनकम भी है तो वो गार्डियन के पास होनी चाहिए, गार्डियन उस पर टैक्स भरेंगे। नहीं मतलब अगर बच्चा गलती करे तो सजा मां बाप भुगतेंगे। कैसी गलती? हाँ बस सर राइट तो होना चाहिए, बात तो ये सही कह रहा है, बट बट ठीक है। और कोई इनके बिहाफ पे? हाँ चलो, हाँ, बैठ जा, बैठ, बैठ जा। हाँ तू हारा नहीं है, टेंशन मतलब भाई तेरे साथ है। लास्ट वाला पॉइंट, लास्ट वाला पॉइंट, लास्ट वाला पॉइंट, गार्डियन जो है वो तो होंगे उन, वो उनके बिहाफ पे टैक्स पे करेंगे। अरे सर ये भी तो इनडायरेक्टली मोटे मोटे तौर पे केस वहां जा रहा है जो कहता है कि माइनर पे टैक्स देना नहीं है। कोई और कहना चाहता है कुछ? आप ही कहना चाहते हैं कुछ? ओ, ओ एक मिनट, एक मिनट, मैडम ने पूरा कोर्ट का ध्यान भटकाया है, रुकिए, यहां एक और नया डिस्कशन आया है, क्या पैन कार्ड अठारह के बाद ही मिलता है? एनीवन हियर जिसके पास पैन कार्ड है अठारह से पहले? Oh my God, madam, discussion became vague, void, void ab initio. क्योंकि यहां पे कई सबूत खड़े हैं हमारे पास। और कोई डिस्कशन लाइए, नया नया राइटअप लाइए। ओके, हाँ एनीवन? हाँ जी भाई। Minor, oh my God, minor parents को बाइंड नहीं कर सकता।
हाँ, the court of law became the guardian. भाई का कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पक्का है। हम्म, पर लॉ में यह भी तो लिखा है कि वो मान लो पेरेंट्स नहीं है तो कोर्ट आएगा, पर पेरेंट्स है तो फिर वो बाइंड नहीं कर सकता। भाई का कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पक्का। पॉइंट टू बी नोटेड, एक नया सीक्वेंस बीच में आया है, एक नया सबूत बीच में आया है जो कहता है एज रिस्ट्रिक्शन से क्या होता है, अगर इनकम है तो टैक्स है, है ना। हर चीज उम्र देख के थोड़ी ना की जाती है, बात तो सही है। कई चीजें हो जाती है ना, उम्र का क्या है उससे, सही है कि नहीं? डीप है बहुत। हाँ जी बच्चे खड़े हो जाओ अभी। हाँ, minor is entitled to the benefit out of a contract. हम फिर नहीं तो कहना क्या चाहती है आप, टैक्सेबल है या नहीं? हमारे को उस पर बात करिए। नहीं टैक्सेबल है, चलिए दो लोग खड़े हो गए, नहीं टैक्सेबल है। हाँ खड़े हो जाओ, तो चलते रहने दो साले को। हम्म, हाँ, सो टैक्स हो सकता है। ये भाई कह रहा है देखो माइनर जो है वो अपने यूट्यूब चैनल बना सकते हैं, वो अपने पर्सनल स्किल ले सकते हैं, तो इनकम उसको आ सकता है, तो टैक्स उसने देना ही चाहिए। हम्म, माइनर की आईटीआर फाइल नहीं बनती। एक मिनट, आपको ये किसने बोला आईटीआर फाइलिंग नहीं हो सकता माइनर का? हम्म, तो यहां से एक और बात खड़ी हुई। पहला, क्या माइनर को पैन मिल सकता है? मैं जवाब दे दूं हाँ, और पैन मिल सकता है तो रिटर्न भरा जा सकता है। भरते हैं या नहीं है ये अलग बात है, भर सकते हैं कि नहीं ये हो सकता है। तो बेसिक पहला क्लियर हुआ। अब सब बैठ जाओ। अब यू वर्सेस मी, ठीक है, you all are in the one team and I am in the one team. Let's have a fruitful discussion. गलत चीजों को पहले बाहर आने दो, फिर नई चीजें अंदर आएंगी। तो अब आप सब एक टीम में और मैं अकेला एक टीम में हूं। आप ठहरे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट वाले, हंड्रेड मार्क पढ़ के आए हो ना, मैं ठहरा इनकम टैक्स वाला। आपका मेजर मेजर पार्ट का डिस्कशन ये है, a minor can not create a contract, और we have learn a contract with a minor is void, पक्की बात, right? But that was a contract act, we are in income tax, all together different jurisdiction. जब एक मां से निकले हुए दो बच्चों का स्वभाव अलग हो सकता है तो मदर कॉन्स्टिट्यूशन से निकले दो एक्ट के पॉइंट अलग हो सकते हैं। सुनना, तो पॉइंट ये है, अगर इनकम है तो टैक्स होनी चाहिए। एक सेक्शन 4 कहता है पर्सन को टैक्स देना है। पर्सन मतलब natural person, minor is a natural person. सबूत, कानून शब्दों पे चलता है, शब्द ये है individual is a natural person, minor is a natural person, so yes he should be liable to pay tax on his income. आपको कोई और ओपिनियन है तो बताइए, नहीं तो मैंने तो वर्ड सामने रख दिया। लॉ अंडरस्टैंड, आपने जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ा है वो सही है, पर इनकम टैक्स में minor is considered as a person. Since minor is a natural person, तो minor is covered in the definition of person. That's why many people got PAN even though they were below 18. Further clarification, minor या मेजर पैन से क्लासिफाई नहीं होता। 18 के बाद ही नहीं, 18 के पहले भी पैन मिलता है। और क्योंकि पैन मिलता है तो उसकी फाइल भी बन सकती है, उसका रिटर्न भी फाइल हो सकता है। करते नहीं है वो बात अलग है, पर क्या ये हो सकता है? यस। फर्दर, जैसा मेरे दोस्त ने कहा कि माइनर की कुछ इनकम उसके स्किल से आती है। किससे आती है बेटा? स्किल से आती है। तो माइनर की जो इनकम स्किल से आ रही है उस पर टैक्स माइनर को ही देना होता है। पर माइनर के नाम से अगर कोई इन्वेस्टमेंट इनकम आ रही है तो वो कहाँ जाती है बेटा? पेरेंट्स के हाथ में जाती है और पेरेंट्स उस पर टैक्स देते हैं। और ये सब हम लोग एक मस्त सा चैप्टर में पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम होगा क्लबिंग। माइनर की इनकम क्या की जाती है बेटा? क्लब। किसके साथ में? पेरेंट्स। किसके साथ में क्लब की जाती है बेटा? पेरेंट्स के साथ में क्लब की जाती है, राइट। माइनर की इनकम, एक मिनट रुकिए, पेरेंट्स के साथ में क्या की जाती है? क्लब की जाती है। और यही क्लबिंग का बेस लॉ है। ये देखिए, क्लबिंग में जब आप जाएंगे तो क्लबिंग में आप एक सेक्शन पढ़ेंगे, सेक्शन 64(1A, माइनर्स इनकम। समझ में आई बात? क्यों? क्योंकि ये पर्सन है। चलिए दूसरा डिस-, दूसरा डिस्कशन आपके साथ आगे बढ़ाता हूं। तो क्या सीनियर सिटीजन को भी टैक्स देना है? अब एक और डिस्कशन आपके साथ आगे बढ़ाता हूं। तो फिर नॉन रेसिडेंट को भी इंडिया में पर्सन मान के उन पर टैक्स लिया जा सकता है? Yes. Are they male? Yes. Are they female? Yes. और they are considered as natural person? Yes, they are subject to tax. So person includes Person includes male, female, other gender, minor, major, non-resident also. तो पहला पर्सन कौन हुआ? इंडिविजुअल। तो क्या इंडिविजुअल्स को टैक्स देना है? यस। तो भारत के जितने भी इंडिविजुअल्स हैं they are subject to tax. Second, Hindu undivided family, Hindu undivided family. हाँ जी सर, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली। कभी आपने सुना है एचयूएफ्स भी कुछ होते हैं? हाँ सुना है। चलिए अब इससे रिलेटेड मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूं और आपके और कुछ बेसिक्स क्लियर करना चाहता हूं। दो मिनट एक्स्ट्रा लगेंगे, थोड़ा डीप में जाऊं कि सीधे एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ा के खत्म करूं? क्या चाहिए? डीप चाहिए? चलो मैं जाता हूं। कैन विमेन भी करता? अच्छा एक मिनट, पहले एचयूएफ बताओ क्या होता है। वो एक फैमिली बिजनेस होता था, कोई करता होता था, को पार्टनर्स होते थे, याद है? करता डिसीजन मेकिंग करता था, है ना? इतना सब हमने पढ़ा है। चलिए अब डीप डिस्कशन में जाते हैं। कैन विमेन भी करता? Very good, very good, proud of you. Why HUF is created? To promote the family business, to save tax. The best answer, to save tax. क्योंकि एचयूएफ को एक सेपरेट पर्सन माना जाता है, इसीलिए उसको टैक्स सेविंग का मैकेनिज्म यूज किया जाता है। For example, Vijay is a separate person having a separate PAN card. Vijay का इनकम 2,50,000 तक एग्जाम्प्ट है। Pallavi is a separate person, individual, उसका इनकम 2.5 तक के एग्जाम्प्ट है, उसका पैन कार्ड अलग, तुम्हारे मम्मी का अलग, तुम्हारे पापा का अलग। अब दोनों ने मिलकर के एक फैमिली एचयूएफ बनाया है, उसका पैन कार्ड अलग आता है और उसका ढाई लाख तक का टैक्स और सेव होता है। So HUF is use as a tax planning mechanism. और डिपार्टमेंट को ये पता है, पर डिपार्टमेंट कुछ चीजों पे टैक्स नहीं ही लेना चाहता या वो अनदेखा करके आगे बढ़ता है। समझ में आ रही बात? हमारे डैड को कभी देखिएगा, परिवार में कई चीजें होती है और उनको पता है गलत हो रही है, वो अनदेखा करके चुपचाप आगे बढ़ते, क्योंकि कई बार परिवार बचाना ज्यादा जरूरी होता है रादर देन पैसे। समझ में आ रही बात? तो ये डिसीजंस होते हैं कि आप कुछ चीजों को छोड़ के आगे बढ़ते हो, उनको भी पता है टैक्स प्लानिंग के लिए। चलिए और डीप में चलते हैं। एचयूएफ क्रिएट कैसे होता है? अच्छा बताइए, कल चल के कल चल के ये मेरा भाई, नाम क्या तेरा? राज। कल हमने राज की शादी करा दी मान लो सिमरन के साथ, तो अपने राज की शादी सिमरन के साथ हो गई, राइट? अब मेरे को एक बात बताओ, क्या राज एचयूएफ क्रिएट कर सकता है क्या नया? कि उसका एग्जिस्टिंग एचयूएफ होना चाहिए था?
नया एचयूएफ क्रिएट कर सकता है? बहुत बढ़िया। तो कौन से एक्ट में क्रिएट करें? HUF act. पूरा गूगल सर्च करना मिल जाए तो। ये जो आविष्कार तुमने किया है ना दो मिनट में, विदाउट पार्लियामेंट एसेंट, HUF act, कुछ भी कुछ भी एचयूएफ एक्ट किधर पढ़ा तुमने? अरे काहीतरी एचयूएफ एक्ट जैसा कोई नहीं होता। आपने फाउंडेशन में एक लाइन पढ़ी थी, HUF is created by a status, याद आ रहा है क्या? There is no act, it is created by a status. क्योंकि इनकम टैक्स में उसे स्टेटस मिला है as a person, there is no separate act, yes और नो? तीसरा सवाल, क्या ये एचयूएफ क्रिएट कर सकता है? यस। अब एचयूएफ क्रिएट कैसे होता है? एचयूएफ क्रिएट होता है सेवन टाइम रिंगा रिंगा रोजेस से। वापस से सुनिए, एचयूएफ क्रिएट होता है सेवन टाइम रिंगा रिंगा रोजेस, शादी। अरे वो खेलते नहीं क्या लड़का लड़की मिल करके अग्नि के बाजू सेवन टाइम रिंगा रिंगा रोजेस, हाँ उससे क्रिएट होता है एचयूएफ। तो एचयूएफ कोई एक्ट में रजिस्टर नहीं होता। एचयूएफ में दो पर्सन की सबसे पहले शादी होनी चाहिए, शादी होते ही हस्बैंड और वाइफ का एक ज्वाइंट बैंक अकाउंट होना चाहिए और ये दोनों मिलकर के एक पैन कार्ड अप्लाई कर देंगे इनकम टैक्स में। तीन ही स्टेप है, पहले शादी कर लो, फिर ज्वाइंट बैंक अकाउंट खोलो, राइट, और उसमें पैसे डाल दो और इसके बाद पैन अप्लाई कर दो। जैसे ही आपने पैन अप्लाई किया, एचयूएफ का एक सेपरेट पैन आ जाएगा और आपका एचयूएफ क्रिएटेड, आपका एचयूएफ क्रिएटेड। बस इतने ही तीन स्टेप है। अब किसी नालायक के मन में आ सकता है, सर मेरी दो शादी हुई तो। हम हिंदू लॉ की बात कर रहे हैं, हम किस लॉ की बात कर रहे हैं? समझ में आ रहा है बात? ऐसा कोई भी सवाल लाने से पहले समझ लीजिएगा, बराबर है। हम क्लियर बात कर रहे हैं हिंदू लॉ की, तो हिंदू लॉ में ये परमिटेड ही नहीं है। पर सर ऐसा हुआ तो, अब देखो, अब यहां पे वो आदमी उसकी पत्नी को मार भी डालेगा। हाँ, अब उसके मन में सवाल क्या आया है मैं आपको बताता हूं। सर मान लो उसकी पत्नी मर गई, उसने दूसरी शादी की, अब क्या वो दूसरा एचयूएफ बना सकता है? कई नालायकों के मन में आया होगा, आया है कि नहीं सही बताना, राइट। मैंने क्या कहा, आपके मन के जितने सवाल हो सब मेरे अंदर पड़े, मैं सब बताऊंगा, टेंशन ही मत लो। सर ऐसा हो सकता है? हाँ ऐसा हो सकता है। अगर पहली पत्नी गुजर गई है या हस्बैंड गुजर गया है, एज द केस में भी, राइट, जैसे सी मर जाता है हर पार्टनरशिप में, ऐसा अगर कुछ हो गया है <laughs> ऐसा अगर कुछ हो गया है तो जो पहला वाला एचयूएफ है उसे क्लोज कर दिया जाता है। एचयूएफ क्लोज कैसे होता है? पैन कार्ड सरेंडर कर दो, HUF close, PAN card surrender करो, एचयूएफ क्लोज, और फिर आप नया पैन कार्ड ले लीजिए, नया एचयूएफ चालू कर दीजिए, नया घड़ी नया राज, अगले दिन अपने मोहल्ले में ऐश्वर्या आई। समझ में आ रही है बात? तो ये इस तरीके से होता है। अच्छा एक और सवाल, क्या मेंबर और को पार्टनर ऑफ एचयूएफ सेम चीज है या अलग अलग चीजें हैं? क्या अलग है?
हम्म,
को पार्टनर जो होते हैं हमारे फैमिली मेंबर, मतलब जो फैमिली के एग्जिस्ट करते हैं, मतलब लीगल रिलेशनशिप, ब्लड रिलेशनशिप।
हम्म, हम्म, हम्म।
मतलब मेरा कोई बेटा है वो जो होगा,
हाँ, वो को पार्टनर होगा।
कोई बीवी है, मतलब
मेरी कोई बीवी, मेरी कोई बीवी कैसे हो सकती? मेरा कोई बेटा तो समझ में आता है।
मेरी बीवी है वो जो होगी वो मेंबर होगी, वो को पार्टनर नहीं बन सकता।
हाँ, ओके, वेरी गुड, अंडरस्टैंड। देखो, को पार्टनर और मेंबर के बीच में फर्क समझाता हूँ। तो हरिप्रसाद सारडा मेरे पापा, ठीक है, हरिप्रसाद सारडा एंड चंद्रकांता सारडा, इन दोनों की मेहनत से और भगवान की कृपा से इनको तीन बच्चे हुए, विनय, विवेक और एक आपके सामने खड़ा है विजय। ठीक है, अंडरस्टैंड करिएगा, मम्मी पापा के एचयूएफ में हम तीनों को पार्टनर हुए, बराबर है। फिर विनय की शादी हुई प्रियंका से, विवेक की शादी हुई शीतल से और विजय की शादी हुई लेट से पल्लवी से। तो ये लेट से मतलब ठीक है, विजय की शादी हुई पल्लवी से। अब ये तीन हमारे घर के नहीं थे, ये हमारे घर में आके रहने लग गए, हमने इन्हें हमारे घर का क्या बना दिया, बराबर है कि नहीं? मेरा पर्सनल रूम शेयर कर लिया यार, बताओ। तो ये हमारे घर पे कौन बन गया बोलो बेटा? मेंबर। अब इन दोनों को अलग-अलग करने की जरूरत क्या पड़ी, पहले ये समझिए। हम हिंदू लॉ में और भारतीय संस्कृति के हिसाब से only coparcener can demand a partition, बराबर है। हम जिस सभ्यता से आते हैं वहां पे बहुएं इस तरीके का काम नहीं करती, जो बुरा बनना है वो बेटा ही बनता है। अब इसको ये सब कहां से समझ में आ रहा है वो अलग बात है, समझ में आ रही है बात? खैर सच्चाई सबको पता है, इसको बाकी का इतना ज्ञान कहां से मिल रहा है वो अलग बात है। पर हमारी संस्कृति इस तरीके से चलती आई है कि ये पार्टीशन डिमांड नहीं कर सकते, को पार्टनर ही पार्टीशन डिमांड कर सकते हैं। समझ में आ रही है बात? अच्छा बताइए, there are two school of Hindu law, anyone? Dayabhaga and Mitakshara. कुछ सुना सुना सा लग रहा है? Yes, there are two school of Hindu law. Hindu law के दो स्कूल है, एक है दयाभागा, दूसरा है मिताक्षरा। दयाभागा जो है ये वेस्ट बंगाल और आसाम में एप्लीकेबल है। दयाभागा कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल और आसाम। बाकी रेस्ट ऑफ इंडिया में मिताक्षरा चलता है। रेस्ट ऑफ इंडिया में क्या चलता है? मिताक्षरा। ये वही लॉ है जिसके तहत हम कहते हैं ना, हस्बैंड गुजर गया तो सारी प्रॉपर्टी फिर वाइफ को चल जाएगी, फिर बहनों के भी उसमें अधिकार होते हैं, जो हिंदू लॉज में सारी चीजें लिखी है। ये हम जो बात करते हैं ये मिताक्षरा लॉ के हिसाब से बात करते हैं। समझ में आ रही बात? पर आप दयाभागा से आ रहे हो या आप मिताक्षरा से आ रहे हो, दोनों इनकम टैक्स में कवर्ड है, दोनों इनकम टैक्स में कवर्ड है। समझ में आ रही बात? पर एचयूएफ को क्रिएट करने का सोल ऑब्जेक्टिव क्या बना? In order to save the tax, additional ढाई लाख रुपए तक का बेनिफिट। समझ में आई बात? सो, अच्छा एक minute, whether a Jain family is also eligible to create HUF? Yes. अब आपके इसमें बहुत सारे नए क्वेश्चन भी आ सकते हैं। मान लीजिए सर कोई नॉन हिंदू हिंदू से शादी करके आ गया, अब वो एचयूएफ का पार्ट बन सकता क्या?
कई नालायकों के मन में ये सवाल भी हो सकता है, बराबर है। लेट्स से कोई नॉन हिंदू कैटेगरी में होगा, वो हिंदू के साथ शादी करके अब वो हिंदू हो गया क्या, वो एचयूएफ बना सकते हैं क्या? यस और नो? सी, ये दया भागा में अलग लिखा है, मिताक्षरा में अलग लिखा है ना, अकॉर्डिंगली आपको क्या करना पड़ता है, डिसीजन लेना पड़ता है। General answer is yes, general answer is yes, ठीक है। आ जाओ आगे, how HUF is created. अच्छा मुझे एक बात बताइए, कोई एक व्यक्ति, सुनो और एक क्वेश्चन बाकी है मेरे अंदर, आ, सर कोई व्यक्ति दो एचयूएफ में हो सकता है क्या? कोई व्यक्ति दो एचयूएफ में हो सकता है क्या? हाँ या ना? हाँ या ना? एग्जाम्पल दो। एक में वो कोपार्सनर, दूसरे में वो मेंबर। लड़का ये नहीं हो सकता, सिर्फ लड़की ये हो सकती है। सिर्फ विमेन को ही पावर है, वो दो घर हैंडल कर सकती, लड़कों में दम नहीं। बात समझना। तो वो अपने पप्पा के एचयूएफ में मेंबर रहती है, इसलिए हिंदू लॉ के हिसाब से कि जब बाप की जो प्रॉपर्टी होती है उसमें बहनों का भी अधिकार होता है। समझ में आ रही है बात? तो वो पप्पा के प्रॉपर्टी के अंदर में क्या रहती है, मेंबर, और दूसरे के घर की वो क्या बन जाती, को पार्टनर। पर लड़के के केस में ऐसा नहीं होता। लड़कों का या तो वो पप्पा के एचयूएफ में होंगे और जिस दिन उनने अपना एचयूएफ बना लिया तो वो पप्पा के एचयूएफ से आउट हो जाते हैं, वो सिर्फ अपने एचयूएफ में रहते हैं। तो women can be in two HUF, generally mens can not be in two HUF. समझ में आई बात? सर अब कोई नालायक मेरे से पूछेगा, सर वो घर जवाई रहा तो? अरे बहुत सवाल आते रहे बच्चों को अलग अलग, बहुत सवाल आते बच्चों को अलग अलग, पर मेरी तो जिम्मेदारी बनती है ना मैं आपके सारे सवालों के जवाब दूं। सर वो घर जवाई बन गया तो, तब भी ये लॉ बदलता नहीं उस केस में। यस और नो? क्योंकि हम हिंदू लॉ के हिसाब से आ रहे हैं, जहां पे पुराने ट्रेडिशन के हिसाब से ये ट्रेंड नहीं है। यस और नो? हाँ जी सर, विल में आ सकती है, एचयूएफ में नहीं। जैसे अंकल है पर उनका कोई बच्चा नहीं है, बराबर है, तो आप उसके को पार्टनर या मेंबर में नहीं आ सकते अनलेस एंड अनटिल आपको अडॉप्ट किया जाए बाय लीगल प्रोसेस। बिजनेस कोई भी ऑपरेट करे ना, पर आपका एचयूएफ में कहीं फिर आपको एज ए एम्प्लॉय या as a managerial person salary मिलेगा, बराबर है। तो आपको उस केस में अगर मान लो कि उनके एचयूएफ का पार्ट बनना है तो आपके पास फिर अडॉप्शन पेपर होने चाहिए। यस, लीगल अडॉप्शन पेपर। यहीं से एक और बात समझ में आई, क्या अडॉप्टेड चाइल्ड भी एचयूएफ का पार्ट बन सकता है? यस। वो step child, yes. Adopted child, yes. चलो देखो सिर्फ एचयूएफ में कितना कुछ डिस्कस करने लायक है। आप जब मेरे साथ सीए फाइनल में रहेंगे, एक पूरा चैप्टर है taxation of HUF, how HUF is created.
CA Final में मात्र 53 टॉपिक है, सिर्फ डीटी में, सिर्फ डीटी में। फिर आपके पास क्या होना चाहिए? ज्वाइंट बैंक अकाउंट। तीसरा आपके पास क्या होना चाहिए? PAN. HUF is created by status, no registration is required. Type of HUF, हम्म, कितने टाइप है बेटा? कितने टाइप के HUF है बेटा? दो। दया भागा मिताक्षरा। एप्लीकेबल कुठली? Applicable to West Bengal and Assam. Mitakshara is applicable to rest of India. Both are covered in income tax. Both are covered in income tax. Parth है ऑनलाइन एक सवाल पूछ रहा है, सर मान लो, अ, दो लोग सेम सेक्स, अ, मतलब कवर हो रहे हैं तो can they create an HUF? Law को इस पार्ट पे अभी अमेंड होना बाकी है, मतलब but if they can have a status of husband and wife the answer would be yes. Yes, husband और वाइफ रिलेशन कैटेगरी, उनको अभी तक के कैटेगराइज कैसे किया जाएगा इस बारे में लॉ इस पार्ट पे अमेंड होना बाकी है। बट मेरे को नहीं लगता जब अगर उसकी मान्यता मिल चुकी है तो उसमें कोई डिफिकल्टी आनी चाहिए, ऐसा मेरे को नहीं लगता। Why HUF is created? Tax planning. Why HUF is created? बोलो बेटा, tax planning. Next, third category of firm. Firm includes LLP. यहाँ पे एक लाइन लिख के रखिए जो अभी नहीं समझेगी, बाद में समझेगी। Except for section 44AD and 44ADA.
Except for section 44 AD, 44 ADA. Sir please have a discussion, मेरे को आता ही नहीं और आपने तो पढ़ा ही है। फर्म और एलएलपी दोनों में डिफरेंस क्या है? फर्म और एलएलपी में डिफरेंस क्या है? पूरे इनकम टैक्स में जहां पे भी हम फर्म वर्ड यूज करेंगे वहां पे एलएलपी भी इंक्लूड होगा, पर दो सेक्शन के लिए ऐसा नहीं होता। तो फर्म और एलएलपी में डिफरेंस क्या है? एक पार्टनरशिप फर्म है, अच्छा एक कवर्ड होता है पार्टनरशिप एक्ट, तो फर्म कवर्ड होती है पार्टनरशिप एक्ट में, firm covered in partnership act, I borrow your point, partnership act, और इसके लिए एक्ट कौन सा है? एलएलपी एक्ट 2008। ठीक है, चलिए और कोई डिफरेंस है दोनों में? हाँ, लाइबिलिटी क्या है फर्म में? फर्म की में जो लाइबिलिटी है ये क्या है बेटा? अनलिमिटेड, जबकि एलएलपी में क्या है? Limited. Stop, I object, I object, नहीं, point to be noted my lord. एक मिनट, आपने कहा एलएलपी में लाइबिलिटी लिमिटेड है, बराबर, I object to this point. हाँ, मेंबर्स की लाइबिलिटी, अच्छा फर्म में जो पार्टनर्स रहेंगे उनकी लाइबिलिटी लिमिटेड रहेगी। सुनिए, फ्रॉड के केस में ऐसा नहीं होगा, बराबर ना? हाँ ठीक है। अब मैं एक नया केस आपके सामने खड़ा करता हूं। देखिए, क्योंकि एलएलपी में लाइबिलिटी लिमिटेड है, इधर समझना, इधर समझना, ठीक है, पेन वेन नीचे रख दो, दो मिनट, एक अच्छा डिस्कशन है। तो क्या हुआ, एक दिन ADZ, do you want to go mad, D के, समझ में आ रहा है ये? सुनो मेरा बात समझना, शानदार जबरदस्त जिंदाबाद, और बच्चों ने मिलकर के एक एलएलपी बनाया, बराबर है। सबने इसमें लिख दिया लाइबिलिटी टेन थाउजेंड, जैसा आपने कहा मैंने कर दिया, लाइबिलिटी इज लिमिटेड। इस ऑर्गेनाइजेशन को नाम दिया एकत्वम। इसमें हमारे साथ तीन सीनियर पार्टनर जुने, हमारे प्यारे एमटी, हमारे प्यारे the great GB and the owner of actual Skoda, ऐसा नहीं, ठीक है। If you have not attended GB sir's lecture ना, I am telling you, you are missing a lot in life. बराबर है। मेरा अल्ट्रा प्रो मैक्स वर्जन वो आदमी है। <laughs> समझ में आ रही बात? मतलब next level, if you have not, मतलब do suggest your juniors, next level the, मतलब तुम्हारे को अगर किस कंसेप्ट में क्या घुसा के क्या पढ़ाएगा आदमी, नेक्स्ट लेवल है भाई, नेक्स्ट लेवल। मतलब मैं आपको बोल रहा हूँ ना, बहुत नेक्स्ट लेवल आदमी है, बहुत नेक्स्ट लेवल आदमी। अब सपोज तो तीन सीनियर पार्टनर ने पांच जूनियर पार्टनर को ऐड कर दिया और हम सब ने मिला के बना दी एलएलपी। एलएलपी में लाइबिलिटी लिख दी दस हजार, बराबर है। फिर इसका नाम दिया गया एकत्वम, बराबर, इसका नाम दिया गया एकत्वम, बराबर है। एकत्वम ने प्रॉफिट कमाया। तुम्हारे हिसाब से एकत्वम का प्रॉफिट कितना होना चाहिए लगभग रफली? कितना? सौ, वो भी करोड़। <laughs> क्या सौ, वो भी क्या करोड़? चलो एडॉप्ट करता हूं मैं तुम्हारे भी इस पॉइंट को। सौ करोड़ रुपए एडॉप्ट किया, सौ करोड़ रुपए पे तीस परसेंट का टैक्स, रफली थर्टी थ्री करोड़। वो थर्टी थ्री क्यों आता है बाद में डिस्कस करेंगे। रफली thirty three crore tax plus H E C etcetera सब मिला के, ठीक है, प्लस अच्छा जो मैं सिर्फ रफली पकड़ रहा हूं, कोई फिगर यहाँ पे क्लियर नहीं है, ठीक है। तो सौ करोड़ का प्रॉफिट आया, थर्टी थ्री करोड़ का टैक्स आया। इतने में एओ आई, कौन आई? एओ। एओ आके बोलती हाय एवरीवन, किससे आई मीन बात करूं? इतने में जीबी सर सामने है। <laughs> बोलो ना, कैसा करेंगे ना अपन, क्या तकलीफ है, करना ही पड़ेगा ना। नहीं नहीं sir, actually thirty three crore is the tax liability you need to pay. अच्छा टैक्स क्या, हम्म, ये इधर बात करो जरा। MD, absolutely not, no way, there is no question about it. इतने में डी क्या है, एक मिनट, यस बताइए, एक मैं, हाँ डी के, हर हर महादेव बोलो। सर मैम, sir actually thirty three crore is the tax. कि, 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 कितना? थर्टी थ्री करोड़। इतने में AD, yes ma'am, thirty three crore that needs to be bifurcated into three part, tax, surcharge and cess. Come on, for that has to be. And if that thirty-three crore has been invested in Zomato, I mean not precisely thirty-three crore, thirty plus three crore, But if it is related to tax, talk हो गया सबका। मैं बात करूं, कर लूं मैं बात, बोलो मैडम। सर देखिए 33 करोड़ का टैक्स आ रहा है। मैडम आपने शायद लॉ नहीं पढ़ा, मेरा बात समझना है, आपने शायद लॉ ढंग से नहीं पढ़ा। 33 करोड़ जो आप टैक्स की बात कर रहे हैं ना, हमारा लाइबिलिटी लिमिटेड है, wherein each of such person is required only to pay 10,000। कैसे टैक्स कलेक्ट करेंगे? नहीं नहीं सर, वो the firm has to pay ना, dissolve firm, every one of us dissolve, तलाक तलाक तलाक। How can you do that? Only we can do that. कल तक जम रहा था, अभी नहीं जम रहा। 33 करोड़ किसको पे करना है देख लो, आइए देना किसको देखो। <laughs> अरे ऐसे कैसे देंगे, ऐसे कैसे दे सकते हैं सर? तो मैं किससे लूं? <laughs> देखिए मैम, हम डिसॉल्व हो गए। अब फ्रॉड का केस था, फ्रॉड तो है नहीं, दस दस हजार सबसे ले लो। How people you can do that? 33 crore tax दस हजार में कैसा होगा? नहीं, जैसा होगा ऐसा ही होगा। लाइबिलिटी इज लिमिटेड, तुम्ही ने तो बोला था लाइबिलिटी इज, तुम्ही ने बोला था ना, हमने थोड़ी नहीं बोला था। अगर ऐसा करते थे तो लोग इनकम टैक्स की बैंड बजा देते। समझ में आया क्या? एक मिनट में इस एक्ट के पूरे धजिया उड़ जाती इनकम टैक्स में, जीएसटी में। तब जाके एक नया सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया इनकम टैक्स में, Generally liability is unlimited. As per section 167 to income tax, income tax liability will also be unlimited, not just a case of fraud. Otherwise एक मिनट में धज्जियां उड़ जाती पूरे income tax, GST and other law की। समझ में आ रही बात? तो फर्म्स की लाइबिलिटी भी अनलिमिटेड है और पार्टनर्स की लाइबिलिटी भी जॉइंट एंड सेवरल रखी गई है। समझ में आ रही है बात? नहीं तो लोग एक मिनट में बोलते थे तलाक, डिवोर्स हो गया, काम खत्म, चलो अगला एलएलपी बनाएंगे, इसका एंटिटी खत्म। समझ में आया बात? तो एलएलपी में लाइबिलिटी जनरली क्या होती है बेटा? Limited. But income tax purpose के लिए वो लाइबिलिटी कैसी होगी? समझ में आया? विथ बेस समझ में आया? Discussion section 167 in income tax liability is unlimited.
इसको जरा हाईलाइट कर देना, लायबिलिटी इज अनलिमिटेड। अच्छा, एक लास्ट पॉइंट आपको याद होगा, तो फर्म का जो रजिस्ट्रेशन है वो रजिस्ट्रार ऑफ फर्म करता है, जबकि इनका जो रजिस्ट्रेशन है ये कौन करता है बेटा? आरओसी। याद आ रहा है? बहुत शानदार। आज समय का पता नहीं चला, हम ब्रेक के भी पंद्रह मिनट आगे निकल गए। ब्रेक चाहिए कि बढ़ जाओ आगे? नहीं नहीं, ब्रेक ले लो, तुमको दिन भर टिकना है, है ना? मजा आया कि नहीं आया प्रभु? आकर के और पर्सन का डिस्कशन करना है, अभी चार पर्सन और बाकी है, ठीक है? See you after the break. हाँ, honest taxpayer is a myth. Honest taxpayer is a myth. Any person, honest taxpayer is a myth. On time तो ठीक है, नहीं ऑन टाइम तो एडीजेड भी होता, आरजे भी होता, ये लोग बहुत सीधे लोग हैं। MT, SM sir, SM sir, GB sir, MT, उसके बाद में आरजे और एडीजेड, ये लोग बहुत मतलब सीधे लोग हैं, ये लोग बहुत सीधे लोग हैं। मैं प्रिटेंड भी नहीं करता मैं सीधे। चलो चलो।
Hello hello, I am from, दिख रहा हूँ क्या?
अभी आपने जो फीमेल्स का बताया, जब शादी होने के बाद वो वहाँ पे जाती तो वहाँ पे क्या बनती है वो?
कोपार्सनर, नहीं नहीं सॉरी, मेंबर, मेंबर।
को पार्टनर और जो मेंबर, हाँ वही डाउट था।
हाँ जी, चलिए शुरुआत करते हैं। चलो चलो जल्दी बैठो, जल्दी बैठो एवरीवन, लवकर बैठो बैठो बैठो, जल्दी जल्दी जल्दी। चलो let's start. Yes sir, welcome after the break. Break से पहले हम लोग क्या डिस्कस कर रहे थे? पर्सन। हम कहाँ हैं? सेक्शन नंबर 4 के ऊपर है। सेक्शन नंबर 4 के अंदर पहला वर्ड मिला था पर्सन, और हम पर्सन को तोड़ने निकल गए। पर्सन का डेफिनेशन 2 सबसेक्शन 31 के अंदर में है। अब तक 3 कैटेगरी ऑफ पर्सन को डिस्कस किया है, इंडिविजुअल, एचयूएफ, फर्म। 3 कैटेगरी ऑफ पर्सन को डिस्कस किया है। चौथा कैटेगरी हमारे पास company. The fourth category is, बोलो बेटा, कंपनी। कंपनी के अंदर में दो तरह की कंपनी है, पहला इंडियन कंपनी, दूसरी फॉरेन कंपनी। क्या दोनों पर्सन की कैटेगरी में आएगी? यस। तो कंपनी में हमारे पास दो कैटेगरी है, इंडियन कंपनी जिसे हम अलग शब्दों में डोमेस्टिक कंपनी भी कहते हैं, और दूसरी कौन सी कंपनी बेटा? फॉरेन कंपनी, और दोनों भी कवर्ड है। तो बताइए क्या पेप्सिको, केएफसी, कोको कोला इंडिया में काम कर रहे होंगे, इनकम इंडिया से कमा रहे होंगे, is it liable to tax in India? Yes, obviously, because they are person in India. Fifth category, AOP BOI. This is called as association of person, association of person, body of individuals. AOP BOI. ठीक है, AOP का फुल फॉर्म होता है association of person, whereas BOI का फुल फॉर्म होता है बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स। BOI का फुल फॉर्म क्या होता है बेटा? Body of individuals. अब इन दोनों के बीच का डिफरेंस समझिए। इनकम टैक्स में हम कहते वक्त एक ही कहते हैं AOP BOI, ठीक है। मटेरियल डिफरेंस है नहीं दोनों के टैक्सेशन एस्पेक्ट में भी, मीनिंग में सिर्फ डिफरेंस है। दोनों का टैक्सेशन भी कैसा है बेटा? सेम। CA Final में जब आप मेरे साथ होंगे तब हम पूरा एक चैप्टर पढ़ेंगे कॉल्ड एज AOP BOI।
ये पूरा एक चैप्टर है एओपी बीओआई। अब समझते हैं एओपी क्या होता है और बीओआई क्या होता है। एओपी होता है एसोसिएशन ऑफ पर्सन। एओपी क्या होता है? Association of person. It cover person और पर्सन्स। तो एक से ज्यादा व्यक्ति जब मिल करके साथ में काम करे with an objective to earn the profit, इसको हम कहते हैं एसोसिएशन ऑफ पर्सन। सीधा best example, an unregistered partnership firm. Partnership firm अगर रजिस्टर्ड है, मतलब या तो वो पार्टनरशिप एक्ट में के अंदर में कवर होगी या तो एलएलपी एक्ट के अंदर में कवर होगी, पर कई लोग पार्टनरशिप को रजिस्टर नहीं करवाते, याद है आपको, because वो मैंडेटरी नहीं है। तो कई लोग पार्टनरशिप को रजिस्टर नहीं करवाते। मैं इसे अलग शब्दों में ज्वाइंट वेंचर कह दूं तो कोई तकलीफ तो नहीं आपको? यस। तो जो दो लोग रहते हैं, दो लोग मिलकर के कई बार क्या कर लेते, जेवी कर लेते। फॉर एग्जाम्पल आरजे ने बोला कि भाई मेरे पास लैंड अवेलेबल है, विजय ने बोला एक काम करता मैं उस पर बिल्डिंग बना लेता, whatever is the profit earn you keep something, I keep something without any formal partnership deed. दोस्ती यारी आराम से हो जाता है चीजें, कोई तकलीफ नहीं है। अब आप बात समझना, यहां इसे इनकम टैक्स में कैटेगरी ऑफ पर्सन में कहीं तो फिट करना पड़ेगा। ये इंडिविजुअल नहीं है क्योंकि अकेला आदमी काम नहीं कर रहा, ये एचयूएफ नहीं है क्योंकि हस्बैंड वाइफ रिलेशन नहीं है मेरा और आरजे का, पार्टनरशिप फर्म हमने रजिस्टर नहीं करवाई, कंपनी हमने फॉर्म नहीं की, पर ऐसी चीज जो एग्जिस्ट कर रही है विदाउट ए पर्टिकुलर रजिस्ट्रेशन, वो बन गया एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स। तो जॉइंट वेंचर्स जितने भी होते हैं ये एसोसिएशन ऑफ पर्सन कैटेगरी में आते हैं। फॉर let's say Adani और अंबानी ग्रुप ने मिल करके धारावी स्लम रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट पे काम किया, तो ये जो एसोसिएशन को प्रॉफिट होगा इसको हम पर्सन या पर्सन्स की कैटेगरी में डालेंगे, क्योंकि वहां पे एक व्यक्ति कंपनी हो सकता है, एक फर्म हो सकता है, एक इंडिविजुअल प्लस फर्म हो सकता है, कोई भी कैटेगरी ऑफ पर्सन मिक्स हो सकता है। इन्होंने अगर मिलकर काम किया, we called it as association of person. Are you getting the point? Yes. तो यहां पे पर्सन और पर्सन्स होते हैं, मतलब एक से ज्यादा पर्सन की कैटेगरी इसमें कवर होती है। फिर नेक्स्ट होता है body of individual. Body of individual क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल कई लोग मिलकर के आते हैं विद कॉमन गोल और ऑब्जेक्टिव, जिसमें सारे इंडिविजुअल्स ही होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहना चाहूं, अगर मैं सिंपल सा कहना चाहूं तो you know trust, अगर हम ट्रस्ट की बात करें, that's a body of individual. Trust के जितने भी मेंबर्स होते हैं, आपने देखा ये सारे इंडिविजुअल्स होते हैं। यस, ये क्या होते हैं बेटा? Individuals, right. रेलवे यूनियन मजदूर संघ, रेलवे यूनियन मजदूर संघ, इसमें जितने भी मेंबर्स हैं ये सारे के सारे कौन है? इंडिविजुअल्स। कोऑपरेटिव सोसाइटी, जितने के जितने मेंबर है वो सारे कौन होते हैं? इंडिविजुअल्स। तो इनको इनकम टैक्स में बीओआई की कैटेगरी में डाला जाता है, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स। तो ऐसा कोई भी फॉर्मेशन जिसमें सिर्फ इंडिविजुअल्स ही कवर हो रहे हो, वो सब किस में आ जाते हैं? बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स के अंदर में। समझ में आ रही बात? यस और नो? जैसे रोटरी क्लब, आपने रोटरी क्लब सुना है? रोटरी क्लब के अंदर में जितने भी मेंबर है सारे के सारे कौन होते हैं बेटा? इंडिविजुअल्स। तो ये कौन हो गए? Body of individual. तो ऐसे कोई भी मजदूर संघ, यस, अभी जैसे बहुत सारे एरिया के अंदर में you know tiger new group boys, बराबर है कि नहीं? ओ भाऊ तुम्हाला वाढदिवसची हार्दिक शुभेच्छा वाले वो नहीं होते, वो आपने देखे होंगे, मतलब जिनमें फैशन बहुत आता है एकदम से ऐसा, राइट। तो ऐसा न्यू टाइगर बॉयज और new gen boys, gen Z boys, ऐसा कुछ भी, बराबर है। अब इसके अंदर के सारे मेंबर्स जो है, ये सारे के सारे कौन हो गए? Individuals. Bar council association, lawyers, bar council association, yes और नो। अब इसके सारे के सारे मेंबर कौन हो गए? इंडिविजुअल। अब ये अगर कुछ इनकम जनरेट कर रहे हैं, इनकम टैक्स में हम इसे बीओआई में क्लासिफाई करते हैं। तो अगर कोई ऐसा बॉडी है, नंबर ऑफ पीपल है जिसमें सिर्फ इंडिविजुअल है, we classify them as BOI. इसमें इंडिविजुअल के अलावा अदर कैटेगरी भी है, लेट्स से एक आदमी इंडिविजुअल, एक कंपनी, ये कौन हो गए? एओपी। तो एओपी और बीओआई एक साथ ही होता है क्योंकि टैक्सेशन भी सेम ही है, बस कैटेगरी अलग है। Yes, so AOP cover person और persons. For example, there is a land by RJ and building by VJ Limited. ये हो गई कंपनी, ये हो गया इंडिविजुअल। इन दोनों के इस जेवी को क्या कहा जाएगा? एओपी। इस जेवी को क्या कहा जाएगा बेटा? एओपी। इन्हें क्या कहा जाएगा बोलो बेटा? एओपी। फिर होता है body of individual, BOI covers only individuals. For example, a trust, cooperative, मजदूर संघ, उसके बाद में लेबर यूनियंस, लेबर यूनियंस। मान लो for example Vijay an individual, Yashwant Mangal an individual, दोनों ने मिल करके ए पी ढिल्लो का प्रोग्राम रखा, ए पी ढिल्लो का कॉन्सर्ट रखा। अब अगर आप देखेंगे ये क्या हो गया? BOI, body of individual. अब इसको जितनी भी इनकम आ रही होगी, क्या इस पर टैक्स लगेगा? यस। तो हम क्या करेंगे? कॉन्सर्ट के टिकट बेचेंगे, स्पॉन्सरशिप कलेक्ट करेंगे, कॉन्सर्ट के टिकट बेचेंगे, स्पॉन्सरशिप कलेक्ट करेंगे, ये सारा सब कुछ बीओआई के अंदर में टैक्सेबल होगा। सारा सब कुछ किसके अंदर में टैक्सेबल होगा बोलो बेटा? बीओआई।
दोनों के बीच का बेस फर्क समझ में आया? हालांकि टैक्सेशन में कोई फर्क है क्या एओपी बीओआई के? नहीं, टैक्सेशन में कोई फर्क नहीं है, एओपी के भी नहीं, बीओआई के भी नहीं, दोनों का टैक्सेशन सेम है, सिर्फ मीनिंग अलग है। एक में सिर्फ इंडिविजुअल्स है, एक में इंडिविजुअल्स के अलावा कोई और कैटेगरी भी आ सकती, individual plus firm, firm plus company, company plus company, कुछ भी हो सकता है। चलो, तो कितनी कैटेगरी ऑफ पर्सन बनी? Individual, HUF, firm, company, AOP, BOI. पर मैंने यहाँ क्या कहा था, कितनी है? सात। तो छठवीं कौन हुई? Local authority. Local authority, local authority में कौन कौन कवर हो रहा है? सबसे पहले म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। सर मतलब म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को भी टैक्स देना होता है? हाँ। ग्राम पंचायत, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, ग्राम पंचायत, इनको जो इनकम जनरेट हो रही है इस पे भी टैक्स देना पड़ता है। सर पर इनको कौन सी इनकम जनरेट होती? कैसी बातें कर रहे हो? इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूट करके, वाटर डिस्ट्रीब्यूट करके, रेंटल इनकम आता है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को इतना सारा, इनको टैक्स तो देना ही पड़ेगा ना। They are also considered as person, artificial person. और देखिए इनकम टैक्स कितना जबरदस्त व्यक्ति है, इसके अलावा कोई कहीं नहीं पहुंचे तो आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन। अब मुझे बताइए इनकम टैक्स ने किसको छोड़ा? AJP. If any person not covered in above six, not covered in above six, for example university. आप देखिए university is an anonymous person, yes और no? University is an anonymous person, मतलब वो इंडिविजुअल में क्लासिफाई नहीं होती, वो एचयूएफ में क्लासिफाई नहीं होती, वो फर्म नहीं होती, वो कंपनी नहीं होती, वो एओपी बीओआई नहीं होती। अल्टीमेटली उसको कहाँ क्लासिफाई कर देते? एजेपी। यस। अब जैसे अनरजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी है, कोई रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी होगी शायद वो बीओआई में कैटेगराइज हो जाए। यस, अनरजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी, कुछ लोगों ने मिलकर के बस एक ग्रुप बनाया है, राइट, एजेपी में क्लासिफाई हो जाता अगर उनको इनकम आ रही है तो, राइट। कोई अनरजिस्टर्ड ट्रस्ट है, कोई ट्रस्ट है जिसको अब तक मान्यता नहीं मिली है, but they are operating as a trust, right, ये कहां आ जाएंगे? एजेपी। तो अब आप सोच करके बताइए किसको छोड़ा इनकम टैक्स ने? ऐसा कोई बचा ही नहीं जिसको इन्होंने ठगा ही नहीं।
चलो कहां थे हम? सेक्शन 4 पे। सेक्शन 4 से क्या मिला हमें? एक वर्ड, क्या बेटा? पर्सन। पर्सन के कितने कैटेगरी है बेटा? सात। सात अजूबे, सात पर्सन। यस और नो? आप मुझे अपना हाथ दे सकते हैं इस डेफिनेशन को, क्योंकि बहुत बार पूछा है, बड़े आसान शब्दों में आपको याद करना सिखाता हूं। इंडिविजुअल, एक आदमी कौन होता है? Individual. Firm, minimum required 2 people, बराबर है। Individual, firm, company, going concern, बराबर है। So individual, HUF, joint Hindu family, समझ में? Individual, HUF, firm, company, AOP, BOI, association of person, body of individual. <laughs> Association of person, body of individual, local authority, आसपास में जो कुछ है सब लोकल अथॉरिटी का है। एनी अदर पर्सन आया? चलो वापस से पर्सन के definition, individual, HUF, firm, company, AOP, BOI, local authority, AJP. आया? Start again, individual, local authority, AJP, सात कैटेगरी ऑफ पर्सन है। समझ में आई बात? राइट सर, इतना ये सब हमारे सिलेबस में है क्या? मैंने आपको पहले ही बता दिया, ये सब कैटेगरी ऑफ पर्सन में आपको सब कवर्ड है। जितना डिटेल में हम लोगों ने डिस्कस किया, ये सब एक एक चीज आपके डेफिनेशंस एंड अदर चीजों में कवर्ड है। तो बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। पर क्या सिर्फ पर्सन पढ़ के काम चल जाएगा क्या? क्योंकि आपने अगर अभी मेरे शब्दों पे ध्यान दिया होगा, मैं कई जगह पे assessee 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 word use कर रहा हूं, राइट? पर मैं पर्सन वर्ड यूज नहीं कर रहा हूं। आपने जब से मेरे से टैक्स पढ़ना चालू किया, असेसी ने ऐसा किया तो असेसिंग ऑफिसर, तो मैं असेसी वर्ड यूज कर रहा हूं। तो आपको नहीं लगता एक शब्द आपको और समझना चाहिए अब मेरे साथ डीप जा करके? क्या था बेटा? असेसी। कैसे सी? Assessee, assessee. Section 2 subsection 7, mark this definition as important. कोई भी टेस्ट सीरीज आप इंडिया में लगाएंगे, चैप्टर 1 का थ्योरी क्वेश्चन एक कंफर्म है, वो है असेसी। मतलब असेसी एक ऐसा डेफिनेशन है जिसको मल्टीपल टाइम एग्जाम में पूछा गया है। समझ में आ रही बात? मल्टीपल टाइम। चैप्टर नंबर 1 का फेवरेट थियरी क्वेश्चन यही है, what is assessee. Favourite theory question ही यही है, व्हाट इज असेसी। चलो असेसी सेक्शन 2 सबसेक्शन 7 के अंदर में कवर होता है। असेसी कहाँ कवर होता है बोलो बेटा? Section 2 subsection 7। Beautiful definition, word by word construct करके बताऊंगा। असेसी की पहली दो लाइन खाली छोड़ दो, जानबूझ करके कुछ पूछूंगा, एमसीक्यू बनाऊंगा, इसलिए पहली दो लाइन खाली छोड़ दो और बाद में तीन पार्ट पे डिवाइड कर दो। पहली दो लाइन खाली छोड़ दो, बाद में तीन पार्ट पे डिवाइड कर दो।
यस, चलो assessee, every person who is liable to pay tax, every person who is liable to pay tax is assessee. Stop. Every person who is liable, every person, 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 person कितने कैटेगरी थे? सात। आ आ आ आ आ आ आ याद आ रहा है? एक एमसीक्यू है, ट्रू और फॉल्स बताइए। Every assessee is a person but every person is not a assessee. वापस सुनो, every assessee is a person but every person is not a assessee. True, correct है, क्योंकि हम असेसी उसी को कहते हैं जिसको टैक्स लाइबिलिटी हो, नहीं तो वो पर्सन ही है। Let me give you an example. रफली मैंने आपको बताया ढाई लाख के ऊपर टैक्स लगता है, से यस। विजय की इनकम 2.4 लाख है, is Vijay a person? Yes. Is Vijay assessee? No. Vijay की इनकम 3 लाख रुपए है, is Vijay a person? Yes. Is Vijay also liable to tax? Yes. तो Vijay is a assessee and person. समझ में आ रही है बात? सो, ये जो दो लाइन आपने ऊपर छोड़ी ना, 7 time asked in MCQ in different formats. Every assessee is a person but every person is not a assessee. Every assessee is a person but every person is not a assessee. Is that done? Every assessee is a person, every person is not a assessee. अच्छा, every person who is liable to pay tax. अब देखिए क्या जबरदस्त काम हुआ, बराबर है। तो बात उन दिनों की है, मैं सिर्फ नाम और व्यक्ति चेंज कर रहा हूं, ठीक है। तो बात उन दिनों की है जब, जब एक दिन एक इनकम टैक्स नोटिस आई। बच्चे आपका नाम क्या है? हाँ, योगेश। योगेश को इनकम टैक्स का नोटिस आया, ठीक है। देखिए इनकम टैक्स के साथ लोग कैसे खेलते थे। योगेश को नोटिस आया, income tax payable 10,000, surcharge payable 5,000, fees payable 5,000, interest payable 5,000, tax 10,000, बाकी के 5,000, 5,000, 5,000। योगेश ने क्या किया, 10,000 रुपीस पे कर दिया। जैसे 10,000 रुपीस पे किया, एओ आया, एओ आकर के बोलते हैं योगेश पागल हो गया तेरे को लाइबिलिटी निकाल के दी 10,000, 5 5 5 15 प्लस 10 25,000 की, तूने सिर्फ 10,000 पे किया। उन्होंने कहा सर देखिए इनकम टैक्स में आपको असेसी बनाने का डेफिनेशन पड़ी है, every person who is liable to pay tax, I have paid my tax. आपने आगे के शब्द किधर लिखे?
I am not liable to pay because as a assessee I am just liable to pay tax. आगे की लायबिलिटी है ही नहीं मेरी, it is not my responsibility. या तो लॉ में क्लियर करना था। मैटर कोर्ट में गया, योगेश जीत गया, गलती थी, ड्राफ्टिंग एरर था। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को समझ में आया ये लोग तो हमें <laughs> बेवकूफ बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं बेटा? बेवकूफ। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को समझ में आया, लॉ मेकर ने लॉ बनाया, इंप्लीमेंटर को समझ में आया, इंटरप्रेटर को समझ में आया कि क्या हो गई गड़बड़। अगले साल इस वर्ड में क्या आया? अमेंडमेंट, और वर्ड में ऐड हुआ टैक्स। और अब वर्ड देखो इनकम टैक्स ने क्या स्मार्ट प्ले किया, और any other sum under the act. Now this words make sense. इस तरह से लोगों ने कई बार इनकम टैक्स के साथ खिलवाड़ किया है। वो आपके जैसा भोला था, कई बार दिल टूटा है उसका भी, हर बार भरोसा करके, बराबर। अब यहां से क्लबिंग चैप्टर का भी उगम स्थान निकला। क्लबिंग चैप्टर का भी क्या निकला? उगम स्थान। तो एक दिन हुआ ये, एक दिन हुआ ये, राइट। बच्चे आपका नाम क्या है? भाई तेरा नाम क्या है? हाँ, वैभव। वैभव ने क्या किया, अपनी प्रॉपर्टी से आने वाला इनकम वैभवी इसकी वाइफ के अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया। टैक्सेबल किसके हाथ में होना चाहिए था? वैभव। शिफ्ट किसके हाथ में कर दिया? इस कंसेप्ट को हम डाइवर्जन ऑफ इनकम कहते हैं। इस कंसेप्ट को हम क्या कहते हैं? Diversion of income. तो उसने अपनी इनकम कहीं और डाइवर्ट कर दी और वाइफ का बेसिक एग्जम्पशन यूज करने लग गया। तीन साल बाद इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को समझ में आ गया कि ये वैभव जो है ये हमें <laughs> बेवकूफ बना रहा है। उन्होंने लिया तीन साल का इनकम वैभव में ऐड कर दिया। बोले वैभव तू टैक्स भरेगा। वैभव बोलता है वेट ए मोमेंट, मैं असेसी तब कहलाऊंगा या आप मेरे पे कार्रवाई तब कर पाएंगे when I am liable to pay tax और any other sum under the act. आप मेरे को नोटिस तो तब भेज पाएंगे ना जब मेरे को आप पहले असेसी बना पाएंगे। आप मेरे को क्या बना पाएंगे? असेसी। मैं तो असेसी हुई नहीं, नोटिस आपका वॉइड एब इनिशियो है। तब जाके इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को समझ में आया कि ये तो हमें बेवकूफ बना रहा है। और every person in respect of whose, in respect of whom any proceeding is pending under the act, in respect of whom any proceeding is pending under the act, or in respect of any other person's income or loss if he is assessable. इसी को आज हम क्या कहते हैं? क्लबिंग। तो जैसे ही उसने बोला कि भैया आप मेरे में दूसरे की इनकम टैक्स कर ही नहीं सकते, वैभव बोलता है आप टैक्स ही नहीं कर सकते, पहले लिखो तो सही कि मैं भी उसके लिए लायबल रहूँगा। तब जाके असेसी की डेफिनेशन को अमेंड किया गया और लिखा गया अगर लॉ के हिसाब से किसी और व्यक्ति की इनकम या लॉस के लिए ये रिस्पॉन्सिबल है तो इसे भी क्या माना जाएगा? असेसी, और इसको नोटिस भेज करके टैक्स कलेक्ट किया जा सकेगा। तो क्लबिंग का उगम स्थान यहां से आया। समझ में आई बात? तो चलो असेसी का first part, who is assessee? Every person. Who is assessee? Every person. Come on, repeat with me. Every person who is liable to pay tax और एनी अदर सम। ये एनी अदर सम क्यों ऐड हुआ? क्योंकि लोग सिर्फ टैक्स पकड़ते थे और बचे हुए को बोलते थे मेरी लाइबिलिटी नहीं है, तुम कुछ भी कर लो, पहले लाइबिलिटी बनाओ फिर मैं दूँगा। फिर लोग क्या करने लग गए, क्लबिंग की प्रोविजन अवॉइड करने लग गए। वो बोलते थे लॉ में गलती है, लॉ में लिखा ही नहीं है, तब जाके लॉ में ऐड किया गया और any proceeding is going on, कोई प्रोसीडिंग उसके ऊपर पेंडिंग चल रही है, या फिर किसी और व्यक्ति की इनकम और लॉस के लिए ये असेसेबल है, तो इस व्यक्ति को क्या माना जाएगा? Assessee, and he will be made liable to pay tax और डीम टू बी असेसी और डीम टू बी असेसी और डीम टू बी असेसी। अब सोच करके देखिए, अगर हम कंपनी की बात कर रहे हैं, फर्म की बात कर रहे हैं, इनकम टैक्स नोटिस देख करके इनको डिपार्टमेंट में बुलाना चाहेगा, are they a natural person जो फिजिकली कंपनी में जा, फिजिकली डिपार्टमेंट में जा सके? नहीं। तो आपको नहीं लगता इनके बिहाफ पे इनके ऑफिसर्स को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में जाना पड़ेगा? तो वो ऑफिसर्स डीम्ड असेसी माने जाएँगे। For example director to company, तो कंपनी के बिहाफ पे कंपनी को मेंशन करते हुए डायरेक्टर को नोटिस भेजा जाता है, एमडी को। मेक सेंस? क्योंकि कंपनी तो उठ के इनकम टैक्स डिपार्टमेंट क्लैरिफिकेशन देने आएगी नहीं, तो नोटिस किसको भेजा जाता है? डायरेक्टर को। डायरेक्टर्स को डीम असेसी माना जाता है। In case of trustee trust, in case of trust trustee को डीम्ड असेसी माना जाता है। In case of partnership firm working partners को डीम्ड असेसी माना जाता है। In case of LLP designated partner को डीम्ड असेसी माना जाता है। और इनको पार्टनरशिप फर्म के रिगार्डिंग मेंशन करके नोटिस भेजते नहीं। तो ये लोग क्या करते थे मालूम है? ये लोग बोलते थे फर्म को बुलाया ना, फर्म नहीं आया हमारी क्या गलती। अरे पर फर्म कैसे आएगा, वो तुम्हारा प्रॉब्लम है, लॉ में क्लियर करना चाहिए था।
वो तुम्हारा प्रॉब्लम है। लॉ, हम लॉ के हिसाब से चल रहे हैं। लोग इस तरह से अपने लाइबिलिटी को अवॉइड करते थे, तब जाकर के असेसी की डेफिनेशन में एक नया वर्ड डालना पड़ा, क्या बेटा? डीम्ड असेसी। तीसरा, और assessee in default, assessee in default, बराबर है, असेसी इन डिफॉल्ट। आपने कभी टीडीएस नाम का कंसेप्ट सुना है? क्या होता है टीडीएस? मैं पता है पूरी उम्र वेट कर रहा था किसी दिन आप मुझे इसका फुल फॉर्म बोल दो। I am so glad तुमने ये किया, मम्मा विल बी सो प्राउड। तुमको सीरियसली लगता है मैं फुल फॉर्म के लिए बैठा इधर? टीडीएस क्या होता है? If Vijay paid to someone before paying the whole amount, deduct certain portion as tax, बराबर है। तो अब मान के चलिए, अब मान के चलिए, राइट, ये नाम क्या बेटा? साक्षी, ठीक है। अब अंडरस्टैंड कीजिएगा होता क्या है। Let's say assume Sakshi is a social media influencer, हमने इनको अडॉप्ट किया for the purpose of advertisement of let's say Ekatvam, बराबर है। अब जरा समझना, इसमें होता क्या है, एकत्वम की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जब भी साक्षी को पेमेंट करेगा वो क्या डिडक्ट करेगा? टीडीएस, बराबर है। तो since we are a new startup, income generate नहीं हुआ था, तो हमने पहले लोन लिया, लोन इज नॉट इनकम, और इससे पेमेंट किया इनको ताकि आप हमारे ब्रांड के लिए एडवर्टीजमेंट्स कर लो। अब जरा सोच करके देख, सिंस इनकम ही जनरेट नहीं हुआ, is Ekatvam liable to pay tax on any other sum under the act? No. Is it deemed assessee? No. अब होता क्या था, इनको अगर पेमेंट किया और ये पेमेंट लेट से थर्टी थाउजेंड के ऊपर गया तो टीडीएस में एक सेक्शन है, सेक्शन वन नाइंटी फोर जे, जो कहता है अगर आपने किसी भी प्रोफेशनल को पेमेंट किया है तो दस परसेंट का टीडीएस कट करो। तो लेट से अब क्या किया एकत्वम ने, अंडरस्टैंड, इसी के नीचे मैं अभी लिखो मत, सिर्फ पहले सुनो हाउ टीडीएस वर्क्स, बराबर है। अब एकत्वम ने क्या किया, एकत्वम ने साक्षी को रुपीज वन लाख दिए, बराबर है। इस वन लाख में क्या होना चाहिए था? TDS at the rate of ten percent, मतलब कितना होगा बेटा वो टेन थाउजेंड, और net ninety thousand to be paid to Sakshi, बराबर है।
अब ध्यान से सुनना, क्योंकि एकत्वम थर्टी थाउजेंड से ज्यादा का पेमेंट कर रहा है, एकत्वम को टीडीएस करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी एज पर वन नाइंटी फोर जे, एकत्वम ने टीडीएस किया ही नहीं। अब क्योंकि उसने टीडीएस नहीं किया, लॉ ब्रीच किया, एकत्वम की रिस्पॉन्सिबिलिटी है क्या करना, इंटरेस्ट और पेनल्टी भरना। इंटरेस्ट और पेनल्टी भरने का जैसी नोटिस आएगा, let's say what will ADZ say, we are not liable to pay tax, profit आया ही नहीं धंधे में, we are startup, no concept of deemed assessee is required, tax भरेंगे कहां से, notice is void ab initio. कई लोग जब रिस्पॉन्सिबिलिटी थी रिटर्न भरना, मान लीजिए किसी व्यक्ति ने, या फॉर that matter साक्षी नहीं, इन्फ्लुएंसर तो बन गई लेकिन पता ही नहीं रिटर्न भी भरना है, पता ही नहीं क्या भरना है, रिटर्न भी भरना है, इसने रिटर्न भरी नहीं। अब जब रिटर्न भरी नहीं, रिटर्न ना भरने की इंटरेस्ट और पेनल्टी आएगी। ये बोलेगी मुझे पता ही नहीं था, आप मेरे ऊपर एक्शन कैसे लोगे जब तक कि मेरे को असेसी नहीं बनाओगे, आप मेरे ऊपर एक्शन कैसे लोगे जब तक मेरे को असेसी नहीं बनाओगे। तो everyone who is in default, मतलब one who do not comply the law is in default. इन व्यक्तियों को भी इनकम टैक्स में असेसी मान के क्या भेजते, notice. Yes, so who is assessee in default? A person who do not comply, who do not comply with the law. तो असेसी इन डिफॉल्ट को भी क्या माना जाता है, पर्सन। तो जो व्यक्ति टैक्स को ब्रीच कर रहा है इसे भी असेसी मान के क्या भेजते, नोटिस। पूरे इनकम टैक्स में मैक्सिमम जगह पे वर्ड असेसी लिखा है, पर्सन नहीं, क्योंकि हम टैक्स ही कैलकुलेट कर रहे हैं ना। हम्म, चलो start again. What is assessee? Assessee में कितने कैटेगरी है? तीन। पहला, आवाज निकालो public, every person who is liable to pay tax और any other sum under the act और in his respect of other person's income or loss if he is assessable, deemed to be assessee, assessee in default. ये सबको असेसी मान करके इन पे नोटिस भेज करके कार्रवाई शुरू की जा सकती है, क्योंकि आर्टिकल 265 ने हमें कलेक्शन, कलेक्शन मतलब प्यार से या तो रिकवरी के पावर दिए हैं, पर रिकवरी करने के लिए असेसी बनाना जरूरी है। रिकवरी करने के लिए असेसी बनाना जरूरी है। समझ में आ रही है बात? तो चलो वापस से रिवीजन नंबर 3 बोलो, what is assessee?
और in respect of other persons income और loss if he is assessable और deemed to be assessee और असेसी इन डिफॉल्ट। समझ में आई बात? चलो वापस से बोलो अब एक बार। Who is assessee? Every person who is liable to pay tax or, or in respect of other person's income or loss if he is assessable or deemed to be assessee or assessee in default. इन सभी व्यक्तियों के ऊपर इनकम टैक्स नोटिस भेज के कार्रवाई कर सकता है। समझ में आई बात? तो कोई भी कार्रवाई करने के लिए उसको क्या करना जरूरी है? असेसी होना जरूरी है, चाहे वो सर टैक्स पेमेंट के लिए हो, चाहे वो लॉ कंप्लायंसेस के लिए हो। पक्की बात? एक बार लास्ट टाइम तुम्हारे एक्स के लिए, who is assessee? Income और loss if he is assessable और डीम्ड टू बी असेसी और असेसी इन डिफॉल्ट। समझ में आई बात? चलो बात निकली ही है, थोड़ी थोड़ी दूर तक जाएंगे। एक बार समझते हैं टीडीएस कैसे काम करता है। ये आपको एक पूरा चैप्टर है तो जरा समझते हैं टीडीएस कैसे काम करता है। जरा ध्यान से सुनना, बड़ा सिंपल है टीडीएस का गेम। देने वाला जब भी देता, देता टीडीएस काट के। क्या बोला? टीडीएस का गेम कैसा है? देने वाला जब भी देता, देता टीडीएस काट के। अब समझिए क्या होता है टीडीएस और टीडीएस वर्क कैसे करता है। बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज लगभग लगभग 35 से 36 सेक्शन है जो आपको टीडीएस में पढ़ने हैं, तो आज समझना जरूरी है क्योंकि एक पूरा चैप्टर है। जो आपकी टैक्स लायबिलिटी निकलती है ना, इसमें से माइनस होता है आपका जितना टीडीएस डिडक्ट हुआ है। समझ में आई बात? अब समझिए टीडीएस वर्क कैसे करता है। मान लीजिए Ekatvam Academy ने साक्षी को पेमेंट दिया, सिंस पेमेंट 30,000 के ऊपर जाता है तो सेक्शन कहता है 10% का टीडीएस काटना। अब सोचिए टीडीएस आया क्यों? 2 मिनट के लिए थोड़ा एक्स्ट्रा समझाऊं। देखिए मान लीजिए हम एक कंपनी है एकत्वम, और इस एकत्वम परिवार में आप सभी लोग डायरेक्टर्स, डायरेक्टर्स है, एम्प्लॉइज है एटसेट्रा। अब होता क्या था, कंपनी जब एम्प्लॉय को पैसे देती थी, क्या गारंटी आप अपनी पूरी इनकम शो करोगे? क्या गारंटी है अपने पूरा टैक्स भरोगे? और सोच के देखो, 700 लोगों के पीछे भागना, 800 लोगों के पीछे भागना इनकम टैक्स के लिए ये आसान है या ये जो इन 700 लोगों को पेमेंट दे रहा है उसको पकड़ना ज्यादा आसान है?
Simple, the one who is payer is easily identifiable. Income tax department ने बोला तिल लगाने गए हैं 800 लोग, मैं फोकस करूंगा एक जो इन 800 को पे कर रहा है, तो इनका सोर्स कहाँ है उस पे बोलो टैक्स काटेगा। तो tax deducted at their source of income. तो देने वाला जब पेमेंट देता रहता है उसके पहले ही देने वाले पे रिस्पॉन्सिबिलिटी की काट के देगा, तो जो सामने वाले को मिलेगा वो कट के मिलेगा टैक्स। समझ में आई बात? तो तब से एक बात बनी, देने वाला जब भी देता देता टीडीएस, सर नहीं दिया जो टीडीएस काट के, सो जो पे कर रहा है उसके लिए तो ये एक्सपेंसेस ही होगा। ये एक्सपेंसेस को हम इनकम टैक्स में डिडक्शन नहीं देंगे, प्लस विजय के ऊपर इंटरेस्ट लगाएंगे, प्लस विजय पे पेनल्टी लगाएंगे। यानी एक तरफ विजय का टैक्स बढ़ जाएगा, दूसरी तरफ विजय पे non compliance, assessee in default बन जाएगा ना, इंटरेस्ट भी लगेगा, पेनल्टी भी लगेगी, डिपार्टमेंट से लव लेटर आएगा वो अलग। समझ में आई बात? तो अब ऑप्शन ही नहीं है। अब सोच, अगर तेरा टैक्स कट गया, झक मार के तेरे को अपनी इनकम इनकम टैक्स में शो करनी पड़ती, क्योंकि अगर साक्षी का 10% टैक्स हमने काटा, कितना टाइम लगेगा इनकम टैक्स को रिवर्स कैलकुलेशन करने के लिए? कि अगर साक्षी को नब्बे हजार रुपए दस परसेंट कट करके मिल रहे हैं, तो टेक्निकली नब्बे हजार डिवाइडेड बाय नाइन्टी परसेंट, साक्षी की टोटल इनकम होगी 1 लाख। अब साक्षी ने 1 लाख के नीचे कभी भी इनकम दिखाई, साक्षी को लव लेटर आता है इनकम टैक्स से, और साक्षी को पूछा जाएगा बेटा कैसे तुम्हारी इनकम 1 लाख के नीचे है? अगर विजय ने 1 लाख ही दिया है तो इनकम 1 लाख के नीचे आई कैसे, एक्सप्लेन करो। समझ में आया? इतना गजब का इंफ्रास्ट्रक्चर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने बनाया है। तो देने वाले के ऊपर ही रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल दी। तो एकत्वम के ऊपर क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है? एकत्वम कौन हुआ बेटा इधर? पेयर। साक्षी कौन हुई इस पूरे गेम में? पे। तो पेयर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। पेयर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है? टीडीएस डिडक्ट करना। अब ऐसा भी तो हो सकता है विजय के मन में पाप आ जाए, एकत्वम के मन में पाप आ जाए और बोले मैंने काट तो लिया पर दूंगा नहीं, 10 रुपए मेरे जेब में रखूंगा। हो सकता है? क्या लगता है हो सकता है? ये काट तो लिया, करना क्या है 10 रुपए का? गवर्नमेंट बोलती है मैं हूं ना, मेरे को दे। मतलब we are just acting as a catalyst. इधर से लेने का है, जस्ट लाइक इनडायरेक्ट टैक्सेस, लेने का है और किसको देने का है? सरकार को। अब सोच के समझ के रखिए, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? TDS deduct. If not deducted, if not deducted क्या हो जाएगा? पहला क्या लगेगा बेटा? इंटरेस्ट। दूसरा क्या लगेगा बेटा? पेनल्टी। तीसरा एक्सपेंसेस क्या हो जाएगा? डिसअलाउ। भारत सरकार इसे मान्यता ही नहीं देगी कि तुमने खर्चा किया है।
जाओ अब झक मार के तुमको करना ही पड़ेगा। साक्षी आएगी, साक्षी मेरे को बोलेगी sir please don't do it, no मत काटिए। मैं बोलूंगा बेटा तेरा नहीं काटा तो मेरा कट जाएगा, मेरे पास ऑप्शन है क्या? नहीं, तेरे चक्कर में मेरा इंटरेस्ट, मेरा पेनल्टी, मेरा डिडक्शन रुक जाएगा, मेरे पास ऑप्शन नहीं है, मुझे माफ कर। But sir I am not liable to tax, that's not my cup of tea, that's your problem, your problem can't be my problem. तेरे का टीडीएस काटना ही पड़ेगा। अब ये जो दस हजार रुपए है ये किसको देंगे हम? गवर्नमेंट। ये जो दस हजार रुपए ये किसको देना है? गवर्नमेंट को देना है। समझ में आई बात? अब मुझे एक बात बताइए, और थोड़ा सा डीप में चलते हैं, एक मिनट और लूंगा। साक्षी को कितने रुपए मिले? Did Sakshi actually receive ninety thousand? Yes. Sakshi income tax में अपनी इनकम कितनी शो करेगी? साक्षी अपनी इनकम कितनी शो करेगी? ये अपनी income under the head of business and profession कितनी शो करनी पड़ेगी? वन लाख। पर सर एक लाख क्यों शो करेगी? मिले तो नाइन्टी थाउजेंड ही है। मिले एक लाख है। ये जो दस हजार है ना, ये साक्षी के बिहाफ पे ही क्रेडिट है, ये मेरे टैक्स पेमेंट नहीं माना जा रहा है। ये टैक्स पेमेंट किसके बिहाफ पे माना जा रहा है? साक्षी। तो साक्षी अपनी इनकम निकालेगी। साक्षी अदर इनकम जितनी भी रहेगी पांचों हेड की, पांच हेड कुछ याद नहीं आ रहे, salary, HP, PGBP, capital gain, other sources. तो बिजनेस के अलावा साक्षी अपनी सारी इनकम मिलाएगी, ग्रॉस टोटल इनकम बनाएगी, ग्रॉस टोटल इनकम में से डिडक्शन माइनस करेगी, टोटल इनकम बनाएगी, टोटल इनकम में क्या निकालेगी? टैक्स। इस टैक्स में से साक्षी ने ऑलरेडी एडवांस में कुछ पे कर रखा है, टीडीएस। ये टीडीएस उसके नाम पे क्या था? क्रेडिट। जितना दस हजार रुपए है ये क्रेडिट क्लेम कर लेगी और साक्षी नेट टैक्स ही पे करेगी। पूरा टैक्स इंफ्रास्ट्रक्चर समझ में आया? कई लोग ये दस चैप्टर बाद समझाते जिसको समझना ही पहले चैप्टर में चाहिए, तो तो तुम्हारा लॉजिक बैठेगा कि एक देने वाला व्यक्ति है, तो आपके दिमाग में ये कभी नहीं आएगा कि क्या टैक्स चोरी की जा सकती है क्या। आज बहुत मुश्किल है क्योंकि देने वाला जब भी देता देता टीडीएस काट के। अब एकत्वम अगर कोई भी पेमेंट करेगा साक्षी को या for that matter any other person को, तो एकत्वम को क्या करना पड़ेगा? टीडीएस डिडक्ट करना पड़ेगा। चलो मान लो ये मेरी बहुत अच्छी दोस्त है, नहीं टीडीएस डिडक्ट करूंगा, दोस्ती काम नहीं आती ना राजा, करना ही पड़ेगा। अगर इसका नहीं काटा तो मेरा कटेगा, मेरे को इंटरेस्ट लगेगा, मेरे को पेनल्टी लगेगा, मेरा एक्सपेंसेस डिसअलाउ हो जाएगा, मेरे को हाथ जोड़ करके माफी मांगनी पड़ेगी, I can't do it, you handle whatever you want to. अब साक्षी को भले ही नाइन्टी थाउजेंड मिल रहा है पर पूरी इनकम एक लाख शो करेगी साक्षी।
अदर हेड की इनकम मिलाएगी, gross total income total income बनाएगी, जो टैक्स आता है वो टैक्स निकालेगी। लेकिन साक्षी को एक्चुअली नब्बे हजार ही मिले थे, दस हजार इसका किसके पास क्रेडिटेड है? सरकार के पास। सरकार का दस हजार का क्रेडिट अब यूज करेगी। आज घर पे जाना, पहला एटीसी पूछोगे, दूसरा डैड से पूछना ट्वेंटी सिक्स एएस क्या है। क्या पूछोगे आज? ईमानदारी से जाके पूछना। आज तुम्हारे घर पे ये डिस्कशन चालू होना ही चाहिए। तो पहला सवाल आज अपने घर से पूछना, dad do we claim ATC और एटीडी। दूसरा सवाल आज आप पूछना, डैड ट्वेंटी सिक्स एएस क्या होता है। Let me tell you something brief, नहीं तो आपको लगेगा ये नो मैंस लैंड में आ गए। ट्वेंटी सिक्स एएस क्या है? जरूरी थोड़ी ना as a social media influencer Sakshi सिर्फ मेरे से पेमेंट ले रही होगी या पचास अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन से ले रही होगी साल भर में। तो ऐसे सब लोगों ने साक्षी का टीडीएस कट किया होगा। साक्षी को ये देखना है कौन से ऑर्गेनाइजेशन ने कितना किया। सरकार ट्वेंटी सिक्स एएस लाती है। twenty six AS is a summary of all TDS deducted by all organisation of Sakshi. तो इसका एक पूरा समरी सरकार खुद बना के देती है कि साक्षी तूने साल भर इतने ट्रांजैक्शन किए हैं, तेरा साल भर अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन ने इतना इतना टीडीएस डिडक्ट किया है, तो तेरा टीडीएस का क्रेडिट इतना है। तो साल भर की जितनी इनकम साक्षी कमाएगी, इसमें से जितना टैक्स आया, टैक्स में से जितना पूरा टीडीएस डिडक्ट हुआ है, नहीं तो सोचिए साक्षी के लिए कितना मुश्किल है ये आइडेंटिफाई करना कितने लोगों ने टीडीएस काटा है। सरकार ने खुद ने ये समरी बना रखी है। तो वेबसाइट पे जाते हैं, वेबसाइट का नाम है ई फाइलिंग इनकम टैक्स, उस पे जाते हैं, लॉगिन करते हैं आपके पैन के थ्रू, ट्वेंटी सिक्स एएस डाउनलोड करते हैं। ट्वेंटी सिक्स एएस में क्लियरली इंडिकेट हो जाता है कि कितना टीडीएस कटा है, और उस हिसाब से साक्षी प्लान करती है कि बैलेंस टैक्स कितना पे करना है। <sighs> मजा आया? हाँ या ना? कोर प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट्स एकदम कि how income tax would have been working. समझ में आई बात? तो नेट टैक्स पे होता है, ये लिखना चाहोगे आप? पक्का लिखो बेटा। और आज घर जाना और अपने मम्मी पापा को जरूर सिखाना हाउ टीडीएस वर्क्स। अच्छा, कुछ सवाल आज अपने मम्मी पापा से जरूर पूछना, आपका टीडीएस कटता है क्या? तो वो कहेंगे देखना हाँ। फिर पूछना कितना कटता है। आज से आपके घर में यह डिस्कशन चालू होना ही चाहिए, ताकि वो आपसे इनिशियली इस पॉइंट पे ओपन अप हो। आपका पहला क्लाइंट आपके घर वाले ही होने चाहिए, और क्लाइंट से डिटेल निकालना इतना आसान नहीं है, बहुत मुश्किल होगी। और मान के चलो पप्पा ने अगर तुमको तुम्हारा डिटेल बता दिया तो तुम्हारे में एक आर्ट है क्लाइंट जल्दी क्रैक करने का। तो प्यार से बैठाना, प्यार से पूछना, फोन पे पूछना, जो लोग के पास फिजिकली अभी पुणे में नहीं है, प्यार से, पापा ट्वेंटी सिक्स ईयर्स है क्या, ट्वेंटी सिक्स ईयर्स क्या होता है?
सर डिसअलाउ का मतलब, बेटा डिसअलाउ का मतलब जब आप अपनी टोटल इनकम कैलकुलेट करेंगे, इस एक्सपेंसेस को एक्सपेंसेस नहीं माना जाएगा। अब एक्सपेंसेस नहीं माना जा रहा मतलब उतने अमाउंट पे आपको और टैक्स देना है, इवन दो आपने वो खर्चा कर दिया है तो भी। तो एकत्वम पेयर साक्षी पेई, पेयर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है टीडीएस डिडक्ट कर, if not deducted interest penalty expenses disallow. Calculate tax thereon and pay the tax after taking TDS credit. तो मुझे एक बात बताओ, क्या मैं ऐसा कहूं तो मैं गलत तो नहीं हो जाऊंगा ना? एकत्वम जो टीडीएस पे कर रहा है वो टैक्स एकत्वम का नहीं है, वो टैक्स साक्षी का है। एकत्वम सिर्फ वहां पे कैटलिस्ट बोल के वर्क कर रहा है ताकि साक्षी के पास अपॉर्चुनिटी खत्म हो जाए टैक्स प्लानिंग करने की। अब साक्षी के पास कोई ऑप्शन नहीं बचेगा। साक्षी सोचेगी सत्तर हजार की इनकम दिखा दूं, दिखा तो सही, लव लेटर आएगा। साक्षी बोलेगी एक काम करती हूँ नाइन्टी थाउजेंड दिखा देते हो, दिखा तो सही, लव लेटर आएगा। दो मिनट लगेगा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को निकालने के लिए कि अगर टीडीएस इतना कटा है तो ओवरऑल इनकम कितनी होगी। तो ये पहले जमाने में होता था, बहुत टैक्स चोरी कर ले, इधर से कैसा कर ले, उधर से वैसा कर ले। अब टीडीएस आ गया, तुमने नहीं काटा तो तुम्हारा कटेगा। बात समझ में आई? सर हम कहाँ हैं? सेक्शन चार पे। सेक्शन चार का एक वर्ड मिला था पर्सन, मैंने पर्सन पकड़ा, असेसी खींच दिया, असेसी से टीडीएस खींच दिया, सब इंटरलिंक एक दूसरे से। अब सिर्फ यह सोचो कि आपने किसी दिन क्लास मिस किया, कुछ भी मिस करने का बेटा, डीटी मिस नहीं करने का। अब सोचो जिसने आज सोचा होगा चलना यार सैटरडे है, उस, उसको तो मतलब पूरा कंटेंट देख के ही वो हिल जाने का इतने बड़े डिस्कशन में। DT is not the subject जिसको आप मिस कर पाओ, सब्जेक्ट ही नहीं है। इधर से ये गायब हुआ कि उधर से वो गायब हुआ। ये टीडीएस चैप्टर का बेस है। चलो जल्दी से बताओ एक बार मेरे को क्लियर कर दो कि तुमको टीडीएस समझाए या नहीं। Ekatvam Academy सपोज कर लो किसी कॉन्ट्रैक्ट का पेमेंट करती है, एकत्वम की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या? टीडीएस डिडक्ट कर। टीडीएस डिडक्ट करने के बाद एकत्वम अपने जेब में डालेगी या गवर्नमेंट को देगी? गवर्नमेंट को देगी। टी, टी, एकत्वम ने टीडीएस नहीं काटा तो एकत्वम पे क्या कॉन्सिक्वेंसेस है? इंटरेस्ट, पेनल्टी, एक्सपेंसेस। एक्सपेंसेस नहीं माने जाएंगे, मतलब उस इनकम पे भी टैक्स देना पड़ेगा जो आप एक्चुअली खर्चा कर चुके हैं। अच्छा, अब जिसको कॉन्ट्रैक्ट मिला है उसके लिए क्या ये इनकम है? यस। अगर इनकम है तो वो अपनी नेट इनकम शो करेगा या ग्रॉस इनकम शो करेगा? ग्रॉस, इंक्लूडिंग टीडीएस शो करेगा। अपनी अदर इनकम मिलाएगा, टोटल इनकम बनाएगा, टैक्स पेबल बनाएगा। इस टैक्स पेबल में से जितना टैक्स टीडीएस के फॉर्म में कटा होगा वो माइनस करेगा। अब वो आदमी कैसे ढूंढेगा मेरा किसने कितना काटा है? एक फॉर्म है, ये फॉर्म कहां से आ रहा है? सरकार। सरकार खुद ये रिकंसिलेशन बना के देती है। ये रिकंसिलेशन कौन से फॉर्म में होता है? 26 एएस। समझ में आई बात? राइट। अभी आपको ये आइडेंटिफाई करने की जरूरत नहीं है इंटरेस्ट रेट क्या है, ये क्या है, वो क्या है, पूरा चैप्टर है टीडीएस। मेरे को पहले आपको बेस सिखाना है, अभी हम सिर्फ बेस पे है, पहले सारे वर्ड समझ लो फिर हम एडवांस पे जाएंगे। हाँ, कहाँ था मैं, वापस आता हूं। सेक्शन 4। आपको नहीं लगता अब हम इस वर्ड को बहुत तोड़ताड़ कर चुके हैं पर्सन? अब और आगे के वर्ड पे जाता हूं मैं, नेक्स्ट वर्ड पे जाता हूं, असेसमेंट ईयर, प्रीवियस ईयर। अब ये दो वर्ड बचते हैं, देख लीजिए सर, प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर। चलिए ये दो भी तोड़ताड़ करते हैं। Next definition, assessment year, previous year. Previous year, assessment year. आपने एक बात देखी, कैलेंडर ईयर वर्ड यूज नहीं हुआ। What is calendar year? A year starting from 1st January every year till 31st December. पर कैलेंडर ईयर वर्ड यूज नहीं हुआ। पूछो ना क्यों?
भैया हमारे ऊपर ब्रिटिशर्स ने राज किया। ब्रिटिशर्स यूके में क्या करते थे? कैलेंडर ईयर फॉलो करते थे। अब क्योंकि वो इंडिया पे भी राज करते थे तो एक ही साथ यूके का भी अकाउंट्स पूरा क्लोज करना और एक ही साथ इंडिया की भी अकाउंटिंग क्लोज करना ये पॉसिबल नहीं था। तो उन्होंने खुद के लिए तीन महीने का गैप रखा। इसीलिए वो लोग आज भी जनवरी से दिसंबर को एक ईयर मानते हैं और इंडिया को कर दिया अप्रैल से मार्च। ये उनकी सुविधा के लिए किया गया काम था। तब जाके एक नया वर्ड बना फाइनेंशियल ईयर। तब जाके एक नया वर्ड बना क्या बेटा? Financial year. पर अगर आप देखेंगे इनकम टैक्स में ये दोनों वर्ड भी यूज नहीं हो रहे। इनकम टैक्स में वर्ड यूज हो रहा असेसमेंट ईयर और प्रीवियस ईयर। असेसमेंट ईयर का डेफिनेशन, कोई भी वर्ड को समझना है हम फिर से कहां पहुंच जाते हैं? सेक्शन दो, प्रीवियस ईयर सेक्शन तीन। ओ my God, section number one भी आज हो गया, टू के कुछ पार्ट हुए, थ्री भी आज हो रहा है, फोर भी आज ही चल रहा है। पर आप एक भी जगह कंफ्यूज नहीं हो सकते क्योंकि सब कुछ इंटरलिंक चल रहा है। हम एक में आए, एक से दो पे गए, दो से चार पे गए, चार से फिर एक एक वर्ड तोड़ते हुए दो पे आ रहे। समझ में आ रही है क्या बात? चलो आगे, असेसमेंट ईयर और प्रीवियस ईयर। वाह, प्रीवियस ईयर धारा तीन कहता है a year preceding the assessment year. कितना डीप डेफिनेशन है। हम प्रीवियस ईयर को शॉर्ट फॉर्म में पीवाई और असेसमेंट ईयर को शॉर्ट फॉर्म में एवाई लिखते हैं और ये एग्जाम में लिखे जा सकते हैं। तो here in after I will always use PY AY, ठीक है। चलो sir, assessee in default, any person who do not comply the law is called as assessee in default. For example Vijay ने टीडीएस डिडक्ट ही नहीं किया, विजय क्या बन गया? असेसी इन डिफॉल्ट। इसलिए नोटिस भेज के मेरे पे इंटरेस्ट और पेनल्टी लगाई जा सकती है, बराबर है। अब जरा ध्यान से सुनिए, एक बहुत डीप डेफिनेशन आई है, धारा तीन, लिखने वाले a year preceding the assessment year. Wait a moment, मेरे को असेसमेंट ईयर ही नहीं मालूम है, पर प्रीसीडिंग वर्ड यूज किया है। असेसमेंट ईयर के पहले वाला साल को हम क्या कहेंगे? Previous year. असेसमेंट ईयर के पहले वाला साल को हम क्या कहेंगे? Previous year. वापस से बोलो, असेसमेंट ईयर के पहले वाले साल को हम क्या कहेंगे? Previous year. पर पहले असेसमेंट ईयर तो समझाओ, यानी प्रीवियस ईयर समझने से पहले मेरे को क्या समझना पड़ेगा? असेसमेंट ईयर। समझ में आ रही है बात? मैं असेसमेंट ईयर में गया, मैं असेसमेंट ईयर में गया। A period starting from first April every year हर साल 1 अप्रैल से क्या चालू होगा? असेसमेंट ईयर। और इसके पहले वाला साल क्या रहेगा? Previous year. तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ 1 अप्रैल से चालू होगा मतलब it is a period of 12 months. एक पूरा 12 महीने का पीरियड असेसमेंट ईयर होता है। 12 महीने का जो पीरियड है ये कम नहीं हो सकता। तो देखिए 1/4/2024 से लेके 31/3/2025 तक अगर ये असेसमेंट ईयर है तो इसको लिखते कैसे हैं? How to write, how to write income tax में हम इसको सिर्फ 24-25 लिखते हैं, मतलब हम इतना लंबा नहीं लिखते, ये अंडरस्टूडेबल है सीधा कि 24-25 का मतलब 1 अप्रैल 2024 से लेके 31 मार्च 2025। तो हम सीधा सीधा बोलते वक्त डीटी में ये कहते हैं असेसमेंट ईयर 24-25। तो आप जब आर्टिकलशिप में जाओगे तब आपको सीधा सीधा जो आपके बॉस होंगे वो बोलेंगे ए वाई 23-24 की फाइल लेके आ। तो ए वाई 23-24 की फाइल मतलब आपको असेसमेंट ईयर 23-24 की फाइल उसके पास लेके जानी है। समझ में आई बात? That's how you are being prepared for your articleship. चलो, अगर 24-25 मेरा असेसमेंट ईयर है तो मेरा प्रीवियस ईयर क्या हुआ ढूंढ के बताइए। 23-24। अब सोच करके देख, 23-24 में जो इनकम कमाई उस पर टैक्स कब देगा तू बेटे? अब समझ में आया? क्योंकि पूरा इनकम टैक्स कौन सी लैंग्वेज में लिखा है बेटा? असेसमेंट ईयर, आने वाले साल की लैंग्वेज में, कि करंट ईयर में तो बेटा तू इनकम कमा ले, टैक्स कब देना है आगे। 1961-62 में जो इनकम कमाई होगी उस पर टैक्स कब से एनफोर्स किया होगा? 62-63। और आज तक ये ऐसे ही चला आ रहा है भाई और बहनों। 23 और 24 में जो इनकम कमाई उस पर टैक्स 24-25 में जाएगा। आपका अटेम्प्ट मई 24 नवंबर 24 में है, इसलिए आप सभी का प्रीवियस ईयर 23-24, असेसमेंट ईयर 24-25 और फाइनेंस एक्ट कब का लगेगा? 23, ताकि 24 में टैक्स निकाल सको। कुछ समझ में आया क्या? अगला अगला पिछला आज का समझ में आई बात? अब वापस से सुन, एक मिनट, ऐसे कैसे समझा? बोलो नहीं समझा, मैं वापस समझाएगा अपने आप को। सुन विजय, तेरे लिए इधर सुन, हम्म सुन रहे।
प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर क्या होता है? Previous year is a year preceding assessment year. तू सुन रहा है? तू सुन रहा है? प्रीवियस बोलना, हाँ। Previous year is the year preceding the assessment year, ठीक है। अब असेसमेंट ईयर ढूँढने गए, असेसमेंट ईयर क्या होता है? हर साल 1 अप्रैल से क्या चालू होगा? बोल बच्चा, क्या चालू होगा? असेसमेंट ईयर। यानी हर साल 1 अप्रैल से 12 महीने अगले क्या होंगे? असेसमेंट ईयर, बराबर है। तो 1/4/2024 से 2025 अगर मेरा असेसमेंट ईयर है तो मेरा प्रीवियस ईयर क्या हुआ? 24-25 अगर असेसमेंट ईयर है तो प्रीवियस ईयर 23-24। अब फाइनेंस एक्ट 23 जो पड़ा होगा तो 24 के पूरे अटेम्प्ट के लिए, चाहे वो मई 24 हो या नवंबर, जून या दिसंबर, 23 में जो इनकम कमाई उस पर टैक्स कब देना है? 24। और यही चीज तो सेक्शन 4 कह रहा था। वेट अ मोमेंट, पेज पलटो, सेक्शन 4 पे जाओ, अब पढ़ो, उसका मीनिंग समझेगा। इनकम टैक्स इज पेएबल कब? In the assessment year in respect of annual finance act, in respect of total income of any person in previous year. किसी भी व्यक्ति ने प्रीवियस ईयर में जो इनकम कमाई है उस पे इनकम टैक्स देंगे असेसमेंट ईयर में उस रेट पे जो एनुअल फाइनेंस एक्ट में लिखा है। अब सोचो, इस सेक्शन को 4 को पढ़ाने के लिए 2.5 घंटे तक के एक्सप्लेन करना पड़ता है, तब जाके बच्चे को समझ में आता कि वहां लिखा क्या है। हाँ या हाँ, मजा आया नहीं आया? पूरा पक्की बात, तुम्हारे एक्स की कसम है कि नहीं है? नहीं है ना तुम्हारा एक्स? अखंड सिंगल लोग हो ना तुम, अब तक की परछाई भी नहीं पड़ी तुम्हारे ऊपर, है ना? ठीक है, ठीक है, अप्रैल से पहले ही फूल बनाओ तुम। सुनो ना, अगर प्रीवियस ईयर 22-23 हुआ तो असेसमेंट ईयर क्या होगा? अगर प्रीवियस ईयर 23-24 है तो असेसमेंट ईयर क्या होगा? क्योंकि सास भी कभी बहू थी। हर ईयर किसी ना किसी के लिए प्रीवियस ईयर है, किसी ना किसी के लिए असेसमेंट ईयर है। समझ में आएगा? क्योंकि सास भी कभी बहू थी। आया ध्यान में कि दुकान में? सुनो ना, मी काय म्हणतो, एक विचारू का? क्या मैं ऐसा कह सकता हूं, there is a general, there is a general rule, income of previous year is taxable in assessment year. पिछले साल जो कमाएगा उस पे अगले साल टैक्स देके जाएगा।
अब आपके लिए previous year and assessment year in case of business commencement. यात्रीगण कृपया ध्यान दें। एग्जाम्पल, 1/8/2023 को मेरा बिजनेस स्टार्ट हुआ, मेरा बिजनेस कमेंस हुआ। आप सभी यात्रियों से निवेदन है, कृपया हमें बताएं प्रीवियस ईयर क्या होगा और असेसमेंट ईयर क्या होगा। 1/8/2023 को हमने हमारा धंधा शुरू किया। What is previous year, what is assessment year, what is 23-24, ये क्या बना? Previous year. लिखते वक्त हम 23-24 ही लिखेंगे, लेकिन क्या मैं ऐसा कह सकता हूं 1/8/2023 से लेके 31 मार्च 2024, क्योंकि प्रैक्टिकली इनकम तो तभी आएगा ना। हेलो, 1/8 से पहले बिजनेस ही नहीं था, इनकम कहां से आएगा? तो लिखते वक्त हम 23-24 ही लिखेंगे, but that period should actually start from 1 August. Yes, तो असेसमेंट ईयर क्या बनेगा? 24-25। क्लियर? तो आपने एक रूल बनाया, in case of business startup previous year start from the date of commencement. Previous year start from the date of commencement. Sir, sir, I have a doubt. विचारू का आप अगली लाइन लिखेंगे तब जब आपको दिल से हां लगेगा। Assessment year can not be less than of 12 months, cannot be less than of 12 months, but previous year can be of less than 12 months. दिल से समझे तो लिखना, नहीं तो इस लाइन को छोड़ देना, जब तक नहीं समझे तब तक। पर दिल से समझा क्या आपको, है ना? ये तो एमसीक्यू है। असेसमेंट ईयर कभी भी 12 महीने से कम का नहीं होगा, प्रीवियस ईयर 12 महीने से कम का हो सकता है। And that actually makes sense in income tax. Accounts में हमें बताया जाता है business started on 1 April. Do really business, every business start on 1 April?
अरे क्लाइंट के दुनिया भर के प्रॉब्लम रहते हैं। क्लाइंट बोलता मेरा बर्थडे इस दिन आ रहा है, मैं बिजनेस इस दिन चालू करेगा, ग्रह नक्षत्र इस दिन अच्छे हैं, मैं इस दिन बिजनेस चालू करेगा, ये बहुत अच्छा दिन है। आदमी गोल्ड गुड़ी पाड़वा को खरीदता सोच समझ के, वो उसको ऑस्पिशियस मानता है, और तुम बोल रहे बिजनेस स्टार्ट करेगा 1 अप्रैल को। मान लो काल सर्प योग होगा 1 तारीख को, तो बिजनेस ही चालू नहीं करता वो। तो अकाउंट्स में ऐसा कुछ भी बोले बेटा, डीटी में ऐसा मानने का नहीं। अब कई नालायकों के मन में एक सवाल है, वो सवाल मैं बताता हूं क्या है। सुनो ना बच्चा, ए बाबू, आपका जो बिजनेस स्टार्ट हुआ ना बेटा, ये 31 मार्च 2024 को चालू हुआ। Tell me what is previous year, what is assessment year. कई नालायकों के मन में ये सवाल आना चाहिए, नहीं आया तो मैं पैदा करेगा, पर सवाल का जवाब दो। प्रीवियस ईयर क्या है? एनीवन 22 23? एक आध जन तो बोल दो 22 23। What is previous year? 20, पक्की बात। What is assessment year? Having said that, क्या मैं कह सकता हूं previous year can be of one day also? एक और एमसीक्यू, प्रीवियस ईयर एक दिन का भी हो सकता है। अब लॉजिकली सोच, किसी ने 31 मार्च को ही बिजनेस चालू किया, प्रीवियस ईयर उसका 23 24 ही लिखा जाएगा, पर प्रीवियस ईयर में दिन कितना होगा? एक। आ रहा हूं, रुको, रुको, मेरे को पता है बहुत सारे सवाल है, रुको मेरे पहले खत्म होने दे। अब कई नालायकों का मन में एक सवाल आ गया, सर सपोज यही बिजनेस 1/4/2024 को हुआ तो? सवाल आना ही चाहिए। अब यही बिजनेस 1/4/2024 को चालू हो गया, now tell me what is your previous year, what is your assessment year. Previous year क्या है? Are you sure? Assessment year क्या बन गया? In case of business startup, previous year start from the date of commencement. एक दिन से सब कुछ नहीं बदलता, पर एक दिन सब कुछ बदलता है।
वे बहुत डीप था, समझ में आया? एक दिन से बहुत कुछ नहीं बदलता, पर एक दिन बहुत कुछ बदलता है। जिस दिन CA Final का रिजल्ट होगा और सीए का रिजल्ट आ जाएगा तुम्हारा फाइनल का पास, तो एक दिन पहले बहुत कुछ नहीं बदलेगा, पर अगले ही दिन सब कुछ बदल जाएगा। सोच के देखो ना, सपोज अगर तुम्हें फाउंडेशन में अटेम्प्ट लगाया, क्या क्या सुना था रे, इससे तो हो नहीं पाएगा, इससे तो हो ही नहीं रहा है, तो कोई और कोर्स देख ले। याद है ना सारे वर्ड? सबका बदला लेने का तेरे फैजल ने। समझ में आई बात? सुनो, ये पक्की बात समझ में आ गई सभी को? अब इसमें किसी को डाउट है, कोई भी डेट देना चाहे दे दो, पूरे क्लास को पूछेंगे। बोल मेरे भाई,
सर अगर बिजनेस फर्स्ट ऑफ अप्रैल को स्टार्ट हुआ
बिजनेस सुनना आप सभी लोगों ने, बिजनेस स्टार्ट हुआ फर्स्ट अप्रैल, आगे आगे ईयर बोल,
और वो फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी थ्री
2023। हम्म,
और वो टेंथ अप्रैल टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री को ही खत्म हो गया, वाइंडिंग। तो फिर जो टैक्स होगा वो इनकम टैक्स करेंगे, अगले साल करेंगे या इस साल?
इसी के लिए हमें नेक्स्ट पॉइंट पढ़ना है जो इसके बाद का है। आपने एक एडवांस क्वेश्चन पूछा, बिल्कुल इसी के बाद है। The concept is called as exception to the general rule, income of previous year taxable in assessment year. बिल्कुल इसी के बाद, पहले असेसमेंट ईयर प्रीवियस ईयर समझ लो, और ये जो क्लोजर वाला पार्ट है बिल्कुल उसी में थर्ड पॉइंट पे आ रहा हूं। पर लिख के रखा भाई का सवाल, पूरी इज्जत देंगे भाई के सवाल को। रुको, पहले ये क्लियर है प्रीवियस ईयर असेसमेंट ईयर। हाँ, मेरे को एक सवाल है, तेरे भाई का बर्थडे है 28 फरवरी 2024 को भाई ने अपना बिजनेस स्टार्ट किया। प्लीज भाई को बताओ तुम्हारा प्रीवियस ईयर क्या है, असेसमेंट ईयर क्या है। मैंने बिजनेस 28 फरवरी को चालू किया, 1/4/2024 से लेके 31/3/2025, ये तो असेसमेंट ईयर हुआ, तो प्रीवियस ईयर क्या हुआ? In case of business startup previous year start from the date of commencement. समझ में आई बात? पक्की बात, पूरा श्योर? 31 मार्च को क्या होगा, 1 अप्रैल को क्या होगा, सब क्लियर? अब देखिए, generally another theory question which has been tasked, which has been asked couple of times, which has been asked couple of times. पहला फेवरेट थियरी क्वेश्चन पर्सन, दूसरा फेवरेट थियरी क्वेश्चन असेसी, तीसरा favourite theory question exception to the general rule, income of previous year taxable in assessment year. What is general rule?
Exception to general rule, income of previous year is taxable in assessment year. क्या मैं इसे ऐसा भी कह सकता हूं, cases where previous year is equal to assessment year? उसी साल में इनकम कमाओ, उसी साल में tax they. Exception to the general rule, mark it as important. आज तो साला तीन चीजें इंपॉर्टेंट में आ गई ना। आज घर पे जाके टैक्स को जरूर पढ़ना है। सर आप रोज तीन दिन से ये बात बोल रहे हो। नहीं, मेरा कहने का मतलब है रोज पढ़ना है। पर जैसे कि मैंने आपको पहले ही दिन बता दिया था, अपने स्टडी को दो पार्ट में डिवाइड करो, हर दिन में दो सब्जेक्ट, तीनों नहीं लेने का, हर दिन में दो सब्जेक्ट। और मैं आपको एक बात बताऊं, जो लोग पहले दिन से पढ़ना शुरू कर चुके होंगे ना, वो कंफर्म एक सब्जेक्ट टैक्स जरूर पढ़ रहे होंगे, बराबर है? ये गलती तुम मत करो। I know this is becoming your favourite subject because it is most interesting, this is most interesting, it is obvious. और मैंने आपको पहले ही आते ही पहला वादा क्या किया था, ये आपके दिन का सबसे फेवरेट लेक्चर रहेगा, पक्की बात। पर तुम ये गलती करोगे, इस सब्जेक्ट, इस चक्कर में तुम्हारा अकाउंट्स का इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा, तुम्हारा अकाउंट, अकाउंट तक के तुम्हारा इंटरेस्ट ही खत्म हो जाता, बराबर है। फिर दूसरा, लॉ में तो भी तुम्हारा थोड़ा सा जिंदा रहे होंगे तुम, अकाउंट तक के तो तुम अपने जीवन की उम्मीद ही खो चुके होते हो। और स्पेशली अकाउंट खाना खा के आते हो, खाना खाने के बाद मैं देख रहा था ऐसे ही कल, खाना खाने के बाद कुछ लोगों की शक्लें, अरे कैसे दूसरा दिन है रे तुम्हारा, अरे लिटरली ऐसा अकाउंट में क्या है भाई। पर इस चक्कर में क्या होता है, सी अंडरस्टैंड, मेहनत वहां करनी है जिस सब्जेक्ट के अंदर में तुम्हारा you know interest develop नहीं हो रहा। क्योंकि अंडरस्टैंड, वो इशू ये है कि तुम फिर सिर्फ टैक्स पढ़ोगे और टाइम बच गया तो सिर्फ लॉ पढ़ जाओगे और अकाउंट्स इसमें तुम्हारा डिले हो जाएगा। इसलिए बेटर वही है, एक दिन में तुम दो ही चीजों को हाथ लगाओ, जैसे अकाउंट्स और लॉ को हाथ लगाए उस दिन टैक्स को हाथ ही नहीं लगाने का, कुछ भी हो जाए। नेक्स्ट डे तुमने लॉ प्लस टैक्स को हाथ लगाया, उस दिन अकाउंट्स को हाथ नहीं लगाने का। तीसरे दिन अकाउंट प्लस टैक्स को हाथ लगाया, उस दिन लॉ को हाथ नहीं लगाने का। और दो दो दिन हर एक के लिए अलॉट कर दो, पूरा बर्डन एक साथ आएगा ही नहीं। नहीं तो तुम आज जितने दिन तुम बोलोगे भाई अभी अभी तो क्लास चालू हुई है, मैं दो दिन से बहुत थक गया, तुम जितना डिले कर रहे हो ये उतना पाइल अप होते जा रहा। अब तक तुम सोचो डीटी में तीन चार पेज लिख दिए होंगे, कि, कितने? 10 तो लिखे होंगे। अरे रफली पकड़ना, हर चीज को ऑब्जेक्ट करना है तेरे को। अरे 10 पकड़ना रफली, दस, 10 लिखे होंगे अब तक। सोच अगर किसी, अरे 28 पेज, ठीक है, कंसेप्ट पे फोकस करना। सो 28 पेज तूने लिख दिए और अगर 2 दिन से तूने रिवाइज ही नहीं किया है, ये अलग बात है मैं आके करा रहा हूं, पर 2 दिन से अगर तूने रिवाइज नहीं किया होगा तो तेरा पर्सनल स्टडी इसमें हैम्पर होगा। ये मत कर। देख मैं तेरे को एक बात बताऊं क्या, अगर तू मेरे को देखेगा, I am not a kind of a person जो रैंक सेल करेगा। मैं सेल ही नहीं करता। बहुत सारे आते हैं, हर साल आते हैं, बहुत अच्छा लगता है रैंक आते हैं, बहुत अच्छा लगता है बच्चे रैंक में आते हैं। बट आप मेरे मुंह से ना, या आपने कभी भी यूट्यूब पे मेरे को देखा होगा, I am always talking about motivation, क्योंकि मेरे को पर्सनली ऐसा लगता है a student who is 300 above may not need me more, but a student who is 200 and above needs me more. तो मेरा पढ़ाने का तरीका भी बिल्कुल वैसा ही है। और आते ही मैंने आपको क्या बोला था, तू 399 भी हुआ तो तू मान के चल मेरे क्लास में तू जीरो है, तो मैं तेरे को इतना कुछ दे पाऊंगा तो तेरे को मजा भी डेवलप होगा। क्योंकि यार rank sell is not my game. वो बच्चा जिसको जेन्युइनली जरूरत है इज माई गेम, क्योंकि वो बच्चे को जीरो से उठाने में म-, आप मुझे एक बात बताइए, सोच करके देखिए, समझ करके देखिए, बहुत वैल्यूएबल बात बोल रहा हूं। Will that rank matter to you in 3 years? The answer is no. 1 lakh बच्चा जब एग्जाम देता है ना, 50 बच्चा सिर्फ रैंक में आता है। It's a very good thing you come in rank, you are exceptional. But क्या सिर्फ आप ही कुछ अचीव कर पाओगे क्या लाइफ में? रैंक में कितने लोग आते होंगे? 50। कितने दिन काम की चीज है? मेरे को एक बात बताओ, 2017 में who was the AIR 1? कितने लोगों को पता है? नहीं। और अगर रैंक बहुत बड़ा मैटर होता तो बिग फोर के तो सारे पार्टनर रैंकर होने चाहिए, बराबर है ना? तो क्या बिग फोर के सारे पार्टनर रैंकर है क्या? नहीं। A person who is a CA in rank or without rank has got same value. Financial here and there is okay, पर पैसा ये तुम्हारा पर्पस हो सकता है, डेस्टिनेशन नहीं। समझ में आई बात? पैसा तुम्हारा पर्पस हो सकता है। I can, I will not sell you at any time my AIRs. बोलता भी, मैं डिस्कस भी नहीं करता, और शायद एकत्व में कोई भी डिस्कस ना करे, क्योंकि वो गोल ही नहीं है। अंडरस्टैंड करना, वी ऑलवेज सीक कि क्वांटम में आप पास हो। The more number of people pass is a big game rather than one who comes in rank.
Is rank important? Yes, absolutely important. जिसने लाया है उसकी बहुत मेहनत है, but rank is always a hundred percent hard work of a student and few percentage of a class. Understand? And I am very sure about it. और तुम इसको सेंसिबली एक्सेप्ट करोगे कि हाँ ये बात जो अपन कर रहे हैं सेंसिबल है। मेक श्योर आप बोथ ग्रुप पास हो, एक अटेम्प्ट में पास हो और मेहनत करके पास हो, ये ज्यादा जरूरी है। बिकॉज रैंक में पचास ही आएंगे, अंडरस्टैंड करना। रैंक के लिए टारगेट करना बहुत अच्छी बात है, होना चाहिए, लेकिन उसके पीछे पागल हो जाना बेवकूफी है। समझ में आ रही है क्या? क्योंकि हमने वो चीज नहीं करनी, हमने टारगेट बड़ा रखना है। आप सोचो फाउंडेशन में आपने 300 प्लस का टारगेट रखा तो 200 250 के रेंज में सेट हुए। समझ में आ रही बात? 200 250 की रेंज में सेट हुए। Shoot at the moon, even if you do not go there you will end up in stars. तो शूट तो हम वही करेंगे, बट हमारा ऑब्जेक्टिव बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। मैं आपको एक बात बताऊं, हमारे पास्ट एक्सपीरियंसेस बताता हूं। सर बच्चा 350 प्लस एक वो आ जाता ना 350, फिर क्लासेस वासेस वाले वो फोटो भी डाल देते भैया 300 प्लस वाला बच्चा। तुम समझ नहीं रहे हो, ये एडवर्टीजमेंट है। क्लेम एडवर्टीजमेंट बहुत लोग करते we are India's number 1। Real सच्चाई पता चल जाती ना एक ही फ्लोर पे, रियल सच्चाई पता चल जाती ना एक ही फ्लोर पे, कंटेंट से ही पता चल जाता, कोई बहुत दूर नहीं जाना पड़ता, कंटेंट ही समझा देता। Understand, advertisement is a different thing. अब बच्चा क्या होता है, मेरा फोटो इधर डाला इधर डाला ये वो, कुछ फालतू की चीज में मत पड़ना और इस गेम में तुमने पढ़ना ही मत। तुम्हारा एम बड़ा सिंपल होना चाहिए, रोज बैठना है, रोज पढ़ने का है। ये गलती जो फाउंडेशन में तुमने करी है और शायद जिसको अटेम्प्ट लगाया उसने तो डबल से करने का कि भाई मेरे को वो सक्सेस जो मैंने फाउंडेशन में पढ़ा है वो बिल्कुल काम की नहीं है इधर, क्योंकि अब तक तुम समझ चुके होंगे फाउंडेशन का कुछ भी इधर कैरी और फॉरवर्ड नहीं हो रहा। समझ में आ रहा है क्या? तो तुम अपने मार्क्स भी कैरी फॉरवर्ड मत करना। वहां का जितना इन टोटल मार्क्स था ना, यहाँ पे एक ग्रुप में आ जाता उतना, उतने मार्क्स एक ग्रुप के अंदर में आ रहे हैं, उतना लंबा पढ़ना है। तो कभी भी सक्सेस को सर पे मत चढ़ने देना, मैं आप सबको बता रहा हूँ। 300 प्लस तुमने लाया, तुम बहुत अच्छी बात है, इसे कैरी करो, सर पे मत चढ़ने दो। समझ में आई बात? दूसरी बात, अगर डेली पढ़ने की आदत तुमको आज लग गई, देख कोई भी आदत लगाने के लिए ना 20 दिन लगते हैं लगभग, 20 दिन तू डेली आदत लगा दे, कुछ भी हो जाए मैं एक घंटा बैठूंगा ही। और आप सबको मैं बता दूं, एकत्वम का नीचे के क्लासेस खाली रहते हैं, उन बच्चों को बिल्कुल अलाउड है, तुम लोग जाओ 6 बजे के बाद नीचे बैठकर लाइब्रेरी में पढ़ो, तुमको कोई नहीं रोकने वाला। वो लाइब्रेरी 10 बजे तक ओपन रहती, कोई कहीं कुछ पैसा पे नहीं करने का। उधर जाओ, उधर बैठ करके एक घंटा एक्स्ट्रा अपने आप को स्ट्रेच कर, एक घंटा एक्स्ट्रा पढ़, एक घंटे में दन। अच्छा ये तो तू मानेगा ना, डीटी में जो मैं 4 घंटे पढ़ा रहा वो तू शाम में 1 घंटे में रिवाइज कर सकता है।
एक घंटा अपना एक्स्ट्रा दे दे, आज का मुर्दा इधर ही गाड़ के खत्म कर दे, तेरे को ये कॉन्फिडेंस रहेगा एक बार तूने पढ़ लिया। नहीं तो एक हफ्ते में तेरे को ये फीलिंग आना शुरू हो जाएगा कि भाई मेरे से नहीं हो रहा, क्योंकि सब कुछ छूटते जाएगा। और हर दिन आठ आठ दस दस सेक्शन हो रहे, चार घंटे का लेक्चर है मेरे भाई, आठ आठ दस दस घंटे के सेशन हो रहे, तो तू सोच कितना बड़ा पाइलअप बनेगा सिर्फ एक चैप्टर का। ये गलतियां नहीं करनी है। समझ में आ रही है बात बेटा? हम सबको मेक श्योर करना है हम एज अ बैच पास हो, बड़े नंबर्स में पास हो, फाइनल पे भी पूरे के पूरे बैच एक साथ बने। समझ में आई बात? Rather than one student who pass and I claim the glory, no, I want 10 student to pass, not just one to claim it. समझ में आ रही बात? तो इस तरह से मेहनत करनी है। दो दो दिन के अंदर में डिवाइड करो, अपने आप को खुद टेस्ट करो, प्लीज चेक करते रहो सब कुछ मॉड्यूल से चल रहा है या नहीं चल रहा है, तब तुमको समझ में आएगा जीवन में हो क्या रहा है। सर क्या हमने नए मॉड्यूल ऑर्डर कर देने चाहिए? बिल्कुल कर दो। सर फिर उससे पढ़ना चाहिए क्या? टाइम है तो पढ़ो, फाउंडेशन में ये पॉसिबल था, है ना? इंटर में टाइम है तो पढ़ लो, क्या तकलीफ हो, तो वैसी भगवत गीता है। नहीं तो मेक श्योर कर लो क्लास में एटलीस्ट साथ साथ में चल रहा है कि नहीं, जो वहां हुआ है वो यहाँ हुआ है कि नहीं, सब्सटैंशियली भी हो रहा है तो काम खत्म है। Is that done? चलो, exception to the general rule, income of previous year taxable in assessment year. आय हाय हाय हाय, पांच एक्सेप्शन है। पहला, कितने एक्सेप्शन है? पांच। बहुत इंपॉर्टेंट है, मल्टीपल टाइम पूछा गया है। पहला, non resident shipping business, non resident shipping business. Sir कल हॉलीडे है क्या? अभी पता नहीं, बाद में डिस्कस करेंगे। 99% नहीं रखते, क्या रखेंगे हॉलीडे करके भी। तुम्हारे को इतना अच्छा इंटरेस्ट डेवलप हुआ है, एक दिन में जबरदस्ती इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा। छुट्टी लेके भी करोगे क्या तुम लोग? सर सोएंगे है ना, सर कुछ तो खाने जाएंगे, अच्छा है ना। ये सब 11 बजे के बाद हो सकता है। सुबह सुबह 7 बजे रख लेते ना यार, क्या करोगे घर जाएगा, सो के भी क्या कर लोगे। चलो आगे बढ़ते हैं, धंधे पे ध्यान दो। 11 बजे के बाद डिस्कस करेंगे ये सब। हाँ मैं, मैं मेरे टाइम के लिए मैं बहुत स्पेसिफिक हूँ। एनआर शिपिंग बिजनेस, अब तू सोच के देख, मान करके देख, राइट, ये इंडिया का डाउन साउथ है, इतने में यहाँ पे शिप आई, इतने में क्या आई? शिप। अब इंडिया में शिप आई मतलब वो इंडिया से गुड्स लेंगे, कैरेज लेंगे, मेल लेंगे एटसेट्रा, फ्री में लेके जाएंगे या पैसे लेंगे? पैसे लेंगे। नॉन रेसिडेंट इंडिया शिप लेकर के आया है, क्या इस बात की गारंटी अगले साल भी ये शिप रहे ही?
क्या इस बात की गारंटी अगले साल भी ये शिप आए ही? यस। अब एओ आएगा, एओ बोलेगा लाओ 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 जल्दी टैक्स लो। You know ship crew member क्या बोलेगा, सर अगले साल आऊंगा ना, अगले साल दूंगा। हाँ, income of previous year taxable in assessment year. तो इस बात की कोई गारंटी है वो शिप अगले साल आएगी? नहीं, because it's a non resident ship. Yes, ऐसे केस में इंडियन कस्टम लॉस कहते हैं कि उस शिप को अपनी जितनी इनकम वो इंडिया से जनरेट कर रहा है उस पर वहीं टैक्स कैलकुलेट करके चलन भर के फिर उनको डॉक क्लियरेंस मिलता है और तब वो शिप इंडिया पोर्ट छोड़ पाता है। तो उसका टैक्स प्रीवियस ईयर में ही कंप्यूट होता है और प्रीवियस ईयर में ही पे हो जाता है। समझ में आई बात? Make sense law? AOP BOI, ये आपका सवाल का जवाब। Formed for short duration. AOP BOI formed for short duration. अब कई ऐसी चीजें रहती बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होती है, जैसे Arijit Singh concert in Pune, Kapil Sharma show concert in Pune, Sunburn festival in Pune, flea market fest in Pune, Ganpati festival in India, Navratri festival in India, very short duration. अब सोचिए नवरात्रि के अंदर में गरबा की टिकट बिकती है, स्पॉन्सरशिप बिकती है, क्या उस इनकम जनरेट हो रही है? यस और नो, राइट? गणपति मंडल के अंदर में बहुत सारा पैसा कलेक्ट होता है, बराबर है कि नहीं है? AOP BOI form for short duration, बराबर है। अब जैसे ही मंडल से पैसे लेने गए, हाँ भाई लाओ चलो पैसे दो, वो क्या बोलेगा, साहेब पुढच्या वर्षी लवकर या। अगले साल ये मंडल बनेगा इस बात की गारंटी? अगले साल भी कपिल शर्मा शो करने आएगा इस बात की गारंटी? समझ में आ रही बात? ये शो अगले साल भी होगा, स्टैंड अप कॉमेडी का शो, जॉकर भाई आए, <laughs> अगले बार भी इनका शो उसी दिन पे होगा, उसी इसमें होगा, इस बात की गारंटी? इसीलिए उस इवेंट का टैक्स उसी साल भरा जाता है। AOP BOI which is form for a very short duration, इनको वहीं उस चीज से रिलेटेड टैक्सेस देने होते हैं। अब आप पूछोगे सर अगर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को पता ही नहीं चला ऐसा कोई कॉन्सर्ट हो रहा है तो मन में सवाल आएगा, देने वाला जब भी देता देता टीडीएस काट के, उनको मिलने से पहले कट चुका होगा, उनको मिलने से पहले क्या होगा, कट। और दूसरा, इनको शॉर्ट ड्यूरेशंस के लिए भी क्या करने पड़ते हैं, रजिस्ट्रेशंस करने पड़ते हैं। That's a part of final. AOP BOI form for short duration. तीसरा, transfer of property, transfer of property to avoid tax.
अब देखो ये एक पावर है जो इनकम टैक्स ने आज तक यूज नहीं किया, कभी भी नहीं, भारतीय इतिहास में तो नहीं। अब जैसे मान लीजिए विजय माल्या, नीरव मोदी, इन पे ईडी के एनफोर्समेंट आ गए, रातों रात इंडिया से गायब। अब ये व्यक्ति श्योर है कभी इंडिया में आने वाला नहीं है। अब ये व्यक्ति जब इंडिया में आने नहीं वाला, ये व्यक्ति क्या ट्राई करेगा, अपना सब कुछ इधर बेच करके निकल। जब भी ईडी आता है, you know income tax department के रेड आ जाते, जीएसटी के रेड आ जाते, आदमी क्या बोलता, भैया कंट्री स्विच करो तुरंत। और जिन पे ये रेड आ रहे उनके लिए बड़ा आसान है स्विच कर देना, आपकी मेरी बात नहीं चल रही। समझ में आई बात? ईडी किसी के ऊपर फोकस कर रहा है, समझ में आ रही है बात? रिसेंटली आपको पता होगा किसी मंत्री जी के यहाँ पे मोर देन 300 करोड़ का सिर्फ कैश निकला, बराबर है। अब सोचिए ऐसा कोई मंत्री या अदर पर्सन बोल सकता है मैं कंट्री फ्ली कर रहा हूं, ये अपनी प्रॉपर्टी बेचना चाहेगा। ऐसे टाइम पे एओ के पास एक पावर है, इन्हें तुरंत उसी साल नोटिस भेज के क्या पे कराया जाए, टैक्स। पर इतने एक्टिव प्रोएक्टिव वो आज तक नहीं हुए। क्लोजर, ये आपके सवाल बेटा जवाब। क्लोजर ऑफ बिजनेस, बिजनेस इस साल क्लोज हो रहा है, अगले साल आपको लगता है आदमी कंप्लायंस करने के लिए रुकेगा? जिसने धंधा ही बंद कर दिया, 1 अप्रैल को चालू करके 10 अप्रैल को बंद कर दिया, शौक के लिए किया था धंधा, बिजनेस उसी साल क्लोज हो गया। प्रीवियस ईयर में ही टैक्स देना है, क्योंकि अगले साल तक के वो आएगा नहीं उस बिजनेस का कंप्लायंस करने जो ऑलरेडी बंद कर चुका है। तो जिस साल बिजनेस क्लोज होता है उसी साल में उसका टैक्स भरना पड़ता है। And person leaving India permanently, person leaving India permanently, person leaving India permanently. अगर आप इंडिया को परमानेंटली लीव करने जा रहे हैं तो वीजा में एक मैंडेटरी डॉक्यूमेंट है, income tax clearance certificate. India छोड़ने से पहले आपको आपकी इनकम कंप्यूट करवानी पड़ती है, उस पर बैलेंस टैक्स पेमेंट करना पड़ता है और ये टैक्स पेड का चलन वीजा डॉक्यूमेंट में अटैच करना पड़ता है, तो परमानेंट वीजा मिलता है। पर्सन लीविंग इंडिया परमानेंटली उसी साल टैक्स देगा और फिर यहां से जाएगा। समझ में आ रही बात? तो 5 लोग के लिए प्रीवियस ईयर ही असेसमेंट ईयर है, 5 लोगों के लिए उसी साल में टैक्स देना है जिस साल में इनकम अर्न करी है। समझ में आ रही बात? अब इसको बहुत बार पूछा गया है, income of previous year is taxable in assessment year. इसके कितने एक्सेप्शन? 5। पहला नॉन रेसिडेंट शिपिंग बिल, दूसरा AOP BOI firm for short duration, तीसरा चौथा क्लोजर ऑफ बिजनेस, पांचवा पर्सन लिविंग इंडिया। अब इसे मल्टीपल टाइम पूछा गया है, तो इसको याद करने का एक अच्छा तरीका बताऊं मस्ती मस्ती में, यस और नो। तो बात उन दिनों की है, बात किन दिनों की है? उन दिनों की है, राइट। जब ये मेरा भाई, नाम क्या है तेरा? करण। एक दिन करण, ध्यान से सुनना, थोड़ा मस्ती के साथ कंसेप्ट को बड़े प्यार से आपके अंदर उतार दूंगा दिल तक के। तो करण एक दिन गणपति डांस कर रहा था। करण एक दिन क्या कर रहा था? बीच पे गणपति डांस कर रहा था। इतने में शिप आई, शिप से उतरी एक सुंदर कन्या। शिप से कौन उतरी? सुंदर कन्या। सुंदर कन्या ने अचानक इस हैंडसम खूबसूरत माचो मैन को देखा। करण डांस कर रहा था, अचानक से ये लड़की इसके पास गई, हाय कहने वाला, हाय, तुम कितना अच्छा डांस करते हो, तुम कितने हैंडसम हो, तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें रॉकस्टार बनाऊंगी। क्या बनाऊंगी? करण कहता है हाँ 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 चलो चलो, पर एक मिनट, मेरे को चलने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं बस दो काम करके आता हूँ, अपना सारा सामान बेच के आता हूँ और अपनी दुकान बंद करके आता हूँ। करण क्या बोलता है? मैं सारा सामान बेच के आता हूँ, अपनी दुकान बंद करे। जैसे ही करण वापस आया, लड़की ने कहा, ओ करण तुम कितने हैंडसम, मुझे तुमसे दो वादे चाहिए, give me promise, come on, you have to give me promise. अच्छा बोलो क्या चाहिए? तुम मुझे छोड़ के कभी नहीं जाओगे और ये इंडिया जैसी प्लेस पे दोबारा कभी नहीं आओगे। ठीक है, चलिए स्टोरी रिपीट करते हैं। सबसे पहले करण कर क्या रहा था? गणपति डांस कर रहा था। गणपति डांस इज इंपॉर्टेंट। क्या कर रहा था? इतने में कौन आई? इतने में कौन आई? अबे सुंदर कन्या नहीं, शिप आई, शिप। सुंदर कन्या, अबे शिप आई, शिप। कौन आई? शिप से कौन उतरी? सुंदर कन्या। सुंदर कन्या ने बोला मैं तुझे क्या बनाऊंगी? रॉक स्टार। करण बोला कितने काम करके आता हूं? दो। अपना सारा सामान, अपनी दुकान। जैसे ही वापस आया, लड़की ने दो वादे मांगे, तुम मुझे छोड़ के इंडिया जैसी प्लेस पे दोबारा। स्टॉप। अब स्टोरी को तोड़ो। सबसे पहले करण कौन सा डांस कर रहा था? Ganpati. AOP BOI, form for short duration. इतने में कौन आई? Non resident shipping business. Karan कितने काम करके आता है? अपना सारा सामान, और क्या करके आता है? दुकान। जैसे ही वापस आया, तुम मुझे छोड़ के कभी नहीं जाओगे, फालतू राइम करने के लिए था। दूसरा क्या है? इंडिया जैसी प्लेस पे दोबारा कभी नहीं आओगे, पर्सन लिविंग इंडिया।
रख सकते हो याद, ऐसा कुछ नहीं है। कई बार बहुत हार्ड प्रोविजन को बड़े आसानी से याद रखा जा सकता है। स्टोरी में बना दो, यूज कर लो, आराम से हो जाएगा। बहुत बड़ी बड़ी चीजें हैं, पर ऐसी चीजें जो मल्टीपल टाइम पूछी जाती है, इसको इस तरीके से अगर कर लो तो आपकी पढ़ाई आसान हो सकती है। चलो ठीक है, एक बार वापस से, करण क्या कर रहा था? इतने में कौन आई? शिप आई। शिप से कौन उतरी? सुंदर कन्या ने बोला मैं तुझे क्या बनाऊंगी, ये बोला मैं क्या करके आता हूं, अपना सारा सामान, अपनी दुकान, जैसे ही वापस तुम मुझे छोड़ के इंडिया जैसी प्लेस पे दोबारा। गणपति से क्या याद आएगा? AOP BOI, form for short duration. इतने में कौन आई? Ship, non resident shipping business. दो काम, transfer of property to avoid tax, person leaving, sorry closure of business. तुम मुझे छोड़ के कभी नहीं जाओगे, इंडिया जैसी प्लेस पे दोबारा कभी नहीं आओगे, person leaving India permanently. ओ या आपका जवाब मिला बेटा? हाँ, तो चलिए एक मिनट, हम कहाँ हैं सेक्शन चार में? हम कहाँ हैं बेटा सेक्शन चार में? सेक्शन चार पढ़ो बेटा वापस से, अब जोर से एक बार पढ़ो। Income tax is payable in any assessment year at the rate specified by किसी भी व्यक्ति की टोटल इनकम जो उसने प्रीवियस ईयर में कमाई है उस पे इनकम टैक्स देंगे असेसमेंट ईयर में उस रेट पे जो फाइनेंस एक्ट में लिखी है। बहुत कोशिश किया हमने आज भी टैक्स रेट कैलकुलेशन चालू करने की, पर नहीं कर पाए। करेंगे कल या अगले लेक्चर के अंदर में, एज द केस में भी। मैं आपको telegram पे बता दूंगा कल लेक्चर है या नहीं, रखना चाहिए या नहीं। से यस, यस और यस कि कल जेन्युइनली छुट्टी चाहिए, अगले संडे से ले लो, है ना? मस्त। कि संडे छुट्टी ही होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए ना हर संडे? देखो हर संडे छुट्टी मत लो, उसका स्पेसिफिक बुक क्लोज कर दो, खत्म आज का दिन, ठीक है। चलो मैं रिवीजन करवा दूं आज क्या हुआ, ठीक है, एक क्विक रिवीजन करवा दूं क्या क्या हुआ। देखो आज हम सबसे पहले आए हमने डिडक्शन और एग्जम्पशन वर्ड पढ़ा। डिडक्शन क्या होता है? पार्शियल एग्जम्पशन, अगर आप कुछ कंडीशन सेटिस्फाई करते हो तो। एग्जम्पशन क्या होता है? जो इनकम एग्जम्प्ट है वो टोटल इनकम में काउंट नहीं होती। यहां हमारा इनकम वर्ड खत्म हुआ, हम पहली बार एक्ट में एंटर किए। आज हमने पहली बार इनकम टैक्स एक्ट को पढ़ा। इनकम टैक्स एक्ट में पहला सेक्शन था, act was called as income tax act 1961, applicable to whole of India. यहां से हम सेक्शन 2 में एंटर किए। इंडिया मतलब क्या? India extend up to 200 nautical miles. फिर हम आगे बढ़े, हम एक दो के बाद सीधे कहां पहुंचे? 4 पे। 4 में हमें और दो नए वर्ड मिले। पहला मिला पर्सन, पर्सन एवरीबॉडी, बराबर है। लेकिन हमने देखा इनकम टैक्स में हम सिर्फ पर्सन नहीं पढ़ते, हम हर जगह पे क्या वर्ड पढ़ते हैं? असेसी। एवरीबॉडी, असेसी मतलब every person who is liable to pay tax और any other sum under the act और in respect of other person if he is assessable, deemed to be assessee, assessee in default. Clear है? यहां से हम आगे बढ़े, हमने देखा टीडीएस कैसे वर्क करता है। देने वाला जब भी देता देता टीडीएस काट के, तो देने वाला टीडीएस काट के देगा, लेने वाला इसे अपनी पूरी इनकम दिखाएगा, अपनी टोटल इनकम कैलकुलेट करेगा और उसमें से जितना टीडीएस उसका कटा है वो क्या ले लेगा? क्रेडिट। इनकम से माइनस नहीं होगा, इनकम टैक्स से माइनस होगा। क्लियर है? फिर हमने आगे बात करी, हमने सेक्शन 4 में और दो वर्ड पढ़े, previous year, assessment year. Assessment year हर साल 1 अप्रैल से चालू होता है और इसके पहले वाला साल को हम क्या कहेंगे? Previous year. यहां से जनरल रूल पकड़ा, general rule income of previous year is taxable in assessment year. लेकिन इसके कितने एक्सेप्शन थे? 5। AOP BOI form for short duration, non resident shipping business, transfer of property to avoid tax, closure of business permanently. याद आ रहा है तुमको? आज हम इतना ही पढ़ पाए। कल सेक्शन 4 का लास्ट वर्ड पढ़ेंगे, रेट ऑफ टैक्स, और वो वर्ड आगे के 3 दिन चलता रहेगा। वो वर्ड कितने दिन चलता रहेगा? आगे के 3 दिन। कल के लेक्चर में, दैट इज नेक्स्ट लेक्चर में, हम लोग टैक्स कैलकुलेशन करने वाले हैं। कैलकुलेटर मैंडेटरीली लगेगा और यहां तक का रिवीजन हुआ होगा तो ही वो समझ आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। Is that done? जाने से पहले telegram ग्रुप को आप ये कर दीजिए, वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बाय बोलो बच्चों। Any student, any kind of doubt, please come. Other person income या लॉस का मतलब होता है आदित्य कि किसी और की इनकम अगर मेरे इसमें क्लब हो रही होगी या किसी और का लॉस मेरे को कंसिडर करना है तो।
Please check your belonging before going. Sir books कब तक शिप होंगे? मेरे हिसाब से ऑलरेडी चालू हो चुके हैं। Just give me a minute, मैं दो मिनट के लिए माइक ऑफ कर रहा हूँ। सर इनकम टैक्स क्वार्टरली पेमेंट हो सकता है क्या? होता है, आगे हम एडवांस टैक्स पढ़ेंगे, वहां आएगा।
सर एक डाउट था कि हम ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी में टीडीएस जब कट करते हैं ना, तो सेलर पार्टी दो है, हाँ, और परचेसर पार्टी भी दो है और एक कंसेंटिंग पार्टी, तो हम टीडीएस फिफ्टी फिफ्टी परसेंट सेलर पार्टी पे ही करेंगे ना?
हम्म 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 हम्म
और समझो कंसल्टिंग पार्टी पे किया तो?
नहीं नहीं, कंसेंटिंग पार्टी का कोई लेन देन नहीं है ना।
पर फिर भी किया,
सेलर रजिस्टर, रजिस्टर हमें सेलर करने आता है, हमको सेलर का टीडीएस काटना है।
हाँ, तो उसका तो कंसेंटिंग पार्टी का जो अभी टीडीएस कट
कंसेंटिंग पार्टी का क्या काम है पूरे ट्रांजैक्शन में?
वो सिर्फ अ, मान्यता देता है ना कि वो प्रॉपर्टी, हाँ विटनेस वही,
विटनेस बोल रहे हो आप, विटनेस का कोई रोल ही नहीं है।
हाँ
वो तो एडवोकेट खुद खड़ा हो जाता कि हाँ मैं देखा ये ट्रांजैक्शन हो रहा है, बट अब उससे कोई लेन देन ही नहीं है, उसका टीडीएस का कोई काम ही नहीं है।
हाँ, तो वो फैमिली फैमिली का ही मेंबर हुआ तो,
पैसा जब उसको मिल ही नहीं रहा उसका क्या है?
हाँ हाँ हाँ,
विटनेस को पैसा थोड़ा नहीं मिलता।
और फिर भी हमने उसका टीडीएस कट किया हो तो उसका टीडीएस फिर,
अरे होता ही नहीं कट, आप करोगे कैसे? होता ही नहीं ना कट।
हाँ हाँ।
अभी तेरे मेरे ट्रांजैक्शन में ये सिर्फ विटनेस बन के आया है, जब इसको पैसा नहीं मिल रहा तो इसका टीडीएस कट कैसे करूं मैं?
सर बियॉन्ड वन लाख का मतलब क्या कंसेप्ट है सेक्शन?
आगे समझेगा, ये कल का पार्ट है।
इतना सही पार्ट नहीं समझा इसलिए।
बियॉन्ड वन लाख ऐसा है कि एक लाख तक टैक्स नहीं लगता, मतलब इफ द इनकम इज 1.5 लाख तो 50,000 पे 10% आएगा, दैट इज बियॉन्ड 1 लाख।
अच्छा, मतलब वो वो
सर स्कॉलरशिप जो गवर्नमेंट से मिलती है उसमें
हाँ जी, नहीं, एग्जाम्प्ट, स्कॉलरशिप इज एग्जाम्प्ट।
सर सर जब टीडीएस
सबके लिए। बिजनेसेस का भी टीडीएस होता है ना। मैं बिजनेसमैन को पेमेंट कर रहा हूँ, मेरा भी बिजनेस है, लेट्स से मेरा एडवर्टीजमेंट बिजनेस है और आपका एडवर्टीजमेंट बिजनेस है, तो मैं मेरे बिजनेस के एडवर्टीजमेंट के लिए आपको पैसे देता हूँ रोड्स पे होर्डिंग लगाने के लिए। I deduct your TDS payment करते वक्त।
इनकम कैसे कैलकुलेट होएगा? इनकम टैक्स कैसे मालूम पड़ेगा कि आप जैसे आप बोले ना मेरे को दस परसेंट दोगे, मेरा नाइन्टी परसेंट
अंडरस्टैंड, मैं आपको एक लाख रुपए एडवर्टीजमेंट के लिए दे रहा हूँ, आपके एक लाख में से दस हजार निकाल के गवर्नमेंट को दे देता हूँ, बराबर है। मैं तो एक्सपेंसेस क्लेम करूंगा ना एक लाख पूरा, मैं तो एक्सपेंसेस क्लेम करूंगा ना एक लाख पूरा का पूरा। आपको पूरा एक लाख रुपए एडवर्टीजमेंट के लिए दिया, मैं तो पूरा एक लाख एक्सपेंसेस क्लेम करूंगा पीएनएल को एक लाख रुपए एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस। अब इस एक लाख में आपका क्या होगा, आपको नब्बे हजार ही दूंगा और दस हजार गवर्नमेंट को दे दूंगा आपके भी हाफ पे, बराबर है। फिर आप जब अपनी इनकम कंप्यूट करोगे तो आपकी इनकम फ्रॉम बिजनेस एक लाख दिखाओगे, अदर मिलाओगे, टोटल टैक्स निकालोगे, टैक्स में से टेन थाउजेंड आप माइनस करोगे।
सर अ, अगर एलएलपी के लिए लिमिटेड है, मतलब अनलिमिटेड लायबिलिटी आईटी, तो कंपनी फॉर्म जो लिमिटेड फॉर्म में रहता है उसके लिए भी अनलिमिटेड रहता है क्या?
हम्म, अनलिमिटेड लायबिलिटी,
तो वो सिर्फ डायरेक्टर्स के लिए अनलिमिटेड रहता है।
not every receipt but most of the receipt. पूरा चैप्टर है, पढ़ना है, कौन से पेमेंट में टीडीएस है, कौन से पेमेंट में टीडीएस नहीं है। ये देखो, inter, there is a whole chapter रफली of more than 25 pages, 27, 28 pages, पूरा चैप्टर है टीडीएस।
सर आप बोल रहे थे ना कि छः बजे के बाद कोई कोई तो लाइब्रेरी है, वो सेकंड फ्लोर पे कुछ लाइब्रेरी है क्या?
फर्स्ट फ्लोर पे, फर्स्ट फ्लोर फाउंडेशन के क्लासरूम,
ओ फाउंडेशन क्लासेस तो वो बंद रहता है ना छः बजे के बाद?
नहीं नहीं चालू रहता।
चालू रहता है।
सर मुझे पूछना था कि एच यू एफ है, ठीक है, तो उसमें अ, सिर्फ आपने बोला हिंदूज एंड जैन्स बोला, तो बाकी जो हिंदू कंसिडर होते हैं लाइक पंजाबी सिख, वो भी कंसिडर होते हैं एच यू एफ में, और पार
एच यू एफ है, हाँ। Jain and Sikh are also part of HUF,
और पारसीज उनका अलग लॉ है तो वो एच यू एफ में कंसिडर नहीं होते।
नहीं नहीं कवर होते।
Parsis, Muslims and Christians
If they can be classified into Hindu they can make it, otherwise not.
can be classified.
Sir, एखादा गेमिंग इन्फ्लुएन्सर आहे किंवा जो गेमिंग करून अर्न करतोय आणि त्यानं एखाद्या इलेक्ट्रॉनिक कंपनीशी कॉन्ट्रॅक्ट केले आणि त्यातून त्याला इन्कम अर्न होतंय, मग ते आणि तो मायनर आहे, मग त्याचं टॅक्सेशन होणार का आणि कसं होणार?
Hmm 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 होनार होनार एंड उसके इनकम का क्या होगा टैक्सेबिलिटी, वो सिक्सटी फोर वन में देखेंगे। उसका जो इनकम का टैक्सेबिलिटी है वो क्लबिंग चैप्टर में सिक्सटी फोर वन ए में देखेंगे।
सर, एक समजसाठी पॉईंट पॉईंट विचारतो, जे लास्ट मगाशी जे डिस्कशन झालं होतं ना, मी लास्टला उभं उभं राहिलो होतो की अं, म्हणजे माय त्या मायनरनं टॅक्स भरायला पाहिजे, पण तो भरतो का नाही ते ऑप्शनल राहते असं म्हणणं होतं का?
हम्म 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 नहीं, वही मतलब हम लोग आगे डिस्कस